Hello student, welcome back to the yet another lecture of your CMA Intermediate paper number 5 Financial Accounting। और इस लेक्चर से एक नया धमाकेदार चैप्टर चालू करने वाले हैं। धमाकेदार चैप्टर इसलिए क्योंकि इस चैप्टर में कुछ है ही नहीं। तुम लोग बोलो भैया ये आपका परमानेंट डायलॉग हो गया है, हर चैप्टर को आप ऐसे ही खत्म कराते हो, बोलते हो कुछ नहीं है कुछ नहीं है कुछ नहीं करके पूरा सिलेबस ही खत्म करा दोगे। तो बोला यार तुम लोग समझो, तुम लोगों के लिए कुछ नहीं है, तुम लोग भावनाओं को नहीं समझते हो मेरी। खैर छोड़ो, नए चैप्टर हम लोग चालू करने वाले हैं। नए चैप्टर का नाम जरा सुन लो। नए चैप्टर का नाम है रॉयल्टी। क्या नाम है? रॉयल्टी, सही है ना? रॉयल्टी की spelling R O Y A L T Y, हाँ सही है, हाँ रॉयल्टी है चैप्टर का नाम, ठीक है। अब ये जो चैप्टर है अपने आप में बहुत छोटा सा चैप्टर है, एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, आठ आठ मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं इसके, ठीक है। और ऐसे तो क्वेश्चन में बहुत ज्यादा दम तो नहीं है, एकदम सीरियसली बोल रहा हूँ ना, सीरियस नोट पे। डिपार्टमेंट अकाउंट जैसे हम लोग पढ़े या भारी भरकम वैसे चैप्टर्स की कैटेगरी में नहीं आता है। कॉन्सेप्ट बहुत ईजी है, एक बार समझ गया तो दिमाग में घुस जाएगा, उसके बाद बाहर निकलने का नाम नहीं लेगा। प्लस तुम्हारे बीकॉम में भी है ये, तो यहाँ पढ़ लोगे तो लगे हाथ बीकॉम की भी प्रिपरेशन हो जाएगी। जैसा कि तुम लोग जानते हो बहुत सारे कॉमन चैप्टर होते हैं बीकॉम में और हमारे इंटरमीडिएट में, तो इस वजह से हमारे most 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 of the syllabus जो है बीकॉम का इधर ही कवर हो जाता है, ठीक है। स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग में तुम्हारे को रॉयल्टी पढ़ने को मिलेगा बीकॉम में, ठीक है। तो चलो क्या होता है रॉयल्टी, पहले चैप्टर में घुसने के पहले मतलब समझते हैं रॉयल्टी मंजे, रॉयल्टी का मतलब क्या होता है। तो देखो बहुत सिंपल सी बात है, वेरी वेरी इजी, ठीक है। रॉयल्टी मतलब होता है जैसे कॉपीराइट, पेटेंट, रॉयल्टी, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, ठीक है। क्या होता है, जैसे मान लो कोई बुक पब्लिश हुई, बुक पब्लिश हुई, कौन सी बुक का एग्जांपल लूं, रुको इधर से कोई बुक उठा लेता हूं मैं अपनी, हम्म इधर है, ये देखो, ये एक पुरानी बुक मेरे पास पड़ी हुई है, ये है 2019 एडिशन की टीएस ग्रेवाल। अब इससे तो तुम लोग अगर कॉमर्स के स्टूडेंट हो फेवरेबल होगे, बहुत सिर खाना ना तुमने, तुम्हारी इस बुक ने, क्लास इलेवेंथ की टीएस ग्रेवाल है पुरानी वाली, ठीक है। तो देखो ये जो तुमको टीएस ग्रेवाल दिख रही है डबल एंट्री, इस बुक को लिखा किसने, मैं जानना चाहता हूं आज किससे किसने लिखा है। तो देखो it is written by TS Grewal, जो कि former director board of studies institute of chartered accountants of India, co author of advance accounts and cost accounts and editor of management accounting, इतनी सारी डिग्री है इनके पास, ठीक है। Revise by H S Grewal, CA doctor G S Grewal, chartered accountant है ये सारे, ठीक है, और in association with R K Khosla, ठीक है। तो ये बात तो मेरे को समझ में है कि ये बुक किसने लिखा है, टीएस ग्रेवाल ने। रिवाइज रिवाइज कौन किया वो सब छोड़ो, बुक लिखी किसने है, टीएस ग्रेवाल ने लिखी है बुक। तभी हम लोग इसको हमेशा बोलते हैं टीएस से पढ़ा, टीएस से पढ़ा, टीएस से, नाम ही रख दिया बुक का। बुक का नाम क्या है, डबल एंट्री बुक कीपिंग। हम लोग क्या बोलते हैं, भाई टीएस दे दो, दुकान में जाते हैं भैया टीएस दे दो क्लास इलेवन की, हम टीएस बोलते हैं, डबल एंट्री नहीं बोलते, हम टीएस बोलते हैं, है ना। पर I want to show you something जिसके ऊपर शायद तुम्हारा ध्यान कभी गया हो या नहीं गया हो। ये देखो यहां पर ना क्या लिखा हुआ है, सुल्तान चांद लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, सुल्तान चांद। तो who is सुल्तान चांद? जब बुक टीएस ग्रेवाल की है, टीएस ग्रेवाल की, तो ये सुल्तान चांद कौन है? तो सुल्तान चांद जो है वो पब्लिशर है बुक का।
कौन है? पब्लिशर है सुल्तान चांद, ठीक है। तो अब एक बात बताओ, तुम लोगों को ये लॉजिक समझ में आया कि भाई बुक लिखी तो टीएस ग्रेवाल ने, बुक तो टीएस ग्रेवाल ने लिखी है, तो सुल्तान चांद इसको प्रिंट करके क्यों बेच रहा है? टीएस ग्रेवाल को खुद प्रिंट करके बेचना चाहिए। पर भाई तुम एक बात समझो, वो इतनी सारी उनके पास डिग्री है, इतनी सारी डिग्री मतलब जितनी डिग्री उतना काम, सिंपल शब्दों में जितनी सारी डिग्री उतना काम है, तुमको काम का प्रेशर है, ठीक है, इतने सारे काम करते हैं। अब हमारा भला करने के लिए इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को उन्होंने बुक तो लिख दी अकाउंट्स की, इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की दोनों की कॉमर्स की बुक वो लिख के रखे टीएस ग्रेवाल, और उसी से मेजोरिटी ऑफ द टीचर्स पढ़ाते भी हैं, ठीक है। तो उन्होंने लिख दिया। अब बात यह उठती है कि वो अपना खुद का प्रिंटिंग प्रेस खुलवा के प्रिंटिंग करवाए, बहुत ज्यादा कॉस्ट लग जाएगा, प्लस उनके पास उतना समय भी नहीं है, इधर उधर ध्यान दे, दस जगह भेजे, ट्रांसपोर्टेशन एंड ऑल, ये सब चीजें कराए, पूरे इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट कराए बुक को, इतना सब उनके पास समय नहीं है। तो वो गए सुल्तान चांद के पास। किसके पास गए? सुल्तान चांद के पास गए, और उनको जाके बोला कि मैंने ये बुक लिखी है, ये जो डबल एंट्री बुक है क्लास इलेवेंथ की और क्लास ट्वेल्थ की पार्टनरशिप कंपनी और फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बुक है, ये मैंने लिखी है। ये बुक, ये बुक मैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों तक ओवरऑल पूरे इंडिया में पहुंचाना चाहता हूं, ठीक है। और पूरा जो मेरा जो वो है विजन है वो ये है कि किसी भी इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को एटलीस्ट मेरे बुक के अंदर जितनी नॉलेज है उतनी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर पहुंचाना चाहता हूँ। वैसे तुम लोग कभी पढ़े नहीं होगे, ध्यान नहीं दोगे, टीएस ग्रेवाल के देखना आ, पहले पेज में लिखा रहता है कि ये बुक इस तरीके से डिजाइन है कि मेरे को ऐसा लगता है कि ट्वेल्थ के बच्चे को इतनी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। और इसीलिए तुम एक चीज नोटिस ये भी किया कि टीएस ग्रेवाल के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो जनरली बोर्ड एग्जाम में उतने हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं आते। क्यों? क्योंकि बोर्ड एग्जाम में इजी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। बट टीएस ग्रेवाल ने थोड़ा बेंचमार्क ऊपर सेट करके रखा है ताकि तुमको नॉलेज अच्छी हो। मैं हमेशा बोलता हूँ भाई एग्जाम ओरिएंटेड नहीं, नॉलेज ओरिएंटेड पढ़ो, एग्जाम तो ऐसे ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर अब वो सुल्तान चांद के पास गए, पब्लिशर के पास, बोले मुझे बुक पब्लिश कराना है। ये देखो टीएस ग्रेवाल जी हैं, ये टीएस ग्रेवाल जी, ये गए सुल्तान चांद के पास, ठीक है, ये पब्लिशर है, और इनको जाके बोला कि मुझे बुक अपनी पब्लिश करवा के सेल करवानी है। तो उन्होंने बोला ओके। अब सुल्तान चांद तो खुश हो गए ना, बोले ओके भाई इतनी अच्छी बुक है, टीएस ग्रेवाल इतनी अच्छी बुक है, तुरंत रेडी हो गए, बोले अरे बड़ा मार्जिन मिलेगा, बड़ी सेल होगी, बड़ा मार्जिन मिलेगा, वेरी गुड, ठीक है, बहुत अच्छी बात हो गई यहाँ पर। तो अब यहाँ पर एग्रीमेंट हो गया। तो अब इस एग्रीमेंट में बताओ बुक लिखी किसने थी? टीएस ग्रेवाल ने। अगर बुक पब्लिश करके सुल्तान चंद सेल करेगा तो प्रॉफिट किसको मिलेगा? सुल्तान चंद को मिलेगा। तो इसमें टीएस ग्रेवाल का क्या फायदा? टीएस ग्रेवाल क्या फायदा? टीएस ग्रेवाल का फायदा यह है कि हर book per unit sale of book, for example ये बुक कितने की है देखते हैं, छह सौ दस रुपए की, पुराना रेट है, दो हज़ार उन्नीस का रेट है ये, ठीक है, छह सौ दस रुपए की बुक है, तो ये छह सौ दस रुपए पूरा सुल्तान चांद को नहीं मिलेगा, छह सौ दस रुपए पूरा सुल्तान चांद को नहीं मिलेगा। इसका एक कुछ तो भी पोर्शन जो उन लोग आपस में कॉन्ट्रैक्ट करके फिक्स करेंगे, इसका एक कुछ तो भी पोर्शन जो वो लोग आपस में एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ये बंधन तो कॉन्ट्रैक्ट का बंधन है, मेरे को पता है बहुत बकवास गाता हूं, पर तुम लोग को अगर नींद आ रही होगी तो तुम लोग को उठाने के लिए ऐसा बकवास गाना मैं गाता हूं, ठीक है। तो देखो ये जो छह सौ दस रुपए है ना, इसके अंदर एक अमाउंट इंक्लूडेड है जो किसका है, तो टीएस ग्रेवाल का है, जो अमाउंट टीएस ग्रेवाल को बिलोंग करता है, जो अमाउंट टीएस ग्रेवाल को बिलोंग करता है। तो जब भी एक बुक सेल होगी, जब भी एक बुक सेल होगी तो सुल्तान चांद पैसा कलेक्ट करेगा 610 रुपए, और उसका एक पोर्शन टीएस ग्रेवाल को चलो मान लेते हैं 100 रुपए, 100 रुपए टीएस ग्रेवाल को मिल जाएगा। और ये जो 100 रुपए का अमाउंट पर बुक टीएस ग्रेवाल को मिलेगा, इसी को बोलते हैं रॉयल्टी। क्या बोलते हैं? रॉयल्टी। सिंपल शब्दों में बोलूं तो, तो जब तुम किसी के राइट्स या किसी का सामान यूज करते हो विथ उनके परमिशन, लीगल ना, इलीगल तरीके से नहीं कि तुम वो कर ले रहे हो तो फिर वो तुम लोग फंस जाओगे ना, ठीक है। जब तुम किसी की परमिशन से एक एग्रीमेंट के साथ, किसी की परमिशन से एक एग्रीमेंट के साथ जब तुम किसी का सामान यूज करते हो या किसी का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यूज करते हो, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ना, ठीक है, तो उस सिचुएशन में तुमको कॉपीराइट, रॉयल्टी या पेटेंट के लिए पे करना पड़ता है, ठीक है। तो उसी को हम बोलते हैं क्या, यहां पर तुम ये समझो, इसको हम क्या बोलते हैं, रॉयल्टी। ये जो अमाउंट पे कर रहे हो ना, ये अमाउंट सुल्तान चंद जो टीएस ग्रेवाल को पे करेगा, टीएस ग्रेवाल की लिखी हुई बुक को पब्लिश करके सेल करने के लिए, तो वो जो एक अमाउंट होगा पर बुक बेसिस पे, वो क्या कहलाएगा, रॉयल्टी। ऐसा सेम सिचुएशन हो सकता है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के पास जो भी लैंड है इंडिया में, जो भी प्राइवेट लैंड है, जैसे तुम्हारे घर की जो जमीन होगी वो तुम्हारी है, मेरे घर की जमीन जो है वो मेरी है, ऐसा जो घर की जमीनें होती है वो सबकी होती है। वैसी जो बची हुई जमीन है जैसे रोड्स है ना, गार्डन्स हो गए, ये सारी चीजें सारी गवर्नमेंट की। तो तुमको पता है जितनी भी कोल माइंस है, जितनी भी पेट्रोलियम की ये सब माइंस है, जो ये माइनिंग्स है ना, है ना, ये सारी किसको बिलोंग करती है पता है? ये सारी गवर्नमेंट को बिलोंग करती है। पर गवर्नमेंट के पास इतना टाइम नहीं है कि वो खुद का कंपनी सेटअप करे और फिर एक्सट्रैक्शन कराए, फिर उसको सेल करे, ये सब चीजें करे। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, टेंडर निकालती है। गवर्नमेंट क्या निकालती है, टेंडर। और उस टेंडर के थ्रू गवर्नमेंट परमिशन ग्रांट करती है कुछ प्राइवेट कंपनीज को कि आप जाके हमारे जमीन से कोल एक्सट्रैक्ट कर सकते हो और पर टन, पर टन या जिस भी बेसिस पे, हम एग्जांपल लेते हैं कॉमनली यूज पर टन, पर टन बेसिस पे ये जो प्राइवेट कंपनी है, ये जो प्राइवेट कंपनी जो कोल एक्सट्रैक्ट करेगी उसका एक अमाउंट गवर्नमेंट को पे करेगी एज रॉयल्टी, एज रॉयल्टी। तो this is known as royalty. मतलब तुम गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी यूज कर रहे हो ना, तुम गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी यूज कर रहे हो, तो उस यूसेज के लिए you have to pay government and fixed amount जो कि तुम एग्रीमेंट के थ्रू फिक्स कर देते हो, that is known as royalty. तो I think तुमको मोटा मोटा बातें समझ में आ रही होगी कि क्या होता है रॉयल्टी का मतलब। वैसे तो पहले कभी सुने ही होगे, ट्रेडिंग अकाउंट में कभी रॉयल्टी आई होगी तो ये शब्द तुम पहले सुने होगे, थोड़ा बहुत तो फेवरेबल हो गई होगा। तो रॉयल्टी, पेटेंट्स, कॉपीराइट्स, ये सब एक ही चीजें होती है, मतलब काइंड ऑफ एक जैसी होती है, बस अलग अलग जगह पे अलग अलग टर्म्स यूज होते हैं, ठीक है। जैसे अब तुम बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर खर्चा करके एक मस्त सी मेडिसिन बना दिए, एक बेहतरीन सी मेडिसिन बना दी, उस मेडिसिन से लोग बुढ़े नहीं होते, वो मेडिसिन खाने के बाद लोग बुढ़े नहीं होते। अब बहुत चलने लगी मार्केट में, क्योंकि बहुत टिकटॉकर्स को जरूरत है इसकी, है ना, तो ये मेडिसिन बहुत चलने लगी मार्केट में। तब ये मेडिसिन चलने लगी मार्केट में, तो तुम जाके सबसे पहले गवर्नमेंट के पास गए, गवर्नमेंट गवर्नमेंट, देखो दौड़ते दौड़ते तुम जा रहे हो जा रहे हो जा रहे हो, धूम मचा ले धूम मचा ले धूम। अब तुम गवर्नमेंट के पास पहुंच गए, अब गवर्नमेंट को तुमने कहा सर मैं आपके लिए पेन लेके आया हूं, मैं आपके लिए पेन लेके आया हूं, इस पेन से मैं एक एग्रीमेंट बनाना चाहता हूं कि मैंने एक ऐसी गोली बनाई है जिससे लोग बुढ़े नहीं होंगे, आप मुझे इसका पेटेंट दे दो इसमें साइन करके, और, और ये पेटेंट में ये लिखा रहेगा कि आने वाले 10-20 साल तक या जितने भी स्पेसिफाइड टाइम तक मिलता है, इनफाइनाइट टाइम के लिए नहीं मिलता, ठीक है, इतने साल तक, इतने फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम तक इस दवाई का कोई भी फॉर्मूला जो है वो कॉपी नहीं कर सकता। अब तुम लोग सोचोगे भैया ये फॉर्मूला देगा ही नहीं तो फिर कॉपी कैसे करेंगे लोग? अरे बेवकूफ हो, मेरी बात समझो तुम लोग। कहाँ है दवाई का डब्बा लेके आओ, दवाई का डब्बा लेके आओ। आम, ये रही दवाई, ये रही दवाई, ये एक सिरप है जिसका नाम है शंख पुष्पी सिरप, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कहीं पर ना इसमें ये लिखा रहता है कि इसके अंदर क्या क्या मिला हुआ है। देखो कंपोजिशन में लिखा है टेन एम एल कंटेन शंख पुष्पी, ब्राह्मी, शर्करा, नींबू सत्व, ग्रीन कलर, ठीक है। तो ये देखो इसके कंटेंट लिखे हुए हैं। तो ऐसी हर दवाई के पीछे ये देखो विक्स का वो है इनहेलर, इसमें भी लिखा हुआ होगा, ठीक है, कहीं तो लिखा ही होगा, हम्म, कहाँ लिखा है, ये देखो लिखा है पुदी, पुदीना का फूल, ठीक है, कपूर, विन, विंटर ग्रीन, ठीक है, ये सब, ये सब, ये सब चीजें इसमें मिली हुई है, देख रहे हो। और कंपोजिशन भी लिखा हुआ है कितना कितना मिला हुआ है। तो बात मेरी समझ रहे हो यहाँ पर कि हर दवाई के पीछे उसका कंपोजिशन लिखा रहता है कि इसमें क्या क्या मिला हुआ है। तो ऐसे तो कोई भी फॉर्मूला कॉपी करके वाली दवाई बना लेगा जिससे लोग बुढ़े नहीं होते, जिससे लोग एजेड नहीं होते, क्योंकि आजकल मार्केट में डिमांड है, ठीक है, इस, इस, इस टाइप की दवाई की लोगों को जरूरत भी है, ठीक है, क्योंकि इतना मेकअप लगा के लोग बुढ़े की तरह दिखने लगते हैं बहुत जल्दी 10-15 साल के अंदर, ठीक है, जबकि हुए नहीं रहते हैं। तो इसलिए बोलता हूँ नेचुरल रहो यार, एकदम मस्त बिंदास, ठीक है, कोई जरूरत नहीं शो ऑफ करने की। हाँ, तो ये बात समझ में आई क्या तुम लोगों को? तो उसके लिए गवर्नमेंट को जाके लिखवा लेते कि ये मेरा पेटेंट है, 10 साल तक मैं इसको किसी को बनाने नहीं दूंगा, ठीक है। तो अब उस 10 साल के दौरान अगर किसी कंपनी की इच्छा हुई कि नहीं हमको भी ये मेडिसिन बना के भेजनी है, तो वो जो बंदा जो मालिक है जिसने वो दवाई बनाई है, ठीक है, उस दवाई के मालिक के पास जाएगा, बोलेगा सर आप मेरे को अपना पेटेंट राइट ट्रांसफर करो, आपके पास जो पेटेंट राइट है उसको आप मेरे को ट्रांसफर करो। उसके लिए वो उसको एक अमाउंट पे करेगा, लमसम अमाउंट भी हो सकता है या on the basis of sale भी हो सकता है, वो अमाउंट वो ट्रांसफर करेगा और उसको क्या बोलते हैं, पेटेंट। वैसे ही होता है कॉपीराइट कि तुम किसी की उसके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी या एनीथिंग एल्स को तुम कॉपी कर रहे हो तो उसके लिए तुम उसे पे करते हो, तो that is known as royalty, patent and copyright. पर हमको इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, रॉयल्टी पढ़ना है, ठीक है। तो समझ में आ गई होगी बात। 11 मिनट 35 सेकंड की डिस्कशन बड़ी काफी है भैया, बड़ी काफी है। तो देखो सबसे पहली बात को समझो, ये देखो ये सामने तुमको फॉर्मेट दिख रहा है कि जिससे तुम कैलकुलेट कर सकते हो रॉयल्टी का अमाउंट, रॉयल्टी का अमाउंट तुम कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो जरा सा पहले फॉर्मेट को समझने की कोशिश करते हैं। ईयर मतलब कौन से साल का है, ठीक है, कौन से साल का है, तो यहां पर ईयर दिख रहा है तुमको, <coughs> यहां पर <laughs> तुमको आउटपुट एंड सेल दिखेगा। आउटपुट एंड सेल मतलब कि या तो तुम आउटपुट बेसिस में पर टन कोल के एग्जांपल, या फिर तुम सेल्स बेसिस में कि कितनी बुक सेल हुई, 10,000 बुक सेल हुई, 2,000 से बुक सेल हुई, 5,000 बुक सेल हुई, उस बेसिस पे। फिर एक्चुअल रॉयल्टी तुम निकाल सकते हो आउटपुट को मल्टीप्लाई करके, पर बुक कितनी रॉयल्टी है या पर टन कितनी रॉयल्टी है उसको मल्टीप्लाई करके। फिर मिनिमम रेंट क्या होता है अभी पता चलने वाला है थोड़े समय में, ठीक है।
मिनिमम रेंट, फिर उसके चलो एक एक करके हम बताते ही जाते हैं what do you mean by minimum rent. तो समझो मेरी बात को, ओ my God भैया हम समझने की कोशिश जरूर करेंगे। चलो समझो मेरी बात को। सुल्तान चांद के पास गए टीएस ग्रेवाल, बोले कि मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मस्त बुक लिखा हूं, फैंटाबुकोलस बुक लिखा हूं, एकदम बहुत मजा आ जाएगा, मतलब एकदम शानदार वाली फीलिंग आ जाएगी बच्चों को पढ़ के। बट द पॉइंट इज कि देखो यहां पर तुम बुक को सेल करोगे जब, है ना, तो अब यहां पर तुम समझो तुम्हारे पास एक पब्लिशर नहीं है, तुमको पता है एपीसी भी आती है, एपीसी भी आती है, आर्या पब्लिकेशन लिमिटेड, ठीक है, तो वो एपीसी की बुक भी सेल होती है, एपीसी की बुक भी मेरे पास होगी, रुको मैं सब दिखाऊंगा आज तुम, आज हम पीछे नहीं हटेंगे। ओ my God भैया देखो आज हम पीछे नहीं हटेंगे। देखो तो ये है एपीसी की बुक, आर्या पब्लिकेशन की बुक, इसमें डीके गोयल, राजेश गोयल और शैली गोयल, ये तीन लोगों ने इस बुक को लिखी है। This is, ये भी पुरानी एडिशन है, कौन से साल की नहीं पता, ठीक है, पर आर्या पब्लिकेशन वाले इस बुक को प्रिंट करते हैं, मतलब कंपटीशन तो है मार्केट में। तो मान लो ये जो बुक है डीके गोयल, ये बुक भी सुल्तान चांद ही पब्लिश करता है, ऐसा एज्यूम कर लो। तब सुल्तान चांद के पास एक बुक तो नहीं है, और एपीसी भी बहुत मशहूर है मार्केट में, एपीसी को हल्के में ना लियो। देख रहे हो मेरे पास भी दोनों बुक है, मतलब मैं दोनों बुक से पढ़ाता हूँ, इसका मतलब ये है, ठीक है। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा यार, पेड लेक्चर में क्या प्रमोशन होता है, है ना। तो देखो, तो समझो मेरी बात को, एकदम रियलिस्टिक एग्जाम्पल लेने के लिए मैं ये सबको डाल रहा हूं यहाँ पर, नहीं तो मैं एक्स वाई जेड बुक भी बोल सकता था। देखो अब यहां पर क्या बात उठी ना कि अगर मान लो सुल्तान चांद ये दोनों पब्लिशर्स, दोनों ऑथर्स की बुक को पब्लिश करता है, तो सुल्तान चांद कोई एफर्ट्स नहीं डालेगा टीएस ग्रेवाल को सेल करने, बोलेगा एपीसी का मार्केट ऑलरेडी कैप्चर्ड है, एपीसी का इलेवन ट्वेल्थ के अकाउंट से ऑलरेडी कैप्चर है, तो वो ज्यादा एफर्ट्स नहीं डालेंगे। तो उस सिचुएशन में टीएस ग्रेवाल को हो जाएगा लॉस, उस सिचुएशन में टीएस ग्रेवाल को हो जाएगा लॉस। तो अब सुल्तान चांद को टीएस ग्रेवाल को अपने पास रोकना है, क्योंकि सुल्तान चांद ये चीज देख लिया कि टीएस ग्रेवाल ने बुक तो तगड़ी लिखी है भाई, पैसा तो बहुत आने वाला है इस बुक से, बुक तो तगड़ी लिखी है, अब उसको टीएस ग्रेवाल को अपने पास रोकना है। प्लस टीएस ग्रेवाल के पास भी ऑप्शन है, वो आर्या पब्लिकेशन के पास जाके प्रिंट कराएगा, वो किसी दूसरे पब्लिकेशन के पास जाके प्रिंट कराएगा, वो एक्स वाई जेड पब्लिकेशन के पास जाके प्रिंट कराएगा। टीएस ग्रेवाल के पास भी बहुत ऑप्शन है, पर सुल्तान चांद को टीएस ग्रेवाल को अपने पास रोकना है, क्योंकि उनको पता है, उनको फ्यूचर दिख रहा है, टीएस ग्रेवाल का मार्केट रहेगा फ्यूचर में। तब इस सिचुएशन में टीएस ग्रेवाल ने एक डिमांड की, जो डिमांड सुल्तान चांद ने मानी। डिमांड ये थी कि टीएस ग्रेवाल ने बोला कि बाई चांस किसी साल अगर सेल्स कम हुई तो मुझे तो घाटा हो जाएगा ना, किसी साल आपने एफर्ट्स कम डाले और मुझे कम सेल्स हुई शुरू शुरू के सालों में, या फिर किसी भी साल में आपने एफर्ट्स कम डाले मुझे सेल कम हुई तो मेरा तो नुकसान हो जाएगा। तो उस सिचुएशन में I want कि मैं अपनी तरफ से श्योर हो जाऊं कि मुझे हर साल, मुझे हर साल एक फिक्स्ड अमाउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, मतलब एक अमाउंट जो मुझे तुम देने वाले हो रॉयल्टी को उसका फिक्स कर दो। फॉर एग्जाम्पल आप फिक्स कर दो कि आप हर साल एटलीस्ट मुझे थर्टी थाउजेंड तो दोगे ही दोगे। इसका मतलब यह है कि मान लो किसी साल थर्टी थाउजेंड से कम की सेल हुई, मान लो, मान लो ट्वेंटी थाउजेंड की हुई, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की हुई, तो उस साल भी आप मेरे को थर्टी थाउजेंड ही दोगे।
और थर्टी थाउजेंड के ऊपर हुई तब तो कोई बात ही नहीं है, थर्टी थाउजेंड के ऊपर हुई तो थर्टी फाइव थाउजेंड हुई तो थर्टी फाइव थाउजेंड दे देना, फोर्टी थाउजेंड हुई तो फोर्टी थाउजेंड दे देना, उसमें मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। और थर्टी थाउजेंड से नीचे नहीं होनी चाहिए, मेरा भी गुजारा चलना चाहिए। समझो मेरी बात को, इतनी मेहनत करके बुक लिखा हूं, मेरा भी गुजारा चलना चाहिए, एटलीस्ट हर साल थर्टी थाउजेंड तो मुझे चाहिए, मतलब चाहिए, मतलब मुझे कहीं से भी ला के दो बस। तो उन्होंने बोला ओके, क्योंकि सुल्तान चंद भी जा, <laughs> जाने नहीं देना चाहते थे, उन्होंने बोला ओके, वो भी जाने नहीं देना चाहते क्योंकि उनको पता था फ्यूचर में टीएस ग्रेवाल की डिमांड रहेगी, बुक बहुत अच्छी है, इसलिए उन्होंने बोला ठीक है मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि मैं एक मिनिमम अमाउंट फिक्स कर देता हूं जो मैं आपको दूंगा ही दूंगा, एक मिनिमम अमाउंट फिक्स कर देता हूं जो मैं आपको दूंगा ही दूंगा, तो उसकी बात की टेंशन आप ना लो। तो that is known as minimum rent, that is known as minimum rent जो एग्रीमेंट के थ्रू फिक्स्ड होता है, एक मिनिमम अमाउंट जो कि दूंगा ही दूंगा वाला सीन है, ठीक है। फिर उसके बाद आया रॉयल्टी पेबल, रॉयल्टी पेबल मैं अभी बताऊंगा क्या होता है, ठीक है, इन दोनों का हायर। फिर उसके बाद शॉर्ट वर्किंग क्या होता है हम आपको बताएंगे, शॉर्ट वर्किंग, फिर रिकूपमेंट, फिर शॉर्ट वर्किंग लैप्स और एक्चुअल रॉयल्टी पेबल। तो एक क्वेश्चन लेते हैं उसके साथ साथ में समझाते जाते हैं। तो देखो तुमको यहां पर क्वेश्चन में दिया हुआ है पांच रुपए पर बुक रॉयल्टी फिक्स हुई, पांच रुपए पर बुक रॉयल्टी फिक्स हुई, बुक्स के बेसिस पे क्वेश्चन है। और मिनिमम रेंट देख लो, ओ my god, minimum rent question ने बता दिया सेवेंटी फाइव थाउजेंड। इसका मतलब क्या है भैया? इसका मतलब यह है कि हर साल मिनिमम आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड का रेंट तो मिलेगा ही मिलेगा हर साल। पहले ईयर लिख लूं, देखो दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, मैंने ईयर्स लिख दिए। अब देखो ईयर्स में तुमको आउटपुट दिया हुआ है, दो हज़ार अठारह में बारह हजार बुक सेल हुई, दो हज़ार उन्नीस में चौदह हजार सेल हुई, दो हज़ार बीस में सत्रह हजार, दो हज़ार इक्कीस में बीस हजार, दो हज़ार बाईस में तेरह हजार, दो हज़ार तेईस में इक्कीस हजार बुक सेल हुई। ओ my God भैया, ये तो सब कुछ परोस के दे रहा है। मैंने बोला हाँ, इसलिए तो बोला कुछ चैप्टर इजी है, इतना परोस के देगा तो भैया हम कैसे खाएंगे इतना सारा। अरे खा लोगे बच्चे, तुम लोग तो हीरो हो हीरो। बीस हजार, तेरह हजार, इक्कीस हजार, ठीक है, ओके, ठीक है। तो ये मेरा आउटपुट हो गया, बेसिकली सेल्स हो गई, कितनी बुक सेल हुई, नंबर ऑफ बुक सोल्ड, ठीक है, इतने इतने सालों में। एक्चुअल रॉयल्टी कैसे निकलेगी भाई, इसको मल्टीप्लाई कर दो, कितनी रॉयल्टी पर बुक मिलने वाली है, पांच रुपए रॉयल्टी पर बुक मिलने वाली, क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये देखो पांच रुपए पर बुक रॉयल्टी मिलेगी। तो ये मेरी बुक सोल्ड दी हुई है, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करते जाओ, और कोई काम ही नहीं है जिंदगी में मेरे को, ठीक है। ये हो गया साठ हजार, सत्तर हजार, eighty five thousand, one lakh thirteen thousand, तो सॉरी सिक्सटी फाइव थाउजेंड, one lakh five thousand, ठीक है। तो this is the actual royalty amount, इतनी रॉयल्टी मिलनी चाहिए, इतनी रॉयल्टी मिलनी चाहिए। अब आते हैं मिनिमम रेंट में, मिनिमम रेंट तो हर साल सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही होगा, seventy five thousand, seventy five thousand, seventy five 75,000, 75,000। तो this is the amount of minimum rent, this is the amount of minimum rent. Okay, ठीक है। अब देखो, अब मैं आता हूं रॉयल्टी पेबल में, मतलब कितनी रॉयल्टी हमको पे करने की आवश्यकता है, कितनी रॉयल्टी हमको पे करने की आवश्यकता है। तो सिंपल शब्दों में, जिस साल 75,000 के ऊपर रहा अमाउंट, जिस साल 75,000 के ऊपर रहा अमाउंट, उस साल तो उतना ही मिल जाएगा, पर जिस साल 75,000 के नीचे रहा, क्योंकि मैंने बोला है, मैं प्रॉमिस किया हूं, दिल से दिल का रिश्ता है, कैसे तोड़ सकता हूं, 75,000 तो दूंगा ही दूंगा। तो देखो बेसिकली मैं बोलना चाह रहा हूं एक्चुअल रॉयल्टी और minimum royalty whichever is higher, whichever is higher. तो भाई एक्चुअल रॉयल्टी पहले साल 60,000 की थी और मिनिमम रेंट 75,000 का था, बोलो कितना रुपए दूंगा, 75,000। क्यों? क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया, अगर 75,000 से कम रहा कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं दूंगा आपको 75,000, मैं प्रॉमिस करता हूं, ठीक है। यहां देखो 70 और 75, तो कितना लूं, 75,000। यहां 85 और 75, अब कितना लूं भैया, 85,000 लो। कितना लूंगा अब, 85,000, क्योंकि ये तो 75,000 से ऊपर हो गया अमाउंट, ठीक है। फिर यहां पर 1 लाख, फिर यहां पर 75,000 हो जाएगा, फिर कम हो गया अमाउंट, और फिर यहां पर 1,05,000 हो गया, ठीक है। ओके भैया, तो इतनी बातें तो क्लियर हो गई होगी आपको बहुत आसानी से, ठीक है, कि रॉयल्टी पेबल कैसे निकाला, whichever is higher, actual royalty और minimum rent whichever is higher, उससे मैंने निकाल लिया रॉयल्टी पेबल। अब बात करते हैं शॉर्ट वर्किंग्स की। किसकी बात करते हैं, शॉर्ट वर्किंग्स की। तो देखो शॉर्ट वर्किंग मतलब क्या होता है, शॉर्ट मतलब छोटा, वर्किंग मतलब काम, शॉर्ट मतलब छोटा, वर्किंग मतलब काम। तो शॉर्ट वर्किंग क्या होता है, तो देखो जब मेरा सुल्तान चांद भाई जो है, जब मेरा सुल्तान चांद भाई जो है वो कम काम करेगा तो उसको शॉर्ट वर्किंग बोलते हैं। भैया कम काम मतलब, मतलब कम सेल्स करेगा, कम सेल्स करेगा तो कम रॉयल्टी मिलेगी, और कम रॉयल्टी मिलेगी तो उसको मैं शॉर्ट वर्किंग बोलूंगा। सिंपल शब्दों में बोलूंगा, शॉर्ट वर्किंग मतलब होता है, देखो short workings is equal to minimum rent, minimum rent minus actual royalty. तो मिनिमम रेंट से जब तुम एक्चुअल रॉयल्टी को माइनस करोगे तो उसको बोलते हैं शॉर्ट वर्किंग। सिंपल शब्दों में मिनिमम रेंट का बेंचमार्क 75,000 था, देखो यहां पर मिनिमम रेंट का बेंचमार्क कितना था, 75,000। एक्चुअल में रॉयल्टी कितनी कमा के दी, 60,000 उसने। एक्चुअल में मेरे को साल भर में पहले साल में कितनी रॉयल्टी कमा के दी, 60,000। तो कितना कम काम किया उसने, एक्सपेक्टेशन 75,000 की। देखो मिनिमम रेंट ना एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग सेट की जाती है, ऐसी हवा में नहीं कि 10 लाख, ऐसा हवा में नहीं ना, ठीक है। मिनिमम रेंट थोड़ी एक्सपेक्टेशन के बेसिस पे सेट की जाती है। तो एक्सपेक्टेशन थी भाई 75,000 की सेल्स तो करवा के दोगे, कितने की रॉयल्टी करवा के दी, सिर्फ 60,000 की, ओनली 60,000 की करवा के दी। तो देखो minimum rent minus actual royalty यानी कि 15,000 रुपए क्या हो जाएगा, शॉर्ट वर्किंग।
पंद्रह हजार रुपए का काम कम करके दिया है पहले साल सुल्तान चांद ने। सुल्तान चांद ने पहले साल पंद्रह हजार का काम, पंद्रह हजार की रॉयल्टी कम करके दी है, ठीक है, मतलब पंद्रह हजार की रॉयल्टी कम कमाई है, सिंपल शब्दों में साठ हजार कमाई है, जबकि एक्सपेक्टेशन सेवेंटी फाइव थाउजेंड की थी। तो difference between minimum rent and actual rent, ठीक है। अब दूसरे साल में सत्तर हजार कमा के दिया, एक्सपेक्टेशन सेवेंटी फाइव थाउजेंड की थी, तो पांच हजार शॉर्ट वर्किंग हुई। एक बात बताओ, क्या तीसरे साल शॉर्ट वर्किंग हुई है? बताओ क्या तीसरे साल शॉर्ट वर्किंग हुई है? नहीं भैया, तीसरे साल तो एक्सेस वर्किंग हुई है, तीसरे साल तो एक्सेस वर्किंग हुई है। सेवेंटी फाइव की एक्सपेक्टेशन थी, एटी फाइव कमाया, तो इस साल शॉर्ट वर्किंग नहीं है, इस साल शॉर्ट वर्किंग नहीं है। यहां पर एक लाख और सेवेंटी फाइव थाउजेंड, बताओ क्या शॉर्ट वर्किंग हुई है कि एक्सेस वर्किंग हुई है? भैया एक्सेस वर्किंग हुई है, इसको भी डैश मारो। यहां भी दस हजार की शॉर्ट वर्किंग हो गई, सेवेंटी फाइव की एक्सपेक्टेशन थी, सिर्फ सिक्सटी फाइव कमाया है, सिर्फ सिक्सटी फाइव कमाया है। और यहां पर भी हुई है एक्सेस वर्किंग, शॉर्ट वर्किंग नहीं हुई। तो बेसिकली तीन साल हुई है short working. What do you mean by short working? Minimum rent से कितना कम कमाया है, मिनिमम रेंट से कितना कम कमाया है, that is known as short working, ठीक है। फिर आता है रिकूपमेंट, इसका मीनिंग समझो, इसका मीनिंग समझो पहले। देखो देखो देखो, तुम्हारे मन में वैसे ना एकदम भावनात्मक स्थिति पैदा हो गई होगी। कब भावनात्मक स्थिति पैदा हुई? जब तुमने ये सोचा कि भैया सुल्तान चांद के साथ आप गलत कर रहे हो। मैंने बोला मैं क्यों गलत कर रहा हूं, बताओ मुझे, बताओ मुझे, I want to know, मैंने कोई गलती नहीं किया, I am not partial यार। तुम बोले भैया आज हम आपसे पूछना चाहते हैं क्या <clears throat> भैया जब टीएस ग्रेवाल ने बोला सुल्तान चांद को कि अगर आपने सेल्स कम की, एफर्ट्स कम डाले और सेल्स कम की, ठीक है, तो आपको मुझे कंपनसेशन देना पड़ेगा, भले आप साठ हजार कमाए, भले आप साठ हजार कमाए, आपको मेरे को देना पचहत्तर हजार ही देना पड़ेगा, seventy five thousand rupees he you need to pay me. Why? Because you are doing short working, you are not putting at par effort, that's why you are not able to fetch even seventy-five thousand rupees of minimum rent. ठीक है, so if you are going to earn less than seventy-five thousand, you need to pay me the whole amount of seventy-five thousand whether you earn or not. ठीक है, लाइक पहले साल में सिक्सटी थाउजेंड अर्निंग हुई, जबकि पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही किया गया। क्यों? क्योंकि प्रॉमिस किया गया था मिनिमम रेंट का सेवेंटी फाइव थाउजेंड। किसने प्रॉमिस किया था? सुल्तान चांद ने। अब एक बात बताओ, क्या ये वन साइडेड गेम नहीं हो गया? क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी साल सुल्तान चांद ने ज्यादा एफर्ट्स डाल के ज्यादा सेल्स की, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अरे भैया हो क्या सकता है, हुआ है, हुआ है। तीन साल ऐसे साल थे जहां पर सुल्तान चांद ने देखो ज्यादा एफर्ट्स डाले हैं, ज्यादा एफर्ट्स डाले हैं और सेल्स भी ज्यादा हुई है, इसलिए मिनिमम रेंट से सेल्स भी ज्यादा हुई है इसी वजह से। क्यों? क्योंकि सुल्तान चांद ने एफर्ट्स ज्यादा डाले हैं। तो क्या सुल्तान चांद के साथ ये नाइंसाफी नहीं हो रही है कि जिस साल वो एफर्ट्स नहीं डाल रहे हैं उस साल वो कंपनसेशन दे रहा है, पर जिस साल वो एफर्ट्स डाल रहा है उस साल तो उसका कोई फायदा नहीं हुआ। तो मैं बोला हुआ ना बेटा, जब भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अकाउंटिंग ये सब बनते हैं ना तो थोड़ा दिमाग से बनाए जाते हैं। देखो फायदा तो होगा उसका भी, फायदा नहीं, बेसिकली जो उसका घाटा हुआ है उसको रिकवर करने की उसको स्थिति मिलेगी। स्थिति कुछ ऐसी है कि जब शॉर्ट वर्किंग हुई जिस साल, उस साल तो नो डाउट सुल्तान चांद जो है वो मिनिमम रेंट तो पे करेगा ही करेगा टीएस ग्रेवाल को जिस साल शॉर्ट वर्किंग हुई। पर जिस साल एक्सेस वर्किंग होगी, कौन से कौन से साल हुए ये देखो, 3 साल एक्सेस वर्किंग हुई है, उस साल सुल्तान चांद को मौका मिलेगा कि शॉर्ट वर्किंग के कारण जो उसको लॉस हुआ था, ये देखो ये सुल्तान चांद को लॉस हुआ था ना शॉर्ट वर्किंग के कारण, उसको वो रिकवर कर सकता है, उसको वो रिकवर कर सकता है। वो ऐसा बोलेगा टीएस ग्रेवाल को, सर देखो ऐसी बात है कि जिस साल मैं एफर्ट्स नहीं डाला आप मेरे से मिनिमम रेंट ले लोगे तो मेरा नुकसान हो जाएगा, ठीक है, पर जिस साल मैं एफर्ट्स डाल के सेल्स ज्यादा करूंगा उस साल आपका ये जो शॉर्ट वर्किंग का अमाउंट जो मैंने आपको एक्स्ट्रा पे किया रहेगा वो मैं रिकवर करूंगा। तो उन्होंने बोला ओके, मेरे को भी इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि टीएस ग्रेवाल के एक्सपेक्टेशन तो 75,000 की है ना। तो उन्होंने बोला ठीक है, जिस साल आप एफर्ट्स ज्यादा डाल के एक्सेस वर्किंग करोगे उस साल आप इस अमाउंट को रिकवर कर सकते हो, है ना। तो यहां पर यही मतलब होता है रिकपमेंट का, रिकपमेंट का यही मतलब होता है कि जो एक शॉर्ट वर्किंग अमाउंट है जिस साल एक्सेस वर्किंग हुआ रहता है उस साल उसको रिकवर किया जाता है, है ना। पर यहां पर देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है रिकपमेंट पीरियड जो है वो 2 इयर्स का है, 2 साल का। इसका मतलब क्या है भैया? इसका मतलब यह है कि तुमको कोई भी शॉर्ट वर्किंग जो हुई रहेगी वो आने वाले सिर्फ 2 ही साल तक तुम रिकवर करवा, करवा सकते हो। अगर 2 साल तक रिकवर नहीं करवा पाए तो वो लॉस की तरह ट्रीट कर दी जाएगी, वो लॉस की तरह ट्रीट कर दी जाएगी, ठीक है, समझ में बात। तो यहां पर ऐसा क्यों किया जाता है भैया, ऐसा बताओ ऐसा क्यों किया गया? ऐसा बहुत सिंपल तरीके से किया गया क्योंकि देखो टीएस ग्रेवाल भी दिमाग वाला भाई सीए है, दिमाग चला उनका, दिमाग ये चला कि अगर मैं इसको इनफाइनाइट पीरियड तक अलाउ कर दूं रिकवर करने के लिए, ये जो इसको शॉर्ट वर्किंग का लॉस हो रहा है ना, अगर मैं सुल्तान चांद वालों को इनफाइनाइट पीरियड तक अलाउ कर दूं, कोई पीरियड का बैरियर ना लगाऊं, तो ये लोग तो बिंदास चिल मारेंगे, ये लोग तो एफर्ट्स डालेंगे ही नहीं। पर अगर मैं बोल दूं कि 2 साल के अंदर रिकवर करना है तो 2 साल ये लोग अपनी जान लगा देंगे सेल्स बढ़ाने के लिए, क्योंकि इनको अपना लॉस रिकवर करना है, क्योंकि इनको अपना लॉस रिकवर करना है, ये लोग जान लगा देंगे सेल्स करवाने के लिए, क्योंकि they want to recover their short working, they want to recover their loss, so that's why there is some period prescribed. और if there is no period prescribed उसको तुम इन्फिनिटी ले लेना क्वेश्चन में, पर जनरली क्वेश्चन में पीरियड रहेगा रिकपमेंट का जो कि 2 साल है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 15,000 का अमाउंट है ना, ये 1 और ये 2, 2 साल तक तुम रिकवर करा सकते हो। वैसे ये 5,000 का अमाउंट 1 और ये 2, 2 साल तक रिकवर करा सकते हो। और ये जो 10,000 का अमाउंट है ये 1 और ये 2 साल तक रिकवर करा सकते हो। इसके लिए तो दूसरा साल है ही नहीं क्वेश्चन में, एक ही साल है, तो ऐसे करा सकते हो एक्सेस वर्किंग से। अब जरा मैं पता लगाऊं तो इस साल तो एक्सेस वर्किंग थी नहीं, तो हो ही नहीं सकता रिकवर, इस साल तो, अ, शॉर्ट वर्किंग ही थी। पर ये वाले साल में एक्सेस वर्किंग थी, कितनी थी देखो 75,000 मिनिमम रेंट है, कमाया 85,000 है, कमाया 85,000 है, तो 10,000 की एक्सेस वर्किंग है, 10,000 की एक्सेस वर्किंग है, तो इसको मैं रिकवरी के लिए यूज कर सकता हूं। तो यहां मैं लिखता हूं 10,000, और भाई थोड़ा फीफो मेथड से होता है रिकवरी, ठीक है। तो ये 15,000 का 10,000 रिकवर हो गया, इसका मतलब क्या है भाई? अब एक बात बताओ, ये 15,000 में कब तक रिकवर कर सकता था?
इस साल रिकवर कर सकता था जो कि नहीं हो पाया, और इस साल रिकवर कर सकता था जो कि सिर्फ दस हजार रिकवर हो पाया, ओनली टेन थाउजेंड ही रिकवर हो पाया, ठीक है। तो बचा हुआ फाइव थाउजेंड अब रिकवर नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि दो साल बीत गए, ये रहा पहला साल, ये रहा दूसरा साल, दो साल बीत गए, जितना रिकवर हो पाया उतना ठीक, जितना रिकवर नहीं हो पाया लैप्स हो जाएगा। तो ये देखो शॉर्ट वर्किंग लैप्स, समझे, जितना रिकवर हो गया उतना तो वेल एंड गुड है भाई, रिकवर हो गया कोई क्या ही बात है, दस हजार रिकवर हो गया, पर जितना अब रिकवर नहीं हो पाया, दो साल खत्म हो गए, अब जितना रिकवर नहीं हो पाया उतना आपका लॉस हो गया, शॉर्ट वर्किंग लैप्स में डाल दो, ठीक है। वैसे इसका देखो पांच हजार का, ये पांच हजार का यहां पर तो हो ही नहीं सकता था क्योंकि दस ही हजार रुपए था एक्सेस वर्किंग में मेरे पास, जो कि इसने पंद्रह हजार ने पूरा खा गया, जो पंद्रह हजार पूरा खा गया। उसके नेक्स्ट ईयर एक्सेस वर्किंग कितनी है देखो, seventy five thousand minus one lakh, भाई पच्चीस हजार की एक्सेस वर्किंग है। कितने की एक्सेस वर्किंग? पच्चीस हजार की। और मेरा शॉर्ट वर्किंग कितना है? मात्र पांच हजार का, पूरा पांच हजार रिकवर हो गया, पूरा पांच हजार रिकवर हो गया, फिर भी बीस हजार बच गया। अब तुम बोलोगे भैया वो जो ऊपर वाला पांच हजार था उसको यहाँ यूटिलाइज कर लेते ना, ना, सिर्फ दो साल की लिमिट है भाई। ये देख इसका भी पहला और दूसरा साल, ये भी पूरा दूसरे साल में रिकवर हो गया, ठीक है। तो वैसे इसकी भी लिमिट थी पहला और दूसरा साल, दो साल में रिकवर हो गया तो ठीक, नहीं रिकवर हुआ तो लॉस है आपका, नहीं रिकवर हुआ तो लॉस है आपका। वैसे ये दस हजार का देखो तो यहां पर एक्सेस वर्किंग कितनी है, seventy five minus one lakh five, तीस हजार की एक्सेस वर्किंग है, थर्टी थाउजेंड रुपीज की एक्सेस वर्किंग है। ये दस हजार आराम से यहां पर रिकवर हो जाएगा, आराम से पूरा दस हजार रिकवर हो गया, ठीक है। तो this is known as recoupment. Recoupment मतलब कि जो तुम्हारी शॉर्ट वर्किंग हुई है उसको आने वाले सालों में जब तुम्हारी एक्सेस वर्किंग होगी, एक्सेस वर्किंग क्या होता है, जब तुम actual actual royalty minus minimum rent, ठीक है, तो तुम्हारी एक्सेस वर्किंग होगी उससे तुम उसको रिकवर करवा सकते हो, पर उसके लिए एक पीरियड फिक्स होता है, ठीक है, ये हो गई। अब फाइनली आएगा एक्चुअल रॉयल्टी पेबल। तो भाई जितना रॉयल्टी यहां पर पेबल आया था, ये देखो ध्यान से देखना, जितना यहां पर रॉयल्टी पेबल आया था उसमें से तुम रिकपमेंट, मतलब जितना तुमने रिकपमेंट करवा लिया, मतलब जितना तुमने रिकवर करवा लिया, सिंपल शब्दों में जितना रिकवर करा लिया उसको माइनस करके तुम एक्चुअल अमाउंट को पे कर दोगे। तो देखो सेवेंटी फाइव थाउजेंड था, रिकपमेंट कुछ भी नहीं हुआ तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही पे होगा। सेवेंटी फाइव थाउजेंड था, रिकपमेंट कुछ नहीं हुआ, सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही पे होगा। एटी फाइव थाउजेंड था, दस हजार रिकपमेंट में हो गया तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे होगा, ठीक है, क्योंकि एटी फाइव थाउजेंड था पर दस हजार रिकप हो गया, ठीक है, तो कितना पे हो जाएगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे हो जाएगा। एक लाख था, पांच हजार रिकप हो गया तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड पे हो जाएगा। सेवेंटी फाइव थाउजेंड था, रिकप कुछ भी नहीं हुआ तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही पे हो जाएगा। एक लाख पांच हजार था, दस हजार रिकप हो गया तो seventy ninety five thousand पे हो जाएगा। तो this the actual royalty payable, मतलब एक्चुअल में जो कैश में मेरे को पेमेंट करनी है, ठीक है। अब देखो तुम इस टेबल को देखोगे किसी भी साल तुमको सेवेंटी फाइव से कम अमाउंट नहीं दिखेगा, क्यों? क्योंकि seventy five is the minimum rent. तो किसी भी साल सेवेंटी फाइव थाउजेंड से कम अमाउंट तुमको देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो इस प्रकार से कुछ हम लोग रॉयल्टी की कैलकुलेशन करते हैं, इसी प्रकार से कुछ हम रॉयल्टी की कैलकुलेशन करते हैं। अब कुछ टर्म्स हैं जो मैं तुमको बताना चाहता हूं। यहां पर जो हमारा क्वेश्चन था उसमें जो टी एस ग्रेवाल साहब थे हमारे, वो थे हमारे लैंडलॉर्ड।
लैंडलॉर्ड, और इन्हीं को हम लेसर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेसर, ठीक है। लैंडलॉर्ड थे और वही हमारे कौन थे? लेसर। जो हमारा सुल्तान चांद थे वो हमारे थे लेसी। सुल्तान चांद कौन थे हमारे? लेसी थे। ये थे हमारे लैंडलॉर्ड और ये थे हमारे लेसी, ठीक है। यहां पर जो हमने शॉर्ट वर्किंग्स निकाली, इसको निकालने के लिए हम क्या तरीका लगाते हैं? Minimum rent, minimum rent minus actual royalty when minimum rent greater than actual royalty. और एक्सेस वर्किंग मतलब क्या होता है? एक्सेस वर्किंग मतलब होता है actual rent, actual royalty minus minimum rent when actual royalty is greater than minimum rent, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो तुमको एक्स्ट्रा जानने की जरूरी है, ठीक है। बस नाम ही जानना है और ये चीज है। और उसके बाद तुमको ये टेबल फटाक से बनाना है, ठीक है। ये टेबल विथ क्वेश्चन, क्वेश्चन लिखो और ये टेबल बनाओ। This is a table for understanding, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग दिस चैप्टर। अभी और क्वेश्चन करेंगे और बातें क्लियर होंगी, ठीक है। चलो हो गया, हाँ भैया हाँ हो गया हमारा। चलो आ जाओ एक मजेदार क्वेश्चन में मसाला डाल के इस क्वेश्चन को करने की। अच्छा देखो, जो तुम लोग को मीनिंग बताया ना, मीनिंग देखो, ये सारी चीजें मैंने हाईलाइट की है, तुम लोग भी अपने बुक में चाहो तो हाईलाइट कर सकते हो। ये डेफिनेशन ऑफ रॉयल्टी ऊपर में फॉर्म्स ऑफ रॉयल्टी दिया हुआ है, ठीक है। फिर मिनिमम रेंट, मिनिमम रेंट को डेड रेंट भी बोलते हैं, ठीक है। पॉइंट टू बी नोटेड भाई साहब, मिनिमम रेंट को डेड रेंट भी बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद short working redeemable dead rent, ठीक है। फिर उसके बाद ये देखो एक्सेस वर्किंग, ग्राउंड रेंट अभी बताऊंगा बाद में, रिकपमेंट ऑफ शॉर्ट वर्किंग दिया है। ये देखो fix right, fluctuating right. Fix right क्या होता है? फिक्स राइट मतलब होता है कि तुमको एक सर्टेन पीरियड दे दिया गया है, इतने ही पीरियड में तुमको रिकपमेंट करवानी है। और फ्लेक्सिबल राइट मतलब कोई पीरियड नहीं है, जितने साल चाहो उतने साल ले लो, जितने साल चाहो उतने साल ले लो रिकपमेंट के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद स्ट्राइक और लॉकआउट, ठीक है। तो स्ट्राइक और लॉकआउट और ये जो ये है तुम्हारा ग्राउंड और सरफेस रेंट, ये मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। ये और ये, ये दो चीज मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। बाकी सारी चीजें वही हैं। जनरल एंट्री में भी नजर ना ही डालो तो बेटर है। इलस्ट्रेशन नंबर वन पे आते हैं दोस्तों। देखो, the Bihar Coal Company Limited holds a lease of coal mines for a period of 12 years, okay, 12 साल के लिए, ठीक है। Commencing from 1st April 2006, according to the lease, the company is to pay 7.5 as royalty per ton with a minimum rent of 1,50,000 per year. Minimum rent बता दिया है और per ton का अमाउंट बता दिया रॉयल्टी का। Short working can however be recovered out of the royalty in excess of the minimum rent of the next 2 years. दो साल तक तुम्हारा रिकपमेंट पीरियड है only. For the year of strike the minimum rent is to be reduced to 60%. बोल रहा है स्ट्राइक वाले साल में मिनिमम रेंट को 60% पे ले आना। Output in tons for 6 years ended 31 March आपको दिया हुआ है 2016-17।
छह सात का, सात आठ का, आठ नौ का, नौ दस का, दस ग्यारह का, ग्यारह बारह का, जिस साल स्ट्राइक हुआ है। Write up the necessary ledger account the books of Bihar Coal Limited. तो अभी हम लोग लेजर अकाउंट नहीं बनाएंगे, अभी हम लोग सिर्फ करेंगे कैलकुलेशन। तो statement of calculation of royalty अभी हम बनाएंगे। यहाँ पर स्ट्राइक शब्द आ गया, एक्सपेक्टेड नहीं था, पहले ही क्वेश्चन में स्ट्राइक दिख गया मेरे को, सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो ये स्ट्राइक का मतलब क्या होता है समझो, वैसे तुम लोग को पता होगा जब इंप्लॉइज लोग प्रोडक्शन का काम रोक देते हैं तो उसको हम स्ट्राइक बोलते हैं। किसी भी वजह से मे बी लोगों का कुछ इशू होगा, सेफ्टी इशू या सैलरी वैलरी बढ़ाना रहता है, कोई भी बात है, स्ट्राइक कर देते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, स्ट्राइक बोलते हैं, जब इंप्लॉय लोग काम बंद कर देते हैं। लॉकआउट क्या होता है, लॉकआउट तब होता है जब इंप्लॉयर काम बंद करवा देता है, ड्यू टू सर्टेन रीजन, में भी मशीनरी नहीं है, मे बी इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, मे बी कोई बड़ा इशू आ गया है, या जो भी एक्स वाई जेड रीजन हो, जब इंप्लॉयर अपनी तरफ से काम बंद करवाता है उसको लॉकआउट बोलते हैं, जब इंप्लॉय अपनी तरफ से काम बंद करते हैं उसको स्ट्राइक बोलते हैं। तो जिस साल स्ट्राइक या लॉकआउट हो रहा होगा उस साल में भी कुछ एडिशनल एडजस्टमेंट क्वेश्चन में आपको दिए हो, जैसे यहां पर दिया हुआ है कि जिस साल स्ट्राइक हुई, जिस साल स्ट्राइक हुई उस साल मिनिमम रेंट सिक्सटी परसेंट कर दिया गया। क्यों ऐसा? क्योंकि देखो समझो मेरी बात को, मिनिमम रेंट डेढ़ लाख का था, चलो वेरी गुड बात है जी, बहुत अच्छी बात है, अंडरस्टैंडिंग वाली बात है, ठीक है। बट जिस साल स्ट्राइक हुआ उस साल बेचारा सुल्तान चांद के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, स्ट्राइक हुआ उसके एम्प्लॉय बुक नहीं बना रहे उस साल, उस साल प्रोडक्शन नहीं हो रहा बुक का, तो उस साल सेल्स भी कम हुई होगी, है ना। जब बुक का प्रोडक्शन ही नहीं हुआ तो सेल्स भी कम हुई होगी। जैसे तुम लोग के साथ कभी ना कभी ऐसा तो हुआ ही होगा कि टीएस ग्रेवाल की जो सेकंड पार्ट है ना, कंपनी, कंपनी अकाउंट्स, वो साल के स्टार्टिंग के आठ महीने तो मिलती नहीं थी भाई कहीं, सिर्फ अमेजॉन में, ऑफलाइन मार्केट में तो मिलती नहीं थी, क्यों? सप्लाई नहीं रहती थी। तो ऐसा होता है। तो उस सिचुएशन में बेचारा सुल्तान चांद भी क्या करे जब स्ट्राइक हो गया तो, तो वो बोलता है कि भाई मिनिमम रेंट को थोड़ा कम कर देते हैं, एक साल की बस बात है जिस साल स्ट्राइक हुआ है, तो टी एस ग्रेवाल बोल सकते हैं ओके, तो उस साल मिनिमम रेंट को जो है sixty percent of the amount कर दिया गया, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बनाते हैं हम टेबल। हम्म, चलो जी चलो यार, ठीक है। इसके बाद तुम्हारा क्या हुआ है, कोल है, ये कोल की बात है यहाँ पर, तो यहाँ पर आउटपुट लिखेंगे, फिर लिखेंगे एक्चुअल रॉयल्टी, फिर लिखेंगे मिनिमम रेंट, फिर लिखेंगे रॉयल्टी पेबल, फिर लिखेंगे शॉर्ट वर्किंग्स, लिखेंगे रिकपमेंट, फिर लिखेंगे शॉर्ट वर्किंग लैप्स्ड, फिर लिखेंगे actual royalty payable, actual royalty payable, ठीक है। तो साल लिख लेते हैं, देखो साल कौन सा कौन सा है, छः सात से लेके ग्यारह बारह तक, हम्म यही गूगल, चलो देखो अब आउटपुट्स लिख लो यहाँ पर देख के, दस बारह पच्चीस बीस पचास हज़ार और लास्ट में है पंद्रह हज़ार। इसी साल स्ट्राइक हुआ था, इसी साल स्ट्राइक हुआ था। एक्चुअल रॉयल्टी हम निकाल लेते हैं, कितना है पर टन, सेवन पॉइंट फाइव है, सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करो, सेवन पॉइंट फाइव इंटू दस हज़ार, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, बारह हज़ार इज इक्वल टू छः हज़ार, पच्चीस हज़ार is equal to one lakh eighty seven thousand five hundred, बीस हज़ार is equal to one lakh fifty thousand, पचास हज़ार is equal to lakh seventy five thousand, पंद्रह हज़ार इज इक्वल टू एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है, अब मिनिमम रेंट निकालते हैं। मिनिमम रेंट कुछ नहीं करना है, हर साल डेढ़ लाख आग बंद करके बस स्ट्राइक वाले ईयर में sixty percent of the amount ले लेना। फिफ्टीन सिक्स का कितना होता है, नाइन्टी होता है, तो इस साल नब्बे हज़ार आ जाएगा। एक लाख पचास हज़ार का साठ परसेंट, एक लाख पचास हज़ार का साठ percent, this is your minimum rent. अब निकालते हैं royalty payable. What is royalty payable? Higher of, higher of actual royalty और मिनिमम रेंट। तो लिखते जाओ, higher of one lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand, one lakh eighty seven thousand five hundred, five hundred, one lakh fifty thousand, ये तो सेम सेम आ गया, थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है, this is royalty payable, higher of लिया हूँ, इसका और इसका जो हायर है वो यहाँ पर आ गया। अब शॉर्ट वर्किंग्स निकाल लो, तो सेवेंटी फाइव माइनस डेढ़ लाख, डेढ़ लाख माइनस सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये आ रहा है seventy five thousand. Ninety minus डेढ़ लाख सिक्सटी थाउजेंड हो गई शॉर्ट वर्किंग। इस साल कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं है, इस साल भी कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं है, इस साल एक्सेस वर्किंग है, शॉर्ट वर्किंग नहीं है, इस साल भी शॉर्ट वर्किंग नहीं, बस दो ही साल शॉर्ट वर्किंग है। बोल रहा है शॉर्ट वर्किंग दो साल तक रिकूप हो सकता है, तो ये वाला यहां और यहां तक जाएगा और ये वाला यहां और यहां तक जाएगा। ठीक है, तो चलो देखते हैं एक्सेस वर्किंग कितनी है इस साल में। इस साल में एक्सेस वर्किंग है डेढ़ लाख minus one lakh eighty seven thousand five hundred, one lakh eighty seven thousand five hundred minus डेढ़ लाख, तो ये हो गया थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो ये यहां पर यूज होगा, यहां पर तो हो ही नहीं सकता, यहां पर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि शॉर्ट वर्किंग है। यहां पर हुई excess working thirty seven five, thirty 37,500 की पूरी की पूरी यूज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दो दो जन खड़े हैं लाइन पे, एक 75,000 खड़ा हुआ है, एक 60,000 खड़ा हुआ है, दोनों का यहाँ पर रिकवरी पीरियड आ रहा है, देख रहे हो, इसका ये पहला साल, ये दूसरा साल, और इसका ये पहला साल और ये दूसरा साल, दोनों का रिकवरी पीरियड यहाँ पर फॉल कर रहा था, पर सिर्फ 37,500 की ही एक्सेस वर्किंग थी जो कि यहाँ पर यूटिलाइज हो गई। अब एक बात बताओ, क्या 75,000 इसके नेक्स्ट ईयर में रिकूप हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये उसका पहला साल था जिस साल वो बेचारा एक भी रुपए रिकवर नहीं कर पाया, और ये दूसरा साल था जिसमें 37,500 रिकवर कर लिया है फीफो मेथड के अकॉर्डिंग ना। तो 37,500 क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब वो नेक्स्ट ईयर इसको वो नहीं कर सकता रिकवर, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा था सिर्फ 2 साल तक ही हम क्या कर सकते हैं, एक्सेस वर्किंग के थ्रू रिकपमेंट कर सकते हैं। अब ये 60,000 बचा है, इस साल एक्सेस वर्किंग कुछ भी नहीं है, तो ये डैश पूरा 60,000 क्या हो गया, पूरा 60,000 लैप्स हो गया। क्यों? क्योंकि एक भी एक्सेस वर्किंग नहीं थी उसके नेक्स्ट ईयर में, और उसके नेक्स्ट ईयर में वो रिकवर हो ही नहीं सकता, उसके नेक्स्ट ईयर में वो रिकवर हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो फाइनली अब एक्चुअल रॉयल्टी पेबल हम निकालेंगे, तो रॉयल्टी पेबल में से रिकपमेंट माइनस करो तो एक्चुअल रॉयल्टी पेबल आ जाएगी। तो ये कितनी आ जाएगी, पहले वाले की तो 1.5 लाख की हो जाएगी, दूसरे की भी 1.5 लाख हो जाएगी, तीसरे की भी 1.5 लाख की हो जाएगी, 1,87,500 माइनस थर्टी सेवन फाइव, 1,50,000 हो जाएगी इसकी, इसकी हो जाएगी 3,75,000, इसकी हो जाएगी 1,12,500। लो जी लो, हो गया। This is the statement showing calculation of royalty, ठीक है, ये बन गया हमारा स्टेटमेंट, तो अब नोट कर लो। इसके बाद मैं आता हूँ जर्नल एंट्री पे, ठीक है, इसको पहले नोट कर लो, ठीक है, ओके भैया हो गया, ठीक है, नोट कर ली होगी इसको। तो इसमें भी आगे क्वेश्चन में है, अभी बहुत जलवे है क्वेश्चन में, पर मैं अब आना चाहता हूँ तुम लोग के पास जर्नल एंट्री में। ये देखो रॉयल्टी चैप्टर, अब जर्नल एंट्री सीख जाओगे तो जर्नल एंट्री के बाद तुमको लेजर अकाउंट बनाना यू चुटकियों का खेल हो जाएगा, यू चुटकियों का खेल हो जाएगा जर्नल, अ, लेजर्स बनाना, ठीक है। तो अब पहले मैं जर्नल एंट्री पे बात करता हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद अपन लेजर में एंटर ऑटोमेटिक कर जाएँगे। तो जर्नल एंट्री में तीन सिचुएशन में तुमको सिखाऊँगा, लेसर और लेसी दोनों की बुक में। लेसर कौन है जल्दी बताओ, लेसर कौन है? टी एस ग्रेवाल। लेसी कौन है? सुल्तान चांद, ठीक है। हमारा एग्जाम्पल कांस्टेंट रहेगा थ्रू आउट द चैप्टर, ओके। मैं बहुत ज्यादा टाइम पास नहीं करूँगा एक एक दो दो घंटा एक्सटेंड करने के लिए लेक्चर को, कि मैं तुमको एक एक चीज को पकड़ पकड़ के समझा रहा हूँ। तुम्हारा during this interval of time जो भी चीजें बीच में आती जा रही है वो सारी चीज तुमको समझ में आती जा रही है, ठीक है। जर्नल एंट्री तीन केसेस बनाए। केस ए में मिनिमम रेंट इक्वल रहेगा एक्चुअल रॉयल्टी के, ठीक है। दूसरे केस में मिनिमम रेंट ज्यादा रहेगा एक्चुअल रॉयल्टी के, यानी कि शॉर्ट वर्किंग। सिंपल शब्दों में यहाँ पर लिख दूँ, यहाँ पर केस टू में आपको शॉर्ट वर्किंग का सामना होने वाला है।
शॉर्ट वर्किंग की जर्नल एंट्री से आपका सामना होने वाला है। और यहाँ पर एक्सेस वर्किंग होगी तब क्या जर्नल एंट्री होगी, उससे सामना होने वाला है। Why? Because minimum rent is less than actual royalty. ठीक है, तो केस नंबर वन पे आ जाते हैं। विद एग्जांपल लिया हूं ताकि बातें ज्यादा क्लियर समझ में आए। देखो तुम लोगों को दिख रहा होगा ना सारा, हाँ चलो देखो, अब मैं सिर्फ चर्चा करूंगा बहुत ध्यान से, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट के साथ। अपने दिमाग को खोल दो, नींद आ रही तो पानी डाल लो, स्ट्रेट बैठ जाओ पीठ सीधी करके, या फिर मेरे जैसे खड़े होकर डांस कर लो थोड़ा सा, डांस पे चांस मार ले। चलो देखो क्वेश्चन देखो, मिनिमम रेंट ढाई लाख का है, एक्चुअल रॉयल्टी भी ढाई लाख की है। ओ my God भैया तो केस नंबर वन है। यस, मिनिमम रेंट रॉयल्टी दोनों बराबर होने वाली है। तो सोचो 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 सोचो, अपनी दिमाग का सोच का दायरा बढ़ाओ। लैंडलॉर्ड यानी कि टीएस ग्रीवाल की बुक में क्या एंट्री होगी? सबसे पहले टीएस ग्रीवाल को रॉयल्टी मिलेगी, वो रॉयल्टी उनकी क्या है मुझे ये बताओ, रॉयल्टी कौन सा अकाउंट होता है भैया? रॉयल्टी कौन सा अकाउंट होता है? मैंने बोला royalty is a nominal account, royalty is your nominal account, royalty nominal nature का अकाउंट होता है। ठीक है, तो अब सोचो, अब सोचो कि टीएस ग्रीवाल को रॉयल्टी मिलेगी, बोलो यस, हाँ भैया हाँ बिल्कुल मिलेगी। ठीक है, तो उनके लिए वो क्या है, इनकम है भैया। टीएस ग्रीवाल को रॉयल्टी मिलेगी, उनके लिए इनकम है। इनकम क्या होती है? All the incomes are credited, all the incomes are credited. और डेबिट कौन होगा? जो उनको रॉयल्टी देने वाला है। रॉयल्टी कौन देने वाला है? लेसी देने वाला है। तो पहली एंट्री क्या हो जाएगी? Lessee account debit to royalty account. What is going to be the first entry? Lessee account debit to royalty account. कितने की रॉयल्टी मिलेगी? जितनी एक्चुअल रॉयल्टी है, ढाई लाख। ढाई लाख की रॉयल्टी उनको मिल जाएगी। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये पहली एंट्री है, बीइंग रॉयल्टी अमाउंट रिसीवेबल। दूसरी एंट्री में उनको पैसा मिलेगा रॉयल्टी का, दूसरी एंट्री में उनको पैसा मिलेगा रॉयल्टी का। एंट्री क्या होगी? Simple, bank account debit to lessee account ढाई लाख रुपए, bank account debit to lessee account ढाई लाख रुपए उनको मिल गया। इस सिचुएशन में अगर क्वेश्चन आस्क आउट करता है आपको कि आपको टीडीएस भी काटना है, जो कि रॉयल्टी में जनरली कटता ही है, ठीक है, तो सिंपल शब्दों में बैंक अकाउंट डेबिट टीडीएस आपकी फिर एक्सपेंस हो गई, क्योंकि आपको टीडीएस कट के मिली इनकम, तो TDS amount to your expenses, तो bank account debit TDS account debit to lessee हो जाएगा। और जितना भी टीडीएस कट रहा होगा, मैंने अपने एग्जांपल में दस हजार का टीडीएस काटा है, तो उतना टीडीएस आप काट लेना। हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कितना कटेगा, जितना क्वेश्चन में परसेंटेज दिया रहेगा उतना परसेंट काट लेना। ठीक है, तो टीडीएस कटा तो एंट्री जो है वो bank account debit TDS account debit to lessee हो जाएगी। ठीक है, थर्ड सिचुएशन में जो रॉयल्टी आपको मिली थी, है ना, जो आपकी इनकम थी, उसको आपको पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर करके अकाउंट को क्लोज कर देना है, क्योंकि I think आपको सबको पता होगा कि जो नॉमिनल अकाउंट्स होते हैं वो इसी साल क्लोज हो जाते हैं। नॉमिनल अकाउंट इसी साल क्या हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं, एज सिंपल एज that. तो नॉमिनल अकाउंट क्योंकि क्लोज हो जाता है तो आपको रॉयल्टी को पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में ट्रांसफर करना है भाई साहब। ठीक है, तो royalty account debit to PNL account खत्म। ये हो गई टीएस ग्रीवाल की बुक में एंट्री। अब इसकी उल्टी सुल्तान सर अपनी बुक में क्या एंट्री पास करेगा? अब रॉयल्टी इस बंदे के लिए एक्सपेंस है, क्योंकि टीएस ग्रीवाल के लिए रॉयल्टी इनकम है, इसके लिए एक्सपेंस है।
तो क्या एंट्री पास करेगा, royalty account debit to lessor account, lessor मतलब TS Grewal, royalty account debit to lessor, ढाई लाख की रॉयल्टी है। फिर उसके बाद पेमेंट करेगा lessor account debit to bank, अगर टीडीएस कट रहा होगा तो lessor account debit to bank to TDS payable, ठीक है, अगर टीडीएस कट रहा होगा तो बस उल्टी होती जाएगी एंट्री, उल्टा उल्टी होती जाएगी एंट्री, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जो रॉयल्टी है उसको ट्रांसफर कर देगा। अब यहां पर मैंने तीन अकाउंट लिख के रखे, manufacturing account, profit and loss account और प्रोडक्शन अकाउंट। तीन तरीके के अकाउंट यहां पर क्वेश्चन में हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन, क्योंकि जनरली रॉयल्टी जो है वो प्रोडक्शन में भी यूज हो रही होती है, रॉयल्टी जो है मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन वैसे एक दूसरे के सब्स्टिट्यूट है, दोनों का मतलब एक ही है। मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन में कोई अंतर नहीं, नहीं तो मेरे को पता है तुम लोग मैसेज करके पूछोगे भैया मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन में अंतर क्या है, कोई अंतर नहीं है, दोनों सेम ही चीज है, ठीक है, दोनों लिखोगे एक ही मतलब है। पीएनएल अकाउंट, या तो किसी क्वेश्चन में पीएनएल अकाउंट हो सकता है या तो किसी क्वेश्चन में मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द केस में भी, ठीक है। टू रॉयल्टी अकाउंट ट्रांसफर हो गई royalty debit side of the manufacturing और पीएनएल अकाउंट, दोनों में से कोई एक, ठीक है। तो सिंपल है ये, क्या ही था इसमें, क्या दम था बताओ। जर्नल एंट्री भैया खून में दौड़ रही है हमारे, आप क्या बात कर दिए, खून में जर्नल लिखा हुआ है मेरे, डीएनए थोड़ी है मेरे पास, मेरे पास तो जर्नल लिखा है खून में मेरे। मैंने बोला वेरी वेरी गुड, यही एटीट्यूड होना चाहिए अकाउंटेंट के अंदर बेटा, अपना सोच का दायरा बढ़ाओ। क्या करो, अपनी सोच का दायरा बढ़ाओ। हैरी पॉटर मूवी में सुने हो ना। चलो case number two, minimum rent is greater than actual royalty, इसका मतलब ये शॉर्ट वर्किंग का केस है। कौन सा केस है, शॉर्ट वर्किंग का केस है। तो देखो यहां पर कितने की शॉर्ट वर्किंग हुई है, जरा नजर डालो, बीस हजार रुपए की शॉर्ट वर्किंग चल रही है मार्केट में। ओके चलो फिर से आते हैं भाई, जो टीएस ग्रेवाल है वो अपनी बुक में क्या एंट्री पास करेंगे, lessee account debit to royalty to short working. ऐसा क्यों हुआ भैया, क्योंकि टीएस ग्रेवाल ने तो बोल दिया था कि मुझे किसी भी हाल में ढाई लाख रुपए चाहिए है मिनिमम रेंट। ये देखो दिख रहा है ना, टीएस ग्रेवाल ने पहले बोल दिया था दोनों हाथ खड़े करके मुझे किसी भी किसी भी हाल में हर साल ढाई लाख रुपए तो चाहिए, तो वो लेसी को ढाई लाख से डेबिट करेंगे। बट प्रॉब्लम यह है रॉयल्टी तो सिर्फ दो लाख तीस हजार की है, रॉयल्टी तो सिर्फ दो लाख तीस हजार रुपए की है, तो बचा हुआ बीस हजार कैसे कवर करे? तो उसके लिए एक नया अकाउंट खुलता है जिसका नाम है short working allowable account, short working allowable account. और ये अकाउंट क्या करता है, वो जो वो जो कॉस्ट है, वो जो बीस हजार की जो कमी है किसमें, रॉयल्टी में, उसको कवर करता है, ठीक है, उसको क्या करता है, ये कवर करता है बीस हजार, ठीक है। अब यहां पर नेक्स्ट एंट्री में वही होगा, bank account debit to lessee, वो ढाई लाख रुपए ले लेंगे, और अगर टीडीएस होगा तो टीडीएस कट के ले लेंगे, और फिर रॉयल्टी का जो एक्चुअल अमाउंट होगा उसको पीएनएल में ट्रांसफर कर देंगे, इनकम बुक कर देंगे। तो बच्चे मेरे से पूछते हैं भैया, मैंने बोला यस भैया ये शॉर्ट वर्किंग भी तो इनकम है ना उनकी, तो उसको क्यों नहीं पीएनएल में ट्रांसफर किया? नहीं, ये शॉर्ट वर्किंग उसकी लायबिलिटी है टीएस ग्रेवाल की। पूछो क्यों, यहां पर पहले लिख लो, ये शॉर्ट वर्किंग क्या है, लायबिलिटी है।
लायबिलिटी है। कब तक, कब तक भैया ये शॉर्ट वर्किंग लायबिलिटी है? ये शॉर्ट वर्किंग तब तक लायबिलिटी है जब तक रिकपमेंट पीरियड खत्म नहीं हो जाता। क्यों? क्योंकि अभी एक कंटिजेंसी मेरे ऊपर अराइज है, क्या कि ये जो बीस हजार की शॉर्ट वर्किंग हुई है ना, आने वाले समय में सुल्तान चांद अपनी एड़ी से चोटी तक बल लगाएगा और इस शॉर्ट वर्किंग को रिकवर करने की कोशिश करेगा। तो मुझे पता है प्रूडेंस और conservatism principle, don't provide for any anticipated gains but provide for any anticipated losses. तो जब मुझे पता है कि आने वाले समय में मे बी, मे बी ऐसा हो सकता है कि ये शॉर्ट वर्किंग मेरी इनकम नहीं है, ये मेरी इनकम है हंड्रेड परसेंट यार क्रेडिट हुई है, ये मेरी इनकम है, बट मैं इस इनकम को अभी बुक नहीं कर रहा हूं। क्यों नहीं बुक कर रहा हूं? पीएनएल में ट्रांसफर करना मतलब बुक करना होता है, मैं बुक नहीं कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि हो सकता है ये इनकम मेरी ना रहे फ्यूचर में, हो सकता है वो एक्सेस वर्किंग करके रिकवर कराए, इस शॉर्ट वर्किंग को क्या करे, रिकवर कराने वाले। तो जब तक रिकपमेंट पीरियड खत्म नहीं हो जाता तब तक इस इनकम को मैं बुक नहीं करूंगा, मैं छूंगा भी नहीं इसको, मैं छूंगा भी नहीं जब तक रिकपमेंट पीरियड खत्म ना हो जाए। और बाई चांस रिकपमेंट पीरियड का खत्म हो गया, बाई चांस खत्म हो गया और ये रिकवर नहीं कर पाया, ठीक है, तो ये मेरी इनकम बुक हो जाएगी, short working account debit to PNL करके उसको पीएनएल में इनकम बुक कर लूंगा। पर जब तक रिकपमेंट पीरियड चल रहा है, एक या दो या तीन साल जितना भी साल हो, तब तक ये अकाउंट एज इट इज पड़ा रहेगा बीस हजार के बैलेंस में। और अगर वो रिकवर करा लिया तब तो फिर कोई बात ही नहीं है, रिकवरी की एंट्री अभी आगे पढ़ेंगे, अभी इतनी हड़बड़ी नहीं, ठीक है, नहीं तो बोलोगे भैया रिकवरी की एंट्री बोलो नेक्स्ट केस में, ठीक है। उल्टा उल्टा उल्टा, लेसी की बुक में क्या एंट्री होगी, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट, रॉयल्टी के एक्चुअल अमाउंट से, ये भी शॉर्ट वर्किंग को डेबिट करेगा बीस हजार से, इसके लिए एक्सपेंस है short working, short working debit करेगा टू लेसर अकाउंट, ढाई लाख रुपए इसको टीएस ग्रेवाल को देना ही है। ढाई लाख रुपए तो मैं कसम खा के बोला था ना, भूल गए, मम्मी कसम खाया था ना कि ढाई लाख रुपए तो दूंगा मिनिमम रेंट, तो ढाई लाख तो देगा ही देगा। फिर वही TS Grewal account debit to bank, ठीक है, और अगर टीडीएस कट रहा है तो TS Grewal account debit to bank to TDS, to TDS payable, ठीक है, तो ये टीडीएस पेबल को क्रेडिट करता है, ये डेबिट करता है, ठीक है। और फिर उसके बाद इस रॉयल्टी को ट्रांसफर कर देगा मैन्युफैक्चरिंग पीएनएल या प्रोडक्शन अकाउंट में एक्चुअल अमाउंट ऑफ रॉयल्टी के साथ। शॉर्ट वर्किंग को ये भी नहीं छुएगा, क्यों? क्योंकि अभी ये भी शॉर्ट वर्किंग को रिकवर करवा सकता है। देखो जब तक रिकपमेंट पीरियड नहीं खत्म हो जाता तब तक दोनों भी शॉर्ट वर्किंग को नहीं छूने वाले, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये वो सिचुएशन हो गई जब शॉर्ट वर्किंग होगी, तो तुमको लेसी की बुक में शॉर्ट वर्किंग डेबिट दिखेगा क्योंकि इसके लिए ऑफकोर्स खर्चा है, और यहां पर क्रेडिट दिखेगा क्योंकि ये उसके लिए इनकम है। पर अभी लोग बुक नहीं कर रहे हैं अपना इनकम और अपना एक्सपेंस को, क्यों? क्योंकि अभी चांसेस हैं कि शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो जाए, ठीक है, तो इसलिए अभी लोग बुक नहीं कर रहे हैं। चलो केस नंबर थ्री, मिनिमम रेंट ढाई लाख था लेकिन एक्चुअल रॉयल्टी दो लाख साठ हजार हो गई। मिनिमम रेंट ढाई लाख था बट एक्चुअल रॉयल्टी, मतलब ये एक्सेस वर्किंग की सिचुएशन हो गई। मुझे जरा ये बताओ कितने की एक्सेस वर्किंग हुई है? आ, भैया दस हजार की हुई है। मैंने बोला यस वेरी वेरी गुड, दस हजार की क्या हुई है? एक्सेस वर्किंग हुई है। अब देखो in the books of lessor oblique landlord, यानी टीएस ग्रेवाल की बुक में क्या एंट्री होगी? Lessee account debit to royalty, actual amount of royalty दो लाख साठ हजार रुपए।
दो लाख साठ हजार रुपए। अब दो लाख साठ हजार रुपए मुझे सुल्तान चांद से लेना है, टीएस ग्रीवाल को सुल्तान चांद से दो लाख साठ हजार रुपए लेना है। लेकिन इतने में कॉल आया, किसका? सुल्तान चांद का। हेलो टीएस ग्रीवाल सर, बोले हाँ बोलिए। सर इस साल एक्सेस वर्किंग हुई है? बोले हाँ मैंने देखा इस साल तुमने दस हजार की एक्सेस वर्किंग की, very very good, I am I am I am really happy. बोले सर वो बात नहीं है। तो बोले, मैंने पूछा क्या बात है? सर बात ऐसी है, शॉर्ट वर्किंग चल रही थी बीस हजार की, तो उसको रिकवर कर रहे हैं हम। तो मैंने बोला हाँ जी कर लो, एग्रीमेंट में ही लिखा है, क्या ही बोलूं यार, लड़ने कोई फायदा है क्या, हाँ जी कर लो। हमने बोला ठीक है सर, बस वही बताना था, ओके सर। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने किया शॉर्ट वर्किंग को रिकवर। ये देखो दस हजार की शॉर्ट वर्किंग अलाउेबल डेबिट हुआ और लेसी क्रेडिट हो गया। चलो इसको ना मैं तोड़ तोड़ के बताता हूं, देखो इसको मैं तोड़ तोड़ के बताता हूं। Lessee account debit to royalty account, दो लाख साठ हजार रुपए की इस साल मेरी रॉयल्टी की इनकम हुई। अब मैंने कॉल करके बोला टीएस ग्रीवाल को, सर शॉर्ट वर्किंग रिकवर कर लूं? उन्होंने बोला ओके। तो पहले शॉर्ट वर्किंग को मैंने क्या किया था, क्रेडिट किया था, टीएस ग्रीवाल की बुक में कर रहा हूं ना, ये टीएस ग्रीवाल की बुक में कर रहा हूं। पहले मैंने शॉर्ट वर्किंग को क्या किया था, पहले मैंने शॉर्ट वर्किंग क्रेडिट किया था, अब मैं उसको डेबिट करूंगा। Short working allowable account debit to lessee को क्रेडिट कर दूंगा। लेसी अकाउंट कौन है लेसी? सुल्तान चांद। दस हजार से इसका अमाउंट कम हो गया। ये देखो यहां पर तो ये डेटर बनता है, यहां पर ये डेटर बनता है, यहां पर मैंने उसको क्रेडिट करके क्रेडिटर बना दिया। पहले उससे दो लाख साठ हजार लेने थे, पर अब दस हजार कम लूंगा, दस हजार कम लूंगा। क्यों? क्योंकि ये दस हजार मैंने सेट ऑफ कर दिया by the way of short working, by the way of short working. तो अब अल्टीमेटली वो मेरे को कितना देगा, ढाई लाख रुपए ही देगा। अब वो अल्टीमेटली मेरे को bank account debit to lessee account, to lessee account ढाई लाख रुपए ही देगा। क्यों ढाई लाख रुपए ही देगा? क्योंकि दो लाख साठ हजार की इनकम तो हुई थी, पर दस हजार का शॉर्ट वर्किंग रिकवर करा लिया गया। दस हजार का शॉर्ट वर्किंग, इसीलिए शॉर्ट वर्किंग अकाउंट को मैंने उस साल क्लोज नहीं किया था। क्यों? क्योंकि अभी आने वाले समय में क्या हो सकता है, रिकवर हो सकता है। आने वाले समय में क्या हो सकता है, रिकवर हो सकता है, इसलिए मैंने उसे क्लोज नहीं किया था। तो bank account debit to lessee, और अगर टीडीएस होगा तो bank account debit TDS account debit to lessee. बस वही बात मैंने यहां पर की है। देखो वही बात मैंने यहां पर की है, बस मैंने कंबाइन एंट्री पास की है। देखो टीडीएस भी दस हजार का ले लिया, दो लाख चालीस हजार बैंक में ले लिया, और एक कंबाइन एंट्री पास की है। अब ये रॉयल्टी जितने की थी वो पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड ट्रांसफर हो जाएगी दो लाख साठ हजार, ठीक है। रॉयल्टी का अमाउंट तो सेम ही रहेगा, रॉयल्टी के अमाउंट में कोई चेंजेस नहीं, रॉयल्टी का अमाउंट सेम। और एक और बात, शॉर्ट वर्किंग कितने की हुई थी? शॉर्ट वर्किंग हुई थी मेरी बीस हजार की, बीस हजार की शॉर्ट वर्किंग हुई थी, उसमें से दस हजार की तो उसने रिकवर करवा ली, ये देखो दस हजार की तो उसने रिकवर करवा ली, बट दस हजार रिकवर नहीं हो पाई और रिकपमेंट पीरियड खत्म हो गया। ऐसा मान लो, मान लो एक ही साल का रिकपमेंट पीरियड था इस क्वेश्चन में और रिकपमेंट पीरियड अब खत्म हो गया। तो जब रिकपमेंट पीरियड खत्म हो गया, अब जो बचा हुआ दस हजार है उसको मैं इनकम बुक कर सकता हूं टू पीएनएल अकाउंट करके।
To profit and loss account करके अब मैं इनकम बुक कर सकता हूं, अब मैं इनकम बुक कर सकता हूं। वैसे ही इसका उल्टा, royalty account debit to lessor 2,60,000 हुआ, शॉर्ट वर्किंग को रिकवर कराया 10,000, ये देखो 10,000। अब ये बंदा डेबिट कर रहा था ना शॉर्ट वर्किंग जब हो रही थी, ये देखो जब शॉर्ट वर्किंग हो रही थी तब इसने डेबिट किया था, तो जब रिकवर हो रही है तो ये क्रेडिट करेगा, 10,000 रिकवर हो गया। और जो 10,000 रिकवर नहीं हो पाया, ये देखो पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड उसने ट्रांसफर कर दिया, पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड उसने ट्रांसफर कर दिया जो अमाउंट उसने रिकवर नहीं कर पाया रिकवरमेंट पीरियड में, ठीक है। बाकी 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 बातें वही हैं, देखो बैंक टीडीएस टोटल अमाउंट है, और ये जो 2,60,000 का रॉयल्टी था इस साल का वो मैन्युफैक्चरिंग ऑब्लिक पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर हो गया, ठीक है। तो बाकी बातें तो सेम है, बस तुमको समझाना यही था कि जब नॉर्मल सिचुएशन हो, जब शॉर्ट वर्किंग हो, जब एक्सेस वर्किंग हो तो शॉर्ट वर्किंग रिकवर होती है, और अगर रिकवर नहीं हो पाई, रिकवरमेंट पीरियड के दौरान रिकवर नहीं हो पाई, तो बचा कुछ अमाउंट लेसर पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड डाल देता है और लेसी पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड। क्यों? क्योंकि लेसर के लिए वो इनकम और लेसी के लिए वो एक्सपेंस की तरह अमाउंट हो जाता है, ठीक है। तो ये तुम्हारी जर्नल एंट्रीज थी, अब तुमको इसको लिखना है, लिखना ही है ऑफकोर्स। तो ये लिखोगे पहले, फिर ये केस बी, फिर ये लिखोगे केस सी, ठीक है। अब इसी के ऊपर हम लोग वही वाले क्वेश्चन को कंटिन्यू करेंगे। चलो अब एक बार हम लोग एंट्री पास कर लेते हैं फटाफट। ओके भैया, तो हम लोगों को प्रैक्टिस हो जाएगी। एक बार हम जनरल एंट्री पास करेंगे, उसके बाद ये कहाँ पहुंच गए हम। Hello student, welcome back to the yet another lecture. और पिछले लेक्चर में due to electricity cut down हम लोगों का ये वाला टॉपिक नहीं हो पाया था। कौन सा टॉपिक? मैं तुम लोगों को बस जनरल एंट्री स्टार्ट ही कराने वाला था क्वेश्चन नंबर वन के साथ। इलस्ट्रेशन नंबर वन में वैसे मैं बहुत अच्छी उम्मीद मेरे से नहीं रखी हो तुम लोग, एक ही क्वेश्चन में जनरल एंट्री कराऊंगा कि जनरल एंट्री जनरल एग्जाम में आती नहीं है, बस तुम लोगों को लेजर बनवाना चाह रहा हूं तो उसके पहले मैं चाहता हूं जनरल एंट्री एक बार करवाई दूं, तो इसलिए करवा रहा हूं। वैसे तो लेजर डायरेक्ट बनवाता तो भी जनरल एंट्री तुम्हारे दिमाग में फिट हो जाती, पर देन ऑल्सो एक क्वेश्चन में कर ही लेंगे तो कोई बुराई तो लग नहीं रही मुझे, ठीक है। तो ये जो हम लोग क्वेश्चन कर लिए ना, इसका हम लोग टेबल तो बना ही चुके हैं यहाँ पर, ये देखो इसी की हम जनरल एंट्री करेंगे पास। ओके भैया चलो, in the books of in the books of lessee, ठीक है। तो लेसी की बुक में पहले हम एंट्री पास करेंगे, ठीक है।
In the books of lessee. ठीक है, तो बताओ फर्स्ट ईयर, मैं ऐसे ऐसे ही करते जा रहा हूँ ना, मैं डेट नहीं डाल रहा हूँ, <laughs> मैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर लिखते जाऊंगा। फर्स्ट ईयर पहले मुझे ये बताओ, टेबल देखते जाओ, टेबल ये देखो, टेबल देखते जाओ। पह, <laughs> पहले साल में एक्चुअल रॉयल्टी 75,000 की बनी, <laughs> जबकि मिनिमम रेंट 1,50,000 का है, तो इसलिए शॉर्ट वर्किंग हो गई 75,000 की। तो बताओ लेसी सबसे पहले क्या करता है, अमाउंट को ड्यू करता है, इसके लिए रॉयल्टी क्या है, एक्सपेंस है, तो ये करता है रॉयल्टी अकाउंट डेबिट। <laughs> कितने की रॉयल्टी बन पाई, 75,000 की रॉयल्टी बन पाई, but to landlord, to landlord जो कि लेसर भी होता है, इसको तो मेरे को 1,50,000 देना है मिनिमम रेंट। मिनिमम रेंट कितने का है, 1,50,000 का, तो ये जो 75,000 का जो <coughs> डेबिट साइड में कमी है वो काहे के लिए, वो है शॉर्ट वर्किंग्स। वो क्या है, शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट डेबिट, कितना, 75,000। तो ये हो गया मेरा बीइंग रॉयल्टी ड्यू। ठीक है, पहले साल में रॉयल्टी ड्यू हो गया। फिर उसके बाद इसका पैसा हम पे करेंगे लैंडलॉर्ड को, तो क्या एंट्री हो जाएगी, landlord account debit to bank account, कितना, पूरा 1,50,000। टीडीएस इस क्वेश्चन में नहीं है, इस क्वेश्चन में टीडीएस नहीं है। और फिर हम रॉयल्टी को ट्रांसफर कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, profit and loss account debit to royalty account, to royalty account 75,000, 75,000। लो जी लो, फर्स्ट ईयर का काम खत्म। ठीक है, अब आते हैं सेकेंड ईयर में। सेकेंड ईयर में क्या हुआ देखो, सेकेंड ईयर में एक्चुअल रॉयल्टी बनी 95 की, जबकि मिनिमम रेंट 1,50,000 का है, तो शॉर्ट वर्किंग हो गई इस साल भी 60,000 की। इस साल भी 60,000 की क्या हो गई, शॉर्ट वर्किंग हो गई। तो रॉयल्टी को फिर से ये डेबिट कर देगा, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट 90,000 से। बट मुझे तो लैंडलॉर्ड को कितना पे करना है, मुझे लैंडलॉर्ड को पे करना है 1,50,000। तो ये बचा हुआ बैलेंसिंग फिगर 60,000 अमाउंट कहां से आएगा, ये हो गई मेरी शॉर्ट वर्किंग। ये क्या हो गई, शॉर्ट वर्किंग अकाउंट डेबिट। ठीक है, अब ये, अब इस साल एक्सेस वर्किंग नहीं थी ना, तो शॉर्ट वर्किंग अभी रिकवर नहीं हो पाएगी। क्वेश्चन वही है, 2 साल तक शॉर्ट वर्किंग में रिकवर कर सकता हूं, पर अभी एक्सेस वर्किंग हुई नहीं है, तो रिकवरी कैसे होगी, जब तक एक्सेस वर्किंग नहीं होगी तब तक रिकवरी नहीं होगी। फिर उसके बाद लैंडलॉर्ड को पेमेंट होगी, landlord account debit to bank, 1.5 lakh पे हो जाएगा लैंडलॉर्ड को। ठीक है, फिर उसके बाद profit and loss account debit to royalty account, profit and loss account debit to royalty account, कितना हो जाएगा ये, 90,000। 90,000 की रॉयल्टी क्या हो गई, ट्रांसफर हो गई। ये देखो यहाँ भी पहले 60,000 की क्या हो गई थी, ट्रांसफर हो गई थी। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? हाँ भैया हाँ, मस्त क्लियर हो रही है। फिर अब आ जाओ थर्ड ईयर में। थर्ड ईयर में क्या हुआ, थर्ड ईयर में एक्चुअल रॉयल्टी बन गई 1,85,000 की, मिनिमम रेंट 1.5 लाख का था, तो यहाँ तो एक्सेस वर्किंग चल रही है। तो अभी देखो एक्सेस वर्किंग का भी जनरल एंट्री से तो कोई लेना देना ही नहीं। Royalty account debit to landlord account, इस बार ज्यादा कमा लिया तो one lakh eighty seven thousand five hundred royalty कमाया है, तो पूरा लैंडलॉर्ड को क्रेडिट कर देंगे। अब बात ये उठती है कि फिर से सुल्तान चांद ने बोला टी एस ग्रेवाल को कि भैया एक्सेस वर्किंग हो गई इस साल, तो शॉर्ट वर्किंग को रिकवर करवाना चाहते हैं, तो उन्होंने बोला ओके करवा सकते हो। तो अब इस साल ये जो एक्सेस वर्किंग हुई है तो मिनिमम रेंट को छोड़ के जितनी भी एक्सेस वर्किंग हुई है उससे मैं शॉर्ट वर्किंग को रिकवर करा सकता हूँ। तो कितनी हुई है, one lakh eighty seven minus डेढ़ लाख, माइनस डेढ़ लाख कर दो तो thirty seven thousand five hundred तक की क्या हो सकती है, शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो सकती है। अब ये जो पहले साल की शॉर्ट वर्किंग थी ये दूसरे और तीसरे साल तक रिकवर हो सकती थी, और ये जो दूसरे साल की शॉर्ट वर्किंग है ये तीसरे और चौथे साल तक रिकवर हो सकती है। ठीक है, तो अभी फर्स्ट ईयर की ही सेवेंटी फाइव थाउजेंड थी तो वही पूरी रिकवर नहीं हो पाएगी, सिर्फ thirty seven thousand five hundred ही एक्सेस वर्किंग है, तो अभी उतनी रिकवर हो पाएगी। तो क्या एंट्री होगी यहाँ पर, landlord account debit to short workings account, to short workings account thirty seven thousand five hundred, thirty seven thousand five hundred. सिर्फ एक्सेस वर्किंग thirty seven five hundred की थी वही रिकवर हो पाई। ये देखो यहाँ शॉर्ट वर्किंग क्या हुआ था, डेबिट, यहां पर वो रिकवर हुआ तो क्रेडिट हो गया, और लैंडलॉर्ड क्या हो गया, डेबिट। अब लैंडलॉर्ड को बचा कुचा पेमेंट हो जाएगा, तो one eighty seven five hundred में से thirty seven five hundred debit होके वो रिकवर करवा लिया शॉर्ट वर्किंग को, तो बचा कितना, डेढ़ लाख। तो landlord account debit to bank डेढ़ लाख की पेमेंट हो जाएगी। कमाया उसने one eighty seven five hundred था, पर शॉर्ट वर्किंग रिकवर होने के चक्कर में थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड चला गया, ठीक है, और बचा कुचा डेढ़ लाख की अब उसकी पेमेंट हो जाएगी। ठीक है, मिनिमम रेंट की पेमेंट तो होती है, जानते हो, मिनिमम रेंट से ऊपर एक्सेस वर्किंग कहलाता है, मिनिमम रेंट से ऊपर एक्सेस वर्किंग कहलाता है। और फिर finally profit and loss account debit to royalty, ये तो पूरा ही ट्रांसफर हो जाता है one lakh eighty seven five hundred, ये तो एक्चुअल अमाउंट से ही ट्रांसफर होता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, एक्चुअल अमाउंट से ही ट्रांसफर होता है। और अब एक बात बताओ, ये जो पहले साल की शॉर्ट वर्किंग थी ये दूसरे और तीसरे साल तक रिकवर हो सकती थी, तीसरे साल रिकवर हुई पर पूरी नहीं हो पाई, सिर्फ थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड ही रिकवर हो पाई, थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड रिकवर नहीं हो पाई, और मैक्सिमम दो साल तक आप रिकवर कर सकते थे। तो अब जो बचा कुछ है वो रिकवर नहीं हो पाएगा। पहले साल की बात कर रहा हूं ना, पहले साल का जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड का शॉर्ट वर्किंग था वो सिर्फ दो साल तक रिकवर हो सकता था, जिसमें से थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड हो गया रिकवर। अब जो बचा हुआ थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड है वो कभी रिकवर नहीं हो पाएगा, तो इसलिए उसको मेरे को पीएनएल अकाउंट में डालना पड़ेगा। Profit and loss account debit to short workings account, to short workings account thirty seven thousand five hundred अब कभी रिकवर नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये दूसरे साल में पांच एंट्री हो गई, <coughs> सॉरी तीसरे साल में पांच एंट्री हो गई। अब आ जाओ चौथे साल, फोर्थ ईयर। फोर्थ ईयर में क्या कारनामा हुआ देखो, फोर्थ ईयर में डेढ़ लाख कमाया, डेढ़ लाख की एक्चुअल रॉयल्टी और मिनिमम रेंट दोनों डेढ़ लाख, ठीक है, तो इस साल कुछ भी नहीं हुआ, ये तो नॉर्मल ईयर हो गया। Royalty account debit, royalty account debit to landlord account.
डेढ़ लाख डेढ़ lakh, landlord account debit to bank डेढ़ लाख डेढ़ lakh, PNL account debit to royalty account, PNL account debit to royalty account डेढ़ लाख डेढ़ लाख। अब मेरी बात को समझो, <coughs> जो मेरी दूसरे साल का शॉर्ट वर्किंग था कितना था, साठ हजार रुपए था, वो दूसरे साल का शॉर्ट वर्किंग तीसरे और चौथे साल तक रिकवर हो सकता था, है ना, तीसरे साल और चौथे साल तक रिकवर हो सकता था। तीसरे साल तो नहीं हो पाया रिकवर क्योंकि पहले साल की शॉर्ट वर्किंग ही खा गई जितना एक्सेस था। चौथे साल भी रिकवर नहीं हो पाया क्योंकि चौथे साल एक्सेस वर्किंग हुई नहीं, चौथे साल मिनिमम रेंट और एक्चुअल रॉयल्टी बराबर था, कोई भी एक्सेस वर्किंग हुआ ही नहीं। तो अब इस साल ये भी इसका आखिरी साल था, इस साल वो मेहनत करके या तो रिकवर करवा ले और या तो फिर भूल जाए शॉर्ट वर्किंग को। तो अब उसको भूलना ही पड़ेगा क्योंकि अब इसके बाद ये रिकवर नहीं हो सकती, दो साल बीत गए। PNL account debit to short working, दूसरे साल की शॉर्ट वर्किंग क्या हो गई, पूरी लैप्स हो गई, रिकवर नहीं हो पाई एक भी रुपए, पूरा साठ हजार लैप्स हो गया। ठीक है, ये देखो हम लोग टेबल में भी वैसे लिखे हुए हैं, ये देखो पूरा थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक बार लैप्स हो चुका है, एक बार सिक्सटी थाउजेंड लैप्स हो चुका है। ठीक है, फिर आया तुम्हारा नेक्स्ट ईयर थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड कमाया, डेढ़ लाख की होता है मिनिमम रेंट, तो ये एक्सेस वर्किंग वाला साल है, पर अब कोई फायदा नहीं है क्योंकि अब मेरे पास तो, अब मेरे पास कोई शॉर्ट वर्किंग है ही नहीं आ, वो कराने के लिए, रिकवर कराने के लिए, तो अब तो कोई फायदा भी नहीं है। अब क्या, अब पछताए तो क्या, जब चिड़िया छुप गई खेत। <laughs> जब पूरा लैप्स हो गया उसके बाद ही लोग एक्स्ट्रा कमाना चालू किए। Royalty account debit to landlord, to landlord three lakh seventy five thousand, three lakh seventy five thousand. फिर landlord account debit to bank three lakh seventy five thousand, three lakh seventy five thousand. PNL account debit to royalty three lakh seventy five thousand, three lakh seventy five thousand. ठीक है, तो ये तो मेरा नॉर्मल ईयर था, ऐसे कोई इसमें ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं थी। और सिक्स्थ ईयर भी नॉर्मल ईयर ही है क्योंकि कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं चल रही है, तो कुछ लैप्स वैप्स नहीं होगा। देख रहे हो नॉर्मल ईयर है ये पूरा। एक लाख बारह कमा लिया, नब्बे कमाना था। ठीक है, इसमें भी कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं है। रॉयल्टी अकाउंट डेबिट एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ टू लैंडलॉर्ड एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, landlord account debit to bank एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। फिर PNL account debit to royalty एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। लो जी लो, खत्म, पूरे छः साल की एंट्रियां हो गई। ठीक है, तो ये कुछ इस प्रकार से जर्नल एंट्री तुम लोग को अगर एग्जाम में आई तो करनी होगी, वैसे तो जर्नल एंट्री आती नहीं है, लेजर अकाउंट ही आता है। ठीक है। <coughs> चलो in the books of lessee ये हो गई हमारी जर्नल एंट्री। अब in the books of lessor कर दो, in the books of lessor, in the books of lessor. चलो लेसर की बुक में अब बनाएंगे हम accounts, journal entry basically lessor की बुक में। एक मिनट रुको यार, चलो जी देखो in the books of lessor, पानी पीना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो दिमाग भी काम नहीं करता, मुंह तो काम करता ही नहीं है। हम्म, चलो फर्स्ट ईयर की बात करते हैं। फर्स्ट ईयर की बातें, बड़ी बड़ी बातें, बड़ा पाव खाते हैं। तो बताओ लेसर के लिए रॉयल्टी क्या है, इनकम है, तो टू रॉयल्टी अकाउंट, डेढ़ लाख रुपए उसको चाहिए, मतलब चाहिए, मतलब मंजे, मतलब कुछ भी करके मेरे को चाहिए है, ठीक है। तो डेढ़ लाख रुपए उसको चाहिए है, पर डेढ़ लाख की रॉयल्टी की इनकम तो नहीं है फर्स्ट ईयर में। फर्स्ट ईयर में तो रॉयल्टी की इनकम कितनी है, ओनली सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो अब ये कहां से रिकवर करेगा, ये बोलेगा लेसी को, ये बोलेगा लेसी को मुझे कहीं से भी डेढ़ लाख रुपए ला के दे, मेरी रॉयल्टी की इनकम डेढ़ लाख नहीं तो क्या हुआ, मुझे एक रॉयल्टी की इनकम मिनिमम रेंट है डेढ़ लाख रुपए चाहिए, मतलब चाहिए। तो हम बोलेंगे ठीक है, तो शॉर्ट वर्किंग हो गई, क्या हो गई, शॉर्ट वर्किंग। बस फर्क इतना, ये लिखेगा अलाउेबल अकाउंट सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अच्छा एक चीज ध्यान में रखना, जब तक रिकपमेंट पीरियड खत्म नहीं हो जाता, जब तक रिकपमेंट पीरियड खत्म नहीं हो जाता तब तक लेसर के लिए जो शॉर्ट वर्किंग होती है ना, शॉर्ट वर्किंग होती है वो लायबिलिटी की तरह है। पूछो क्यों, क्योंकि कभी भी, क्योंकि कभी भी अचानक से लेसी जो है वो ज्यादा एक्सेस वर्किंग करके इस शॉर्ट वर्किंग को रिकवर करवा सकता है, जब तक रिकपमेंट पीरियड चल रहा है तब तक। और वही जब तक रिकपमेंट पीरियड चल रहा है तब तक लेसी के लिए जो शॉर्ट वर्किंग है वो एसेट की तरह है। क्यों, क्योंकि वो कभी भी अपने इस लॉस को रिकवर करवा सकता है, कभी भी वो एक्सेस वर्किंग करेगा और जिस साल वो एक्सेस वर्किंग करेगा उस साल अपने इस लॉस को रिकवर करा लेगा during the recoupment period. Recoupment period के बाद तो तुम प्रॉफिट बुक कर लेते हो वैसे भी और लॉस बुक कर लेते हो एज the case में भी, ठीक है। फिर इसको पैसा मिलेगा bank account debit to lessee, इसका टारगेट है मुझे डेढ़ लाख रुपए चाहिए, मतलब चाहिए, तो ये मिल गया इसको। और फिर royalty account debit to PNL account, सिर्फ अभी सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही बुक क्यों हो रही है, क्योंकि अभी रिकपमेंट पीरियड चल रहा है, तो शॉर्ट वर्किंग को अभी मैं प्रॉफिट की तरह ट्रीट नहीं कर सकता, क्योंकि अभी कच-, कभी भी अचानक से लेसी आएगा बोलेगा एक्सेस, एक्सेस वर्किंग किया हूं, शॉर्ट, शॉर्ट वर्किंग को रिकवर कर लेगा। सेकेंड ईयर फिर से लेसी का अकाउंट डेबिट करेगा वो डेढ़ लाख से, टू शॉर्ट वर्किंग हुई है इस साल भी, allowable account to royalty account. Royalty इसने कमाई है नब्बे हजार की, तो शॉर्ट वर्किंग हो गई है साठ हजार रुपए की। फिर इसको पैसा मिलेगा और फिर ये रॉयल्टी को ट्रांसफर कर देगा, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट सिर्फ नब्बे हजार का इनकम बुक हो जाएगा। ठीक है, सिर्फ नब्बे हजार का इनकम बुक हो जाएगा। ये हो गया second year. Third year, third year में, थर्ड ईयर में ज्यादा कमा लिया है तो lessee account debit to royalty account one lakh eighty seven thousand five hundred, one lakh eighty seven thousand five hundred. अब पहले साल की जो शॉर्ट वर्किंग थी, ये जो पहले साल की शॉर्ट वर्किंग थी वो इधर से रिकवर होगी, तो पूरा सेवेंटी फाइव थाउजेंड तो नहीं हो पाएगा, सिर्फ थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की एक्सेस वर्किंग है तो सिर्फ उतना ही रिकवर हो पाएगा। तो यहां लिख लेते हैं हम <coughs> short workings allowable account debit, ऊपर क्रेडिट हुआ था, अब यहां पर वो कैंसिल हो रहा है तो डेबिट होगा, टू लेसी अकाउंट थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का शॉर्ट वर्किंग उसने कर लिया रिकवर जो पहले साल हुआ था। फिर उसके बाद पैसा मिलेगा bank account debit to lessee account, डेढ़ लाख ही मिलेगा क्योंकि थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड रिकवर हो गया है। फिर पी एन, फिर उसके बाद royalty account debit to P N L account one lakh eighty seven thousand five hundred. Royalty का अमाउंट तो सेम ही है, रॉयल्टी जो है वो सबसे इजी काम, ये देखो ट्रांसफर हो गई पी एन एल में। अब <clears throat> पहले साल जो शॉर्ट वर्किंग हुई थी वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड की थी, जो कि दो साल सेकेंड ईयर <coughs> और <coughs> थर्ड ईयर तक रिकवर हो सकती थी, जिसमें से सिर्फ थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड ही थर्ड ईयर तक रिकवर हो पाया। तो अब बचा कुचा रिकवर नहीं हो पाएगा, तो उसके लिए अब मैं प्रॉफिट बुक कर सकता हूं। तो short working allowable account debit to PNL account thirty seven five hundred का मैं प्रॉफिट बुक कर लिया, ठीक है, क्योंकि ये अब रिकवर नहीं हो सकता, ये पहले साल का शॉर्ट वर्किंग था, दो साल निकल गया, थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड रिकवर हो गया, पर बचा कुछ अब रिकवर नहीं हो पाएगा, तो ये अब मैं डंके की चोट पे बोल सकता हूँ मेरा प्रॉफिट है। ठीक है, फोर्थ ईयर में आ जाओ, डेढ़ लाख हुआ है इस साल रॉयल्टी का इनकम, कोई शॉर्ट वर्किंग एक्सेस वर्किंग नहीं हो पाई, डेढ़ लाख पीएनएल में ट्रांसफर हो गया। अब समझो जो दूसरे साल शॉर्ट वर्किंग हुई थी साठ हजार की, वो तीसरे साल और चौथे साल में रिकवर करवाई जा सकती थी, जो कि नहीं हो पाया क्योंकि एक्सेस वर्किंग ही नहीं हुआ। थर्ड ईयर में हुआ था एक्सेस वर्किंग, पर वो तो पहले साल की शॉर्ट वर्किंग को रिकवर नहीं कर पाया, तो दूसरे साल की खाक कर पाएगा। और चौथे साल तो हुआ ही नहीं एक्सेस वर्किंग, तो रिकवरी हो ही नहीं पाई। तो अब दो साल बीत गया, रिकवरी नहीं हो पाई, तो अब कुछ नहीं कर सकते, कैंसिल करना पड़ेगा। तो मैं प्रॉफिट बुक कर लूंगा, short working allowable account debit To PNL account साठ हजार रुपए रिकवर वो नहीं कर पाया शॉर्ट वर्किंग का, तो मैं इसका प्रॉफिट बुक कर लिया। वैसे ही तुम इसका उल्टा देखोगे तो ये देखो PNL account debit to short working, इसने डेबिट किया था पीएनएल में, क्यों? क्योंकि इसका लॉस हो गया था, और इसने क्रेडिट किया क्योंकि इसका क्या हो गया, ये प्रॉफिट हो गया। इसलिए साइड बाय साइड लिखवा रहा हूं ताकि तुम कंपैरिजन बैठा सको कि बस कुछ नहीं, हम उल्टी उल्टी करते हैं, उल्टा मतलब उल्टी नहीं करते हैं, उल्टा कर देते हैं एंट्री को, ठीक है, उल्टी बोल दिया है सच्ची में। चलिए चलो fourth year, fifth year, sorry fifth year, lessee account debit, लो ये तो नॉर्मल ईयर हो गया। सिक्स्थ ईयर में ये देखो इस साल भी इसके पास तीन ही एंट्री हुई होगी बस, ये देखो, और उसकी उल्टी एंट्री यहाँ हो गई। और सिक्स्थ ईयर में भी lessee account debit to royalty, लो जी लो, हो गया, हो गया खत्म। अब तुम लोग भी साइड बाय साइड ऐसे एंट्री लिख सकते हो तो तुम लोगों को ज्यादा क्लियर अंडरस्टैंडिंग होगी। जर्नल एंट्री में सिर्फ एक ही क्वेश्चन कराऊंगा, बार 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 सेम चीज है। लेजर अकाउंट्स हम लोग जरूर बनाएंगे क्योंकि एग्जाम में लेजर अकाउंट्स ही आते हैं। एक तो वो स्टेटमेंट बनाना पड़ता है शोइंग कैलकुलेशन ऑफ रॉयल्टी, और दूसरा ये, तो इसको आप नोट कर लो। चलो हो गया होगा, ठीक है, हाँ भैया हाँ हमने कर लिया, ठीक है। अब इसके लेजर अकाउंट्स भी है, लेजर अकाउंट्स हम बनाएंगे। पहले बहुत समय हो गया, बहुत दिन बीत गए, हमने कोई क्वेश्चन नहीं किया, तो अब मेरी इच्छा है कि हम एक क्वेश्चन जरूर कर लें, के बाद हम आगे बढ़ेंगे। <clears throat> देखो एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन देखो, इजी क्वेश्चन। बोल रहा है एक अप्रैल दो हज़ार दस को रुक्मणी लिमिटेड लीज कर रही है coal mine at a minimum rent of thirty six thousand for the first year, sixty thousand for second year and एक लाख बीस हजार per annum after that year. ठीक है, मतलब पहले साल मिनिमम रेंट साठ हजार रहेगा, सॉरी पहले साल थर्टी सिक्स थाउजेंड रहेगा, दूसरे साल साठ हजार रहेगा, और तीसरे, तीसरे साल और उसके बाद से एक लाख बीस हजार हो जाएगा। ठीक है, तीन रुपए पर टन की रॉयल्टी है, रिकोप शॉर्ट वर्किंग दो साल में कर सकते हो आप। ठीक है, और फिर उसके बाद output for the first year is as follows. First second third fourth, ये चार साल के आउटपुट दिए हुए हैं टन्स में। You are required to prepare royalty account showing your working, working account and landlord account in the books of the Rukmani limited. ठीक है, तो हम रॉयल्टी अकाउंट बनाएंगे और लैंडलॉर्ड का अकाउंट बनाएंगे और स्टेटमेंट बनाएंगे शोइंग कैलकुलेशन ऑफ रॉयल्टी। चलो बनाओ स्टेटमेंट शोइंग, ठीक है, okay, statement showing calculation of royalty कैसे बनाते हैं बताओ भैया। ईयर लिख लो, ओके भैया, आउटपुट लिख लो, ओके, फिर एक्चुअल रॉयल्टी लिख लो, फिर मिनिमम रेंट, फिर रॉयल्टी पेबल, फिर शॉर्ट वर्किंग्स, फिर रिकपमेंट, रिकपमेंट होगा, ठीक है, फिर उसके बाद royalty lapsed, short working lapsed, फिर एक्चुअल रॉयल्टी पेबल। लो लो जी लो, ये हम बना लिए फॉर्मेट। चलो लाइनें वाइनें खींच लो अच्छे से, साफ सुथरा काम होना चाहिए। काम जितना साफ सुथरा मार्क्स उतने ज्यादा, ठीक है। नीटनेस भी होनी चाहिए, एक्यूरेसी भी होनी चाहिए, स्पीड भी होनी चाहिए, बहुत सारी चीजें चाहिए। प्रोफेशनल एग्जाम है, मजाक तो चल नहीं रहा है, है ना। हाँ भैया हम समझ गए आपकी बात। चलो ईयर लिख लो, ईयर वन टू थ्री फोर, चार साल का समय है, ईयर वन टू थ्री फोर। चलो एक काम और करते हैं, वन टू थ्री फोर। अब इतना बड़ा फॉर्मेट बना ही लिया हूं तो एक एक लाइन छोड़ के लिखता हूं, तुम लोग छोटा ही बनाना फॉर्मेट। आउटपुट देखो छह हजार, सत्रह हजार दो सौ, सत्रह हजार दो सौ, फोर्टी फोर थाउजेंड और वन लाख और वन लाख। एक्चुअल रॉयल्टी कैसे निकलेगी, तीन रुपए पर टन मिलता है, तीन रुपए से मल्टीप्लाई करते जाओ एक्चुअल रॉयल्टी निकल जाएगी। सिक्स थ्री द एटीन, अठारह हजार, थ्री इंटू सत्रह हजार दो सौ, तो हो जाएगा fifty one thousand six hundred, forty four thousand is equal to one lakh thirty two thousand, one lakh is equal to ये हो गया थ्री लाख। मिनिमम रेंट पहले साल थर्टी सिक्स थाउजेंड था, दूसरे साल सिक्सटी थाउजेंड है, तीसरे साल से फिर एक लाख बीस हजार है, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार। तो रॉयल्टी पेबल हायर ऑफ आती है तो थर्टी सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड, ये हो जाएगा one lakh thirty two thousand और ये हो जाएगा थ्री लाख।
ठीक है, तो शॉर्ट वर्किंग्स कितनी हो गई, अट्ठारह माइनस थर्टी सिक्स, एटीन थाउजेंड की शॉर्ट वर्किंग हो गई। यहाँ कितना हो गया, fifty one thousand six hundred minus sixty thousand, आठ हज़ार चार सौ की शॉर्ट वर्किंग हो गई। यहाँ यहाँ कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं हुई। रिकपमेंट दो साल तक कर सकते हैं, तो ये वाले अमाउंट को मैं एक और ये दो, दो साल तक रिकूप कर सकता हूँ, और ये वाले अमाउंट को एक और ये दो, ये इसका पहला साल और ये उसका दूसरा साल, ये इसका पहला साल और ये इसका दूसरा साल, ये रिकपमेंट के साल है। अब देखो यहाँ पर जो एक्सेस वर्किंग हुई है वो बारह हजार की हुई है। बारह हजार की एक्सेस वर्किंग सिर्फ बारह हजार को रिकवर करा पा रही है, क्योंकि पहले ही साल अट्ठारह हजार था, तो ये सिर्फ पहले ही साल के सिर्फ बारह हजार को रिकवर करा पा रही है, मतलब छह हजार लैप्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ इसका साथ सिर्फ यहीं तक था, पहला साल जो था वो ये था जहां पर कुछ हो ही नहीं पाया, और दूसरा साल यहां पर था जिसमें सिर्फ बारह हजार की एक्सेस वर्किंग हुई, तो ये सिर्फ बारह हजार रिकवर करा पड़ा है, यानी कि अट्ठारह हजार का जो बचा कुछ छह हजार था वो क्या हो गया, लैप्स हो गया। ठीक है, वैसे ये आठ हजार चार सौ है और ये तो बहुत ज्यादा हुई है एक्सेस वर्किंग, तो ये पूरा ही रिकवर करा लेगा। ठीक है, तो लैप्स कुछ भी नहीं होगा। तो actual royalty payable, royalty payable में माइनस कर दो रिकपमेंट, तो ये आ जाएगा। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा मेरा थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये हो जाएगा sixty thousand, one lakh thirty two minus बारह, एक लाख बीस हज़ार, तीन लाख माइनस आठ हज़ार चार सौ, two lakh ninety one thousand six hundred. लो जी लो, बन गया। Statement showing calculation of royalty हो गया। इसको नोट कर लो फटाक से। ये हो गया। अब हमको बनाना है रॉयल्टी का अकाउंट। क्वेश्चन ने बोला है रॉयल्टी का अकाउंट बना के बताओ। डेट कॉलम भी होता है इसमें, ठीक है, साल दिखाने के लिए। देखो तो सबसे पहले मुझे ये बताओ क्या एंट्री होती है लेसी की बुक में, in the books of lessee बनाना है, किसके बुक में बनाना है, prepare royalty in the books of Rukmani limited, leased a coal mine. तो रुकमनी लिमिटेड लेसी की बुक में बनाना है, लेसी है ये, ठीक है, लेसी की बुक में बनाना है। तो लेसी अपने बुक में रॉयल्टी को क्या करता है, डेबिट करता है। Royalty account debit to lessor account, to lessor account, ठीक है। तो ये अगर लेसर कितना एक्चुअल रॉयल्टी बना, तुमको पता है ना रॉयल्टी में एक्चुअल रॉयल्टी आती है अट्ठारह हजार, अट्ठारह हजार की बनी एक्चुअल रॉयल्टी, और ये ट्रांसफर हो जाती है by PNL, profit and loss account में ट्रांसफर हो जाती है अट्ठारह हजार, ठीक है। <clears throat> ये हो गया पहला साल close, first year. Second year में भी to lessor account, to lessor account कितना बना एक्चुअल रॉयल्टी 51,600। रॉयल्टी अकाउंट में तो एक्चुअल रॉयल्टी जाती है ना जितनी बनी होती है, फिर वो पीएनएल में ट्रांसफर हो जाती है। ये हो गया दूसरा साल क्लोज। तीसरे साल टू लेसर अकाउंट 1,32,000 की बनी, बाय पीएनएल ट्रांसफर हो गई। और चौथे साल टू लेसर अकाउंट 3 लाख की बनी, बाय पीएनएल 3 लाख की ट्रांसफर हो गई, ठीक है। तो ये यही तो रहता है बस। रॉयल्टी अकाउंट में क्या रहता है, रॉयल्टी की जनरल एंट्री हम पास किए ना, रॉयल्टी को डेबिट कर रहे थे, फिर पीएनएल टू रॉयल्टी करके ट्रांसफर कर दे रहे थे। तो बस रॉयल्टी का पूरा 4 साल का यही कारनामा रहेगा, first year, second year, third year, fourth year. <coughs> बस ये हो गई रॉयल्टी अकाउंट। अब बनाते हैं लैंडलॉर्ड अकाउंट, मेन गेम इसी में रहेगा। अब देखो लैंडलॉर्ड अकाउंट में, लैंडलॉर्ड का अकाउंट क्या होता है बताओ। लैंडलॉर्ड का अकाउंट भैया होता है क्रेडिट, किस अमाउंट से, रॉयल्टी के अमाउंट से और शॉर्ट वर्किंग के अमाउंट से। किसके अमाउंट से, शॉर्ट वर्किंग के अमाउंट से। तो रॉयल्टी का अमाउंट कितना था, 18,000। शॉर्ट वर्किंग कितने की हुई, 18,000 की। तो पहले साल एंट्री क्या हुई होगी, royalty account debit, short working account debit to landlord account, और फिर इसको पेमेंट हो जाती है to bank 36,000, at least minimum rent तो मिलता ही है, जो कि पहले साल 36,000 ही था, ठीक है। फिर दूसरे साल फिर से by royalty by short working, अगले साल भी शॉर्ट वर्किंग हुई है, कितने की शॉर्ट वर्किंग हुई ये देखो, 51,600 का एक्चुअल रॉयल्टी आया, 8,400 की शॉर्ट वर्किंग हुई, 8,400 की क्या हुई शॉर्ट वर्किंग, फिर पेमेंट हो गई टू बैंक 60,000। क्या एंट्री हुई होगी, royalty account debit, short working account debit to landlord account, फिर landlord account debit to bank account, फिर आया होगा बाय रॉयल्टी, 1,32,000 की रॉयल्टी आई, लेकिन इस बार landlord account debit to short working हो गई, शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो गया, कितने का शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो गया, 12,000 का, और उसके बाद इसको पेमेंट हो गई टू बैंक कितने की, 1,20,000 की। जो एक्सेस वर्किंग थी 12,000 की वो रिकवर हो गई पहले साल की शॉर्ट वर्किंग से, ठीक है। और फिर लास्ट ईयर भी बाय रॉयल्टी 3 लाख की रॉयल्टी आई, जिसमें से पहले शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई दूसरे साल वाली, कितने की, 8,400 की, और फिर पेमेंट हो गई टू बैंक कितने की, 2,91,600, 2,91,600 की क्या हो गई, पेमेंट हो गई। इतना आसान लेजर अकाउंट, देखो simple ledger account, first year, second year, third year, fourth year. लो देखो कितना simple ledger account. Ledger account journal entry से, जर्नल एंट्री भी इजी है। ये देखो यहाँ पर अमाउंट तो हम निकाल के ही रखे हुए थे, कितना कितना पेमेंट हो रहा है हर साल, ठीक है। तो ये लैंडलॉर्ड का अकाउंट बन गया। क्वेश्चन इजी था। इस पे तुमको ज्यादा रॉयल्टी अकाउंट में से वैरायटी देखने को मिलेगी। एग्जाम में भी क्वेश्चन सेम आते हैं, जो बुक के अंदर क्वेश्चन है ना वही क्वेश्चन में अमाउंट चेंज करके एग्जाम में आ जाते हैं सेम, ठीक है। तो बुक के क्वेश्चन तुमको बार बार 2 3 4 बार कर लेने हैं बस, उसके बाद तुम्हारा काम बन जाएगा। इसके ऊपर एक्स्ट्रा क्वेश्चन देने की जरूरत नहीं। फिर देन ऑल्सो स्कैनर में तुमको सेम ही क्वेश्चन दिखेंगे विद चेंज अमाउंट। स्कैनर में तुमको सेम टू सेम क्वेश्चन दिखेंगे, अमाउंट्स बस चेंज होंगे, ठीक है। तो ये हो गई बात, <laughs> इसको नोट कर लो। अब हम लेजर्स ही बनाएंगे ना हर क्वेश्चन में। चलो बेटे हो गया, हाँ भैया हो गया। चलो ये वाला क्वेश्चन तो हमारा हो गया। अब आ जाओ इलस्ट्रेशन नंबर 2 पे। अच्छा इलस्ट्रेशन नंबर 1 के जो अकाउंट्स है वो तुम लोग बना लेना। ये देखो ऐसे दिया हुआ है यहाँ पर रॉयल्टी, लैंडलॉर्ड और शॉर्ट वर्किंग्स का अकाउंट दिया हुआ है, तुम लोग बना लेना। हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 का बनाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 का हम अब बनाएंगे। देखो क्या बोल रहा है, A limited obtain from B S limited a lease of some coal bearing land, the term being a royalty of 15 per ton of coal raised subject to a minimum rent of 75,000 per annum with the right of recoupment of short working over the first 4 years of the lease. Okay, 4 साल तक रिकपमेंट हो सकती है। From the following details show short working account, royalty account and BS account in the books of A limited. ठीक है, तो हमको लेसी की बुक में अकाउंट बनाना है, ठीक है। पहले हम क्या बनाएंगे, statement showing calculation of royalty, ठीक है। हम सबसे पहले स्टेटमेंट बनाएंगे जो रॉयल्टी की कैलकुलेशन को शो करेगा। चलो देखो, तो सबसे पहले हमको क्या चाहिए है, हमको चाहिए है ईयर, फिर हमको चाहिए आउटपुट, फिर हमको चाहिए एक्चुअल रॉयल्टी, फिर हमको चाहिए मिनिमम रेंट, फिर हमको चाहिए रॉयल्टी पेबल, रॉयल्टी पेबल, ठीक है, कितनी रॉयल्टी पे होगी। फिर उसके बाद हम लिखते हैं शॉर्ट वर्किंग, फिर रिकपमेंट, फिर शॉर्ट वर्किंग लेप्स्ड, लैप्स, फिर एक्चुअल रॉयल्टी पेबल।
देखो चलो, तो तुमको यहाँ पर ईयर में दिया हुआ है, सेल्स दी हुई है और क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, तुमको प्रोडक्शन नहीं दिया है। प्रोडक्शन बेसिकली एक्सट्रैक्शन, कितना आउटपुट हमने बाहर निकाला वो नहीं दिया है। तो इसको निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको देखो तुमको पता है what is the formula for sales. Sales की यूनिट कैसे निकलती है, सेल्स की यूनिट निकलती है opening stock plus purchases minus closing stock करके सेल्स की यूनिट निकलती है। परचेजेस मतलब सिंपल शब्दों में प्रोडक्शन भी बोल सकते हो, एक्सट्रैक्शन भी बोल सकते हो, आउटपुट भी बोल सकते हो, जो मेरे पास नहीं है। मेरे पास सेल्स दिया हुआ है, मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक दिया है, ओपनिंग स्टॉक में निकाल सकता हूँ। पूछो कैसे भाई, जो पहले साल का क्लोजिंग स्टॉक होगा वही तो अगले साल का ओपनिंग स्टॉक होगा, है ना। जो पहले साल का क्लोजिंग स्टॉक होगा अगले साल का ओपनिंग स्टॉक होगा। तो क्या मैं production is equal to sales minus opening stock plus closing stock ऐसा करके निकाल सकता हूँ? हाँ, मैं ऐसे करके निकाल सकता हूँ। तो एक्चुअल में जो प्रोडक्शन हुई होगी, सेल्स ले लो हर साल की, ओपनिंग स्टॉक ले लो और क्लोजिंग स्टॉक ले लो, इससे मेरे को प्रोडक्शन और बेसिकली आउटपुट मिल जाएगा। ठीक है, तो देखो सेल्स दिए दो, तीन हज़ार पाँच सौ, चार हज़ार आठ सौ, पाँच हज़ार छः सौ और आठ हज़ार। क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है तीन, तीन चार छः पाँच आठ, तीन चार छः, तीन चार छः पाँच आठ। ठीक है, ये हो गया क्लोजिंग स्टॉक। अब ओपनिंग स्टॉक, इस साल का क्लोजिंग स्टॉक अगले साल का ओपनिंग स्टॉक, इस साल का क्लोजिंग स्टॉक अगले साल का ओपनिंग स्टॉक, हो जाएगा तीन सौ, चार सौ, छः सौ और पाँच सौ। ये आठ सौ अगले साल का होगा तो अगले साल का डेटा दिया नहीं और पहले साल का ओपनिंग स्टॉक नील ले लो। तब मेरे को प्रोडक्शन मिल जाएगा। कैसे मिलेगा? सेल्स में माइनस करना ओपनिंग स्टॉक, प्लस करना है क्लोजिंग स्टॉक, तो मिल जाएगा प्रोडक्शन। ये देखो यहाँ पर जो फॉर्मूला बनाया उसी से बनाया। ठीक है, तो ये अब मैं निकाल लेता हूँ। तो ये हो जाएगा दो हज़ार तीन सौ पहले साल का, दूसरे साल का हो जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड, पाँच हज़ार, ये हो जाएगा छः सौ माइनस तो पाँच हज़ार पाँच सौ जाएगा आठ हज़ार तीन सौ। तो ये मेरे को मिल गई एक्चुअल में प्रोडक्शन, एक्चुअल में एक्सट्रैक्शन जो कोल की हुई है इस साल। इस साल कोल की एक्सट्रैक्शन कितनी हुई है? दो हज़ार तीन सौ, तीन हज़ार छः सौ, यहाँ लिख दो दो हज़ार तीन सौ, तीन हज़ार छः सौ, ठीक है, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ और फिर आठ हज़ार तीन सौ, आठ हज़ार तीन सौ। This is my output. Year मेरा हो जाएगा दो हज़ार नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह।
फिर उसके बाद पंद्रह रुपए पर टन के हिसाब से एक्चुअल रॉयल्टी निकालना पसंद करूंगा मैं। Minimum rent seventy five thousand per annum है, तो रॉयल्टी पेबल हायर ऑफ आ जाएगी, हायर ऑफ ले लो। चलो शॉर्ट वर्किंग्स कितनी आ रही, पहले साल आ रही thirty four thousand five hundred minus seventy five thousand, चालीस हज़ार पाँच सौ की शॉर्ट वर्किंग पहले साल आ रही है, fifty four thousand minus seventy five thousand, इक्कीस हज़ार आ रही दूसरे साल की शॉर्ट वर्किंग, ये डैश, फिर सब एक्सेस वर्किंग है, ठीक है। फिर अब रिकपमेंट कितने साल तक हो सकता है, चार साल तक हो सकता है। First four year of the lease, first four year of the lease तक क्या हो सकता है, रिकपमेंट अलाउड है, with with the right of recoupment of the short working over the first four year, मतलब शुरू के चार साल तक, शुरू के चार साल तक क्या हो सकता है, रिकपमेंट हो सकता है। चलो सॉरी फॉर द इंटरप्शन, कहाँ थे हम लोग, हम्म, हाँ रिकपमेंट हमको करना है, तो हम पढ़ रहे थे रिकपमेंट के बारे में कि with a right of recoupment of the short working over the first four years of the lease. अच्छा इसमें कुछ और ही गेम है क्वेश्चन में, बोल रहा है कि जो, जो तुम्हारा लेसर है उसने तुमको सिर्फ शुरू के चार साल तक ही रिकपमेंट का राइट दिया हुआ है, मतलब शुरू के चार साल तक अगर कोई शॉर्ट वर्किंग हो रही होगी तभी रिकपमेंट कर सकते हो, चार साल के बाद नहीं कर सकते। हो सकता है कोई ऐसा टर्म्स एंड कंडीशन बनाओ कि भाई चल मान लेते हैं शुरू के सालों में शॉर्ट वर्किंग होगी तो रिकपमेंट कर लेना, पर बाद के सालों में शॉर्ट वर्किंग नहीं होनी चाहिए और हो भी रही है तो रिकपमेंट का राइट नहीं दूंगा। तो शुरू के चार साल तक दे सकते हैं, मतलब एक दो तीन चार, ये चार साल तक जितना रिकूप करा सकते हो उतना रिकूप करा लो, ठीक है। तो अब देखो यहां पर तो एक्सेस वर्किंग हुई नहीं, ये देखो एक्सेस वर्किंग हुई नहीं, यहां पर हुई एक्सेस वर्किंग कितने की, seventy five thousand minus eighty two thousand five hundred, सात हजार पांच सौ की। तो यहां पर रिकपमेंट हो जाएगी सात हजार पांच सौ की, और उसके बाद एक भी रुपए की रिकपमेंट नहीं हो पाएगी, तो पूरा लैप्स हो जाएगा। कितना, चालीस हजार पांच सौ प्लस इक्कीस हजार, तो भाई sixty one thousand five hundred में से सात हजार पांच सौ का हो चुका है, तो फिफ्टी फोर थाउजेंड पूरा लैप्स हो गया, फिफ्टी फोर थाउजेंड पूरा लैप्स, क्योंकि वो बोल रहा है, ऐसा नहीं बोल रहा है कि जिस साल शॉर्ट वर्किंग हुआ उसके चार साल तक, वो बोल रहा है बस इस टर्म, इस कॉन्ट्रैक्ट के शुरू के चार साल तक रिकपमेंट हो सकता है। तो अब एक्चुअल रॉयल्टी निकाल लो, रॉयल्टी पेबल में माइनस कर दो रिकपमेंट, तो एक्चुअल आ जाएगी, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड।
ये भी सेवेंटी फाइव, ये भी सेवेंटी फाइव, ये भी सेवेंटी फाइव, ये हो जाएगा one lakh twenty four thousand five hundred, one lakh twenty four thousand five hundred. तो ये बन गया मेरा statement showing calculation of royalty, ठीक है। इस क्वेश्चन में स्पेशल पॉइंट क्या था, ये आउटपुट। ये आउटपुट निकालने के लिए मेरे को थोड़ा सा यहाँ पर गेम खेलना पड़ा। इसको तुम लोग टेबुलर फॉर्म में लोगे ना, टेबुलर फॉर्म में इसको लोगे, ठीक है। ये देखो, ये फॉर्मूले से ये बना। कितनी यूनिट सेल हुई रहती है, opening stock plus purchases minus closing stock. ये परचेजेस की जगह प्रोडक्शन या एक्सट्रैक्शन ले लो, ठीक है। तो प्रोडक्शन या एक्सट्रैक्शन का फॉर्मूला क्या बनेगा, sales minus opening stock plus closing stock. इस साल का क्लोजिंग स्टॉक अगले साल का ओपनिंग स्टॉक बनते गया, ठीक है। तो ये वाला तो नेक्स्ट ईयर था ही नहीं, तो कहीं आएगा नहीं, और पहले साल का भी कुछ नहीं था तो वो तो ब्लैंक लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्वेश्चन ने मेरे को क्या बोला है, क्वेश्चन ने बोला है कि शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनाओ, रॉयल्टी अकाउंट बनाओ और बीएस लिमिटेड अकाउंट बनाओ। तो सबसे पहले बीएस लिमिटेड अकाउंट ही बनाते हैं। बीएस लिमिटेड मेरा कौन है, लेसर है, बीएस लिमिटेड अकाउंट, ठीक है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि रॉयल्टी अकाउंट होमवर्क में जाने वाला है। शॉर्ट वर्किंग अकाउंट और मैं बना दूंगा, ठीक है, क्योंकि रॉयल्टी अकाउंट में कुछ नहीं रखा। बीएस लिमिटेड अकाउंट क्या क्या आएगा भाई साहब, by royalty by short working. कितने की रॉयल्टी है, थर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और शॉर्ट वर्किंग हो गई चालीस हज़ार पाँच सौ की। फिर इसको पेमेंट हो जाएगी टू बैंक सेवेंटी फाइव थाउजेंड। फिर नेक्स्ट ईयर में by royalty by short working. Next year royalty कितने की बनी, फिफ्टी फोर थाउजेंड की, शॉर्ट वर्किंग हो गई इक्कीस हज़ार की। टू बैंक सेवेंटी फाइव थाउजेंड। फिर नेक्स्ट ईयर ज़्यादा ज़्यादा रॉयल्टी नहीं बनी, इक्वल बनी, by royalty seventy five thousand, to bank seventy five thousand, ये भी क्लोज हो गया। फिर नेक्स्ट ईयर ज़्यादा रॉयल्टी बनी, बाय रॉयल्टी eighty two thousand five hundred की बनी, जिसमें से सात हज़ार पाँच सौ शॉर्ट वर्किंग्स में कवर हो गया, सात हज़ार पाँच सौ, और बचा हुआ बैंक से पेमेंट हो गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड।
और फिर next year by royalty one lakh twenty four thousand five hundred की बनी और पूरी पेमेंट हो गई, क्योंकि शॉर्ट वर्किंग इस साल रिकूप नहीं हो सकता क्योंकि चार साल बीत चुके हैं, चार साल बीत चुके हैं। तो ये बनेगा मेरा किसका, बी एस लिमिटेड का अकाउंट। इसको अब तुम बना सकते हो, ये बना बी एस लिमिटेड का अकाउंट, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चंस में ज्यादा तुम्हारे साथ वर्ड्स के साथ ही खेल सकता है, क्योंकि टेक्निकल में तो कुछ भी टफ कर नहीं सकते, वर्ड्स में खेल सकते हैं। और वर्ड्स में खेलते कैसे हैं, जैसा इंस्टीट्यूट के बुक में क्वेश्चन दिया वैसे ही तो क्वेश्चन में वर्ड्स में भी खेलते हैं, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम तुमको नहीं आएगी, ठीक है। शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनाते हैं, शॉर्ट वर्किंग अकाउंट। तो इसकी बुक में शॉर्ट वर्किंग क्या होती है, डेबिट होती है। कौन से साल से शॉर्ट वर्किंग है, पहले ही साल से शॉर्ट वर्किंग है। To B S limited account, कितने की शॉर्ट वर्किंग है पहले साल, चालीस हजार पाँच सौ की। बाय बैलेंस कैरिड डाउन चालीस हजार पाँच सौ। टू बैलेंस ब्रॉड डाउन चालीस हजार पाँच सौ। दूसरे साल भी शॉर्ट वर्किंग हुई, बी एस लिमिटेड, कितने की शॉर्ट वर्किंग हुई, इक्कीस हजार रुपये की। बाय बैलेंस कैरिड डाउन कितना हो गया, चालीस हजार पाँच सौ प्लस इक्कीस हजार रुपये, सिक्सटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। फिर to balance brought down sixty one thousand five hundred. तीसरे साल कुछ भी रिकवर नहीं हुआ तो by balance carried down sixty one thousand five hundred और ना ही कोई शॉर्ट वर्किंग हुई। फिर to balance brought down sixty one thousand five hundred. फिर बाय बी एस लिमिटेड कुछ रिकवर हुआ अमाउंट, कितना अमाउंट रिकवर हो पाया, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अमाउंट रिकवर हो पाया चौथे साल, जो कि आखिरी साल था। सात हजार पाँच सौ रिकवर हुआ। अब बचा हुआ कभी रिकवर नहीं हो पाएगा क्योंकि चौथा साल आखिरी साल था। तो बाय पीएनएल अकाउंट करके इसको हम ट्रांसफर कर देंगे फिफ्टी फोर थाउजेंड को। फिफ्टी फोर थाउजेंड लैप्स हो गया, पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर हो गया। तो ये हो गया शॉर्ट वर्किंग का। शॉर्ट वर्किंग में बैलेंस कैरिड डाउन क्यों करते हैं, क्योंकि हर साल वो कैरिड डाउन होते रहता है जब तक वो रिकूप ना हो जाए, मतलब उसका रिकूपमेंट पीरियड ना खत्म हो जाए। जिस साल रिकूपमेंट पीरियड खत्म हुआ उस साल पीएनएल अकाउंट में transfer, as simple as that. अब इसको नोट कर लो। Hello student, welcome back to the yet another lecture of your CMA Intermediate paper number 5 royalty chapter हम लोगों का चल रहा है। और पिछले लेक्चर में हम लोगों ने इलस्ट्रेशन नंबर 2 तक अपना कार्यक्रम खत्म कर लिया था, समाप्त कर लिया था। आगे हमको बढ़ना है। आज हम कोशिश करेंगे कि चैप्टर हम समाप्त कर लें। तो आगे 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 बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। मुझे क्या दिखा, ओ देखो ये देखो बोल रहा है for the same figure illustration number 1 में प्रिपेयर करो लैंडलॉर्ड का अकाउंट। क्या हमने लैंडलॉर्ड की जर्नल एंट्री ऑलरेडी पास कर ली है? हाँ, तो यहाँ पर तुमको लैंडलॉर्ड का अकाउंट बस बनाना है। तो ये देखो तुमको रॉयल्टी बिहार कोल लिमिटेड, ठीक है, और शॉर्ट वर्किंग सस्पेंस अकाउंट, मतलब शॉर्ट वर्किंग अलाउेबल अकाउंट और सस्पेंस अकाउंट एक ही होता है, ठीक है। शॉर्ट वर्किंग अलाउेबल लिखते हैं ना हम लोग, और सस्पेंस दोनों एक ही चीज होती है, ठीक है। तो ये तो तुम लोग खुद ही करोगे, मैं नहीं करवा रहा। इलस्ट्रेशन नंबर 4 अभी हमको करना है, और कितना इलस्ट्रेशन है एक मिनट मेरे को चेक कर लेने दो। इलस्ट्रेशन 5 है, हो गया चैप्टर खत्म। और एक क्वेश्चन नंबर 2 है, एक क्वेश्चन नंबर 2 है। पहले एक्सरसाइज अपन खत्म कर ले क्या? ओके भैया चलो क्वेश्चन नंबर 2 हम लोग एक बार कर लेते हैं, फिर इलस्ट्रेशन 4 और 5 भी कर लेंगे। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन। फर्स्ट अप्रैल 2009 की बात है, माही लिमिटेड ने ऑब्टेन किया एक माइन ऑन लीज में from Kachari limited. The terms were as follows, royalty at, at 25 per ton. बोल रहा है रॉयल्टी किस रेट से जाएगी? 25 रुपए पर टन से जाएगी। एक मिनट रुको, रॉयल्टी जाएगी 25 रुपए पर टन से, ठीक है। मिनिमम रेंट 1.5 लाख का है, ओके। बोल रहा है short working can be recouped in 2 years, okay, और only but subject to a maximum of 37,500 per year. तो बोल रहा है तुम रॉयल्टी को रिकूप कर सकते हो, मतलब अगर कोई शॉर्ट वर्किंग हुई तो आप रिकूपमेंट करवा सकते हो, 2 साल तक करवा सकते हो। बट एक और एडिशनल पॉइंट लिखा हुआ है एग्रीमेंट में कि किसी भी साल में रिकूपमेंट 37,500 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। इसका सिंपल मतलब यही है कि अगर रिकूपमेंट 50,000, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख जितनी भी आ रही हो, हम 37,500 से ऊपर रिकूपमेंट नहीं करेंगे, सिंपल। और ये एग्रीमेंट में लिखा है, ठीक है, जैसा एग्रीमेंट बनाते हैं हम वैसी बातें करते हैं। In the event of strike the minimum rent will be taken on pro rata basis of the actual working day, ठीक है। वह ये ऑब्वियस सी बात है कि स्ट्राइक के दिनों में तुम प्रोराटा बेसिस में मिनिमम रेंट को कम कर दोगे, जो कि हम क्वेश्चन नंबर 1 में भी किए थे 60%। तो प्रोराटा बेसिस में हम क्या कर देंगे, मिनिमम रेंट को कम कर देंगे जिस समय स्ट्राइक हुआ रहेगा, ठीक है। और in the event of lockout the lease would enjoy concession in respect of minimum rent of 50% of the period of lockout. और बोल रहा है जब लॉकआउट होगा, बोल रहा है जब स्ट्राइक अगर हुआ तो प्रोराटा बेसिस में लेना, और जब लॉकआउट हुआ तो जितने समय तक लॉकआउट हुआ रहेगा उस समय का जो मिनिमम रेंट होगा उसका 50% कम कर लेना, उसका 50% कम कर लेना। जब अगर ऐसी सिचुएशन आई क्वेश्चन में तो मैं तुमको समझाऊँगा क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। In addition to the above, Mahi Limited has been granted a right to receive cash subsidy equal to 50% of the unrecoup-, unrecoupable short working by the state government up to the five, first 5 year of the lease. तो बोल रहा है शुरू के 5 सालों तक आपको गवर्नमेंट से कैश सब्सिडी भी मिलेगी 50% की। किस चीज के ऊपर 50% मिलेगा? जितना अमाउंट आप रिकूप नहीं करवा पाए। ये देखो यहाँ लिखा हुआ है साफ साफ अनरिकूपेबल, मतलब जितना अमाउंट आप रिकूप नहीं करवा पाए, क्योंकि यहाँ पर एक कंडीशन लगी हुई है 37,500 की, तो इसके वजह से अगर आप कोई अमाउंट रिकूप नहीं करवा पा रहे और वो लैप्स होने वाला है, वो अमाउंट लैप्स होने वाला है, तो हम कोई दिक्कत की बात नहीं, हम आपको उस लैप्स वाले अमाउंट का जो अमाउंट लैप्स होने वाला होगा उसका 50% सब्सिडी दे देंगे, ठीक है।
तो ये तो क्वेश्चन जैसा जैसा बोलते जा रहे हैं हम वैसा वैसा भी देखते जा रहे हैं। Production during the first six year दिया हुआ है, दो हज़ार नौ दस का दिया हुआ है, दस ग्यारह ग्यारह बारह, बारह तेरह, तेरह चौदह, चौदह पंद्रह, लेकिन यहाँ पर बोल रहा है तेरह चौदह में स्ट्राइक हुई है सेवेंटी थ्री डेज की और दो महीने का लॉकआउट भी हुआ है चौदह पंद्रह में, ठीक है, तो यूज होगा। बोल रहा है show the necessary ledger account the books of Mahi limited. Mahi limited की बुक्स में बनाना है। माही लिमिटेड कौन है, ये देखो, obtained a lease, obtained a mine lease from Kachari limited, ठीक है, तो माही लिमिटेड ने लीज ली है, मतलब वो लेसी है, ठीक है, मतलब वो लेसी है। चलो जी चलो, चलो जी चलो, बनाए क्या, ओके भैया, कैलकुलेशन ऑफ, कैलकुलेशन ऑफ रॉयल्टी, चलो इसमें कुछ एक आध कॉलम ज़्यादा कम भी बन सकते हैं, ईयर, ठीक है, फिर उसके बाद आउटपुट, फिर actual royalty, minimum rent, royalty payable, recoupment, नहीं पहले short working, short workings, short workings, recoupment, short workings के बाद रिकपमेंट ले लो, रिकपमेंट, इसके बाद कैश सब्सिडी मिलने वाली है इस क्वेश्चन में, तो ये एक एक्स्ट्रा कॉलम बनेगा कैश सब्सिडी, और उसके बाद फाइनली हो जाएगा लैप्स, लैप्स हो जाएगा, फिर आएगा royalty payable, royalty actually payable, ठीक है, इतने कॉलम इसमें बन जाएंगे। फिर इज माई स्केल, देखो तो लाइनें खींच लूँ पहले मैं।
चलो ईयर देखो, ईयर बोल रहा है 2009 10 10 11 11 12 पूरा 14 15 तक ले लो। 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15। आउटपुट लिख लो 2 3 8 9 4, 2 3 8 9 4 और लास्ट में है 6000, लास्ट में है 6000। अब एक्चुअल रॉयल्टी कैसे निकलेगी भाई? एक्चुअल रॉयल्टी तुमको क्वेश्चन में दिया हुआ है 25 रुपए पर टन के हिसाब से हम मारते हैं रॉयल्टी में, तो जितना टन निकल गया उसको 25 से मल्टीप्लाई करो, तो सीधा मैं लेता हूँ 25 इंटू दो हज़ार, तो ये आ गया 50,000, 3000 इज इक्वल टू 8000 इज इक्वल टू 9000 इज इक्वल टू 4000 इज इक्वल टू, रुको यहाँ एक जीरो ज़्यादा लग गया, 6000 इज इक्वल टू, ठीक है। मिनिमम रेंट 1.5 लाख का है, पर लास्ट के 2 साल में बी केयरफुल, कैलकुलेशन करना पड़ेगा। चलो लास्ट के 2 साल का हिसाब कुछ ऐसा है कि भाई जिस साल, जिस साल ये देखो in the event of strike minimum rent को प्रोराटा बेसिस पे ले लो, तो भाई 73 डेज की स्ट्राइक है, मतलब 73 डेज काम बंद होगा, तो मिनिमम रेंट 2013-14 में देखो कैसा है भाई, 365 डेज होते हैं साल में, माइनस करेंगे स्ट्राइक, स्ट्राइक कितने समय की रही, 73 डेज की, तो कितना देर, कितने दिन एक्चुअली वर्क हुआ, वर्किंग डेज, तो मिनिमम रेंट कितना आ जाएगा, 1.5 lakh into actual working days upon total days in a year, तो ये आ जाएगा 1,20,000। लो जी लो, ये तुमको वर्किंग नोट में दिखाना है, ये तुमको वर्किंग नोट में दिखाना है कि मिनिमम रेंट कितना आ गया, 1,20,000 आ गया 2013-14 का, ठीक है। अब ऐसी 2014-15 का निकालेंगे मिनिमम रेंट और 2014-15, you have to use full forms ना। देखो क्या बोल रहा है, फिर से पढ़ो एक बार, एक बार और पढ़ो। The lease would enjoy concession in respect of minimum rent 50% of the period of lockout. Lockout का 50%, मतलब लॉकआउट कितने महीने रहा, 2 महीने, इसका 50% कितना हो जाएगा, 1 महीने। तो आपको एक मंथ के मजे हैं, एक मंथ का आपका क्या हो जाएगा, रेंट कम हो जाएगा, मिनिमम रेंट एक महीने का। बोला है 50% of the period of lockout, तो लॉकआउट का 50% कितना हो जाएगा, 2 महीने का लॉकआउट था मतलब एक महीने का, एक महीने का मिनिमम रेंट आपको माफ कर देंगे। तो सिंपल शब्दों में 1.5 लाख इंटू इलेवन अपॉन ट्वेल्व ले लो, तो यार है one lakh thirty seven thousand five hundred, ये आपका मिनिमम रेंट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि one lakh thirty seven thousand five hundred, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला कि आप 50% of the, of the period of lockout, lockout 2 महीने का था, उसका 50% यानी एक महीने का मजे हो जाएंगे आपके, एक महीने का कम कर देंगे तो 11 महीने का मिनिमम रेंट तो देना ही पड़ेगा। तो यहां लिख लो one lakh thirty seven thousand five hundred, this is going to be your minimum rent for 2014-15 हो गया। अब रॉयल्टी पेबल हायर ऑफ ले लो, higher of actual rent and minimum rent, ठीक है, हो गया। अब शॉर्ट वर्किंग्स निकाल लो। शॉर्ट वर्किंग यहां आ रही है 1 लाख की, यहाँ आ रही 75,000 की शॉर्ट वर्किंग आ रही है, यहाँ हो जाएगा मेरी, यहाँ शॉर्ट वर्किंग नहीं है, एक्सेस वर्किंग है, 2 लाख हो गया, यहाँ भी एक्सेस वर्किंग है, यहाँ पर शॉर्ट वर्किंग हो गई 20,000 की, और यहाँ पर भी एक्सेस वर्किंग है, ठीक है। मिनिमम रेंट 137,500 है, और जबकि एक्चुअल रेंट 1,50,000 है। तो 3 साल मेरी शॉर्ट वर्किंग हुई है। अब क्वेश्चन में शॉर्ट वर्किंग से रिलेटेड पह-, पहली चीज ये कि 2 साल तक, अ, वो कर सकते हो, दूसरी चीज ये कि मैक्सिमम 37,500 कर सकते हो। तो पहले तो यही दो चीज को मैं ध्यान में देते हुए अपना कार्यक्रम आगे बढ़ाता हूं। पहला साल, दूसरा साल, पहला साल, दूसरा साल, पहला साल, इसका दूसरा साल हो ही नहीं पाया, ठीक है। अब, अब ये चीज हो गई पहला चीज। दूसरा चीज, अब क्या देखो, ये जो अपने पहले साल में रिकूप नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि पहले साल जो ये इसका 1 लाख का जो पहला साल था उस साल खुद शॉर्ट वर्किंग था, दूसरे साल में उसके एक्सेस वर्किंग हुई है। कितने की एक्सेस वर्किंग हुई है जरा देखो यहाँ पर, एक्चुअल रेंट 2 लाख का है जबकि मिनिमम रेंट 1.5 लाख का है, यानी कि 50,000 की एक्सेस वर्किंग हुई है। अच्छा, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि भैया क्या हम एक्सेस वर्किंग का भी कॉलम बना सकते हैं? हाँ बना लेना, एक्सेस वर्किंग यहाँ पर बीच में इंसर्ट करके लिख लेना, शॉर्ट वर्किंग के बाद एक्सेस वर्किंग लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें भी एक कॉलम एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो। 50,000 की एक्सेस वर्किंग हुई है तो बताओ क्या मैं यहाँ 50,000 रिकूप कर लूं? यस भैया, 50,000 आप यहाँ पर रिकूप कर लो। मैं बोला तुम मूर्ख हो, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ने लिखा है कि किसी भी साल तुम 37,500 से ज्यादा रिकूपमेंट नहीं कर सकते। तो इस बार यहां पूरा जो एक्सेस वर्किंग है वो रिकूप नहीं होगा, यहां पर सिर्फ 37,500 का ही रिकूपमेंट हो पाएगा मैक्सिमम।
अब सोचो ये जो एक लाख का शॉर्ट वर्किंग था उसके पहले साल तो कुछ हो ही नहीं पाया रिकॉपमेंट, दूसरे साल उसका thirty seven thousand five hundred, FIFO method ना, thirty seven thousand five hundred recoup हो गया। तो कितना रिकूप नहीं हो पाया, एक लाख minus thirty seven thousand five hundred, sixty two thousand five hundred का अमाउंट रिकूप नहीं हो पाया। पर गवर्नमेंट ने हमको एक चीज बोली, क्या बोली कि जित <laughs> कि जितना भी आपको, आपको कैश सब्सिडी मिलेगी किसका, जितना अमाउंट आपका रिकूप नहीं हो पाया उसका फिफ्टी परसेंट, उसका फिफ्टी परसेंट आपको कैश सब्सिडी देंगे। यानी sixty two thousand five hundred recoup नहीं हो पाया तो सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट इंटू फिफ्टी परसेंट हम आपको thirty one thousand two hundred fifty की कैश सब्सिडी देंगे। कैसे आया ये, यहां मैं लिख देता हूं, तुम लोग मत लिखना ना। Sixty two five hundred into fifty percent, sixty two thousand five hundred का फिफ्टी परसेंट क्या आ जाएगा, कैश सब्सिडी मिल जाएगा। अब मेरे को एक बात बताओ, एक लाख का शॉर्ट वर्किंग था माइनस thirty seven thousand five hundred का मेरे को रिकूपमेंट हो गया, माइनस thirty one thousand two hundred fifty की कैश सब्सिडी मिल गई। इसका मतलब मेरा सिर्फ thirty one thousand two hundred fifty का ही क्या हुआ, लॉस हुआ। Thirty one thousand two hundred fifty क्या हो गया, लॉस हो गया, यानी लैप्स हो गया। ठीक है, तो ये पीएनएल में जाएगा। ये वाला लैप्स जो लिखा रहता है ना, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का आइटम होता है। ठीक है, तो ये पीएनएल में जाएगा। समझ में आई बात ऐसा। अब अच्छा सॉरी, मैं इसको इसके सामने लिख दिया, रुको रुको रुको, गलत जगह पे लिख दिया मैंने, रुको यार मिटा के लिख देता हूँ। Three one thousand two hundred fifty, three two thousand five hundred का fifty percent equal to thirty cash subsidy. ठीक है, अब देखो, अब सेवेंटी फाइव थाउजेंड भी दो साल तक रिकूप हो सकता था, पहले साल तो नहीं हो पाया रिकूप, दूसरे साल एक्सेस वर्किंग देखो कितनी, अरे बहुत ज्यादा है भाई, दो लाख पच्चीस हजार एक्चुअल रॉयल्टी माइनस डेढ़ लाख, एक्सेस वर्किंग सेवेंटी फाइव थाउजेंड की है, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पूरा रिकवर करवा सकता हूं क्या? नहीं करवा सकता। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है कि मैक्सिमम thirty seven thousand five hundred करवा सकते हो। तो अब सेवेंटी फाइव थाउजेंड की वर्किंग थी और ये उसका भी आखिरी साल है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का ये आखिरी साल है, तो कितना नहीं हो पा रहा है रिकूप, माइनस करो thirty seven thousand five hundred, तो thirty seven thousand five hundred recoup नहीं हो पा रहा है, तो thirty seven thousand five hundred जो रिकूप नहीं हो पा रहा है ना, उसका fifty percent cash subsidy government आपको देगी, अट्ठारह हजार सात सौ पचास। इसका मतलब सिर्फ अट्ठारह हजार सात सौ पचास रुपए क्या हो जाएगा, पीएनएल में ट्रांसफर होगा, क्योंकि मेरे को जितना रिकूप नहीं हो पा रहा था उसका भी फिफ्टी परसेंट कैश सब्सिडी मिल गया था। ठीक है, इस साल तो कोई रिकूपमेंट नहीं होगी, इस साल भी नहीं, डैश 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 डाल देता हूं। यहां पर होगी तो यहां पर एक्सेस वर्किंग कितनी की है, यहां पर तो एक्सेस वर्किंग ही कम है, कितने की है, one lakh thirty seven thousand five hundred minimum rent है, माइनस डेढ़ लाख, बारह हजार पांच सौ की क्या है वो है मेरी एक्सेस वर्किंग है, तो पूरा 12,500 रिकवर अभी फिलहाल करवा देंगे। और इसका दूसरा साल तो हम लोग पहुंच ही नहीं पाए, इसके दूसरे साल तक तो हम क्वेश्चन ही नहीं है हमारा, ठीक है। तो पूरा 12,500 फिलहाल के लिए अभी रिकवर करवा देंगे, ठीक है, क्योंकि मेरे को शॉर्ट वर्किंग 20,000 की है और मैं लिमिट जो है वो 37,500 की, उससे तो कम ही है, दोनों से ही कम है, हो गया। अब रॉयल्टी पेबल निकाल लेते हैं। रॉयल्टी पेबल कैसे निकलता है, ये वाला रॉयल्टी पेबल को हम माइनस करते हैं रिकॉपमेंट से, तो ये आ जाता है रॉयल्टी पेबल। तो देखो ये हो जाएगा कितना, 1.5 लाख, ये भी हो जाएगा 1.5 लाख, ये हो जाएगा 2 लाख माइनस 2 लाख माइनस 37,500, ये आ जाएगा 1,62,500, ये हो जाएगा 2,25,000 माइनस 37,500, 1,87,500, ठीक है। ये हो जाएगा 1,20,000 और ये हो जाएगा 1.5 लाख माइनस 12,500, 1,37,500, ठीक है। ओके भैया, लो अब इसको नोट कर लो। हम्म, ठीक है, नोट दिस डाउन। चलो बेटे हो गया। हाँ भैया हमारा तो कब से हो गया। चलो अब इसमें हम लोगों को बनाना क्या था, हमको इस क्वेश्चन बनाना था नेसेसरी लेजर अकाउंट्स बनाने हैं in the books of Mahi limited. तो मैं रॉयल्टी अकाउंट नहीं बना रहा, लेकिन मैं दो अकाउंट जरूर बनाऊंगा, एक शॉर्ट वर्किंग अकाउंट क्योंकि कैश सब्सिडी के ऊपर क्वेश्चन है तो मे बी तुम लोग को डाउट आ जाए, और दूसरा हम आ, कचहरी लिमिटेड का अकाउंट बनाएंगे in the books of Mahi बनाना है ना, ठीक है। तो पहले हम शॉर्ट वर्किंग अकाउंट पे ध्यान देते हैं। चलो तो सबसे पहले 2010 से हमारी शुरुआत हुई। चलो प्रॉपर डेट वेट डाल के करते हैं काम। 2010 से हमारी शुरुआत हुई तो 31/3/2010 को हमारी शॉर्ट वर्किंग हो गई कितने की, 1 लाख रुपए की। तो यहां लिखेंगे टू।
कचहरी एक लाख। जर्नल एंट्री क्या होती है, मुझे जर्नल एंट्री बताओ, जर्नल एंट्री क्या होती है भैया? तो सोचो, in the books of Mahi limited, Mahi limited की बुक में हमको क्या करना है, कचहरी लिमिटेड का एंट्री पास करना है। तो हम क्या एंट्री पास करेंगे, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट। क्यों? क्योंकि माही के लिए रॉयल्टी क्या एक्सपेंस है। रॉयल्टी कितनी की हुई, एक्चुअल रॉयल्टी पचास हजार की, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट पचास हजार रुपए, शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट डेबिट एक लाख रुपए, टू कचहरी लिमिटेड अकाउंट डेढ़ लाख रुपए, और डेढ़ लाख रुपए कचहरी टू बैंक करके उसको बाद में पेमेंट होगा। ठीक है, तो this is going to be your journal entry. तो इसीलिए यहाँ पर short working account debit to कचहरी कितना हुआ होगा, एक लाख रुपए। फिर उसके बाद इस साल कुछ रिकॉपमेंट तो हो ही नहीं सकता, तो बाय बैलेंस कैरिड डाउन करके ये वाला साल क्लोज हो जाएगा, ये वाला साल हो गया क्लोज। फिर एक अप्रैल दो हज़ार दस टू बैलेंस ब्रॉट डाउन एक लाख। फिर दूसरे साल भी शॉर्ट वर्किंग हुई है, टू कचहरी सेवेंटी फाइव थाउजेंड इकतीस तीन दो हज़ार ग्यारह में। फिर थर्टी वन थ्री दो हज़ार ग्यारह बाय बैलेंस कैरिड डाउन, दोनों का बैलेंस कैरिड डाउन हो गया <laughs> वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। फिर to balance brought down one lakh seventy five thousand एक चार दो हज़ार ग्यारह में, एक चार दो हज़ार ग्यारह में। फिर उसके बाद इकतीस तीन दो हज़ार बारह को क्या हो गया, क्या हो गया भैया, क्या हो गया, यहां पर कुछ तो भी सेट ऑफ हुआ। क्यों? क्योंकि एक्सेस वर्किंग हुई इस साल, और क्या क्या सेटअप हुआ, बाय कचहरी, बाय कचहरी लिमिटेड कितना सेटअप हुआ था अमाउंट, थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अमाउंट सेटअप हो गया था। इसके अलावा बाय कैश, मेरे को कैश सब्सिडी मिल गई थी, कितनी मिल गई थी फिर से निकाल सकते हो, सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पचास परसेंट निकाल लो, थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी की कैश सब्सिडी मिल गई थी। फिर बचा हुआ अमाउंट पीएनएल में ट्रांसफर हो गया था थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी, और सेवेंटी फाइव थाउजेंड का कुछ भी नहीं हुआ था, by balance carried down seventy five thousand. Seventy five thousand का क्या हो गया, बैलेंस कैरिड डाउन हो गया, क्योंकि अभी इसका दो साल कंप्लीट ही नहीं हुआ है, यहां पर स्टार्ट हुआ था ये एक और दो, ये अभी दो साल यहां तक चलेगा। फिर एक चार दो हजार बारह to balance brought down seventy five thousand, इसी साल ये सेट ऑफ हुआ इकतीस तीन दो हजार तेरह बाय कचहरी, बाय कचहरी कितना, कितना सेट ऑफ हुआ था, thirty seven thousand five hundred set off हो गया था। फिर बाय कैश सब्सिडी मिली थी कितने की, थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पचास परसेंट, अट्ठारह हजार सात सौ पचास की कैश सब्सिडी मिल गई थी, और बाय पीएनएल बचा हुआ लैप्स हो गया था।
बस ये वाला इस साल ये अकाउंट पूरा टैली हो गया, ठीक है, मतलब टैली हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट ईयर फिर से, फिर से नहीं, thirty one three two thousand fourteen to कचहरी, फिर से शॉर्ट वर्किंग हुई बीस हजार रुपए की, ठीक है, और फिर थर्टी वन थ्री दो हजार चौदह बाय बैलेंस कैरिड डाउन, और फिर next year one four two thousand fourteen to balance brought down twenty thousand, और इसमें से thirty one three two thousand fifteen को बाय कचहरी लिमिटेड कितना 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 कवर अप हो गया, बारह हजार पांच सौ कवर हो गया था, और बचा हुआ फिर बैलेंस क्या हो जाएगा, कैरिड डाउन हो जाएगा, कितना, सात हजार पांच सौ। ये हो गया खत्म, दिस इज इट, ठीक है। तो ये बना मेरा शॉर्ट वर्किंग्स का अकाउंट, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। टफ नहीं था कुछ, मेरे को पता है, लेकिन फिर भी मेरे को करवाना था क्योंकि एग्जाम में अकाउंट बनाने ही आएगा। अकाउंट बनाने सिंपल लेजर अकाउंट है, सिंपल लेजर अकाउंट है, तो वही जर्नल एंट्रीज हम सीखे उसी से हम लेजर अकाउंट बनाते हैं, लेकिन देन ऑल्सो बात की बात है, यहाँ पर सब्सिडी, कैश सब्सिडी वाला पॉइंट था, इसीलिए बनवाना जरूरी था। हो गया ये शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट। चलो अब किसका अकाउंट बनाएंगे, इन द बुक्स ऑफ माही। अब हम बनाते हैं कचरी लिमिटेड अकाउंट, ठीक है। चलो बना लेते हैं, चलो फटाफट फटाफट। चलो date particulars amount, date particulars amount, ठीक है। तो सबसे पहली एंट्री क्या होती है बताओ, royalty account debit, short working account debit to Kachari account. तो यहां लिखो बाय, पेन चेंज कर लेते हैं, रुको, बाय रॉयल्टी। पहले साल फिफ्टी थाउजेंड की रॉयल्टी बनी और इसीलिए एक लाख की क्या हो गई, शॉर्ट वर्किंग्स हो गई। बाय शॉर्ट वर्किंग्स कितने की, एक लाख रुपए की। फिर यही पेमेंट हो गई टू बैंक डेढ़ लाख रुपए। ये हो गई बस पहले साल की कहानी, इतनी सी थी। दूसरे साल बाय रॉयल्टी, फिर कम बनी रॉयल्टी, कितने की बनी, सेवेंटी फाइव थाउजेंड की, तो इसलिए शॉर्ट वर्किंग हो गई सेवेंटी फाइव थाउजेंड की।
to bank 1,50,000। इसके बाद बाय रॉयल्टी, अच्छी खासी रॉयल्टी बनी इस साल, कितने की बनी भूल गया मैं, देख लेता हूँ। तीसरे साल रॉयल्टी बनी 2 लाख की, 2 लाख की रॉयल्टी बनी तीसरे साल, जिसमें से शॉर्ट वर्किंग के लिए चला गया, शॉर्ट वर्किंग के लिए चला गया 37,500, बचा हुआ पेमेंट हो गया टू बैंक 1,62,500, ये हो गई पेमेंट। नेक्स्ट ईयर फिर अच्छी खासी रॉयल्टी बनी 2,25,000 की, जिसमें से फिर शॉर्ट वर्किंग के लिए चला गया 37,500 और बचा हुआ पेमेंट हो गया, क्योंकि लेट मी क्रॉस चेक, हाँ 225 ही है, 2,25,000 माइनस 37,500, तो ये हो गया 1,87,500 की पेमेंट। फिर बाय रॉयल्टी, फिर इस साल कम बनी, 1 लाख की रॉयल्टी बनी, तो शॉर्ट वर्किंग हो गई 20,000 की। क्यों? क्योंकि इस साल मिनिमम रेंट ही 1,20,000 था, तो 20,000 की शॉर्ट वर्किंग हो गई, टू बैंक पेमेंट हो गया। फिर रॉयल्टी बनी, कितने की रॉयल्टी बनी? 1,50,000 की, 37,500 मिनिमम रेंट है, 1,50,000 की, इसमें से शॉर्ट वर्किंग के लिए चला गया 12,500, शॉर्ट वर्किंग के लिए चला गया और बचा हुआ पेमेंट हो गया टू बैंक, कितने का पेमेंट हो गया? 1,37,500 का, नहीं मिनिमम रेंट था इस साल, ठीक है। तो ये बन गया मेरा किसका, कचहरी लिमिटेड का अकाउंट। अच्छा डेट्स डाल लेना, डेट्स डालना भूल गया मैं, बस हो गया फिनिश, खत्म, ठीक है बेटा, ओके भैया। तो ये हो गया। बाकी रॉयल्टी अकाउंट है, रॉयल्टी अकाउंट तुम लोग बना ही सकते हो, क्या है पीएनएल पीएलएल में ट्रांसफर करना है, धड़ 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 धड़। चलो हमारे दो और क्वेश्चंस बचे हैं, इलस्ट्रेशन नंबर 4 और 5। चलो 5 पहले कर लेते हैं, फिर 4 भी कर लेंगे।
चलो जी इलस्ट्रेशन नंबर 5 देखो, fire occurred in the office premises of lessee in the evening of the 31st three 2012, destroying most of the books and records. From the from the document safe the following information is gathered. तो ये तो भाई इंश्योरेंस क्लेम का क्वेश्चन तो नहीं है, कहीं गलती से यहाँ डल गया हो। इंश्योरेंस क्लेम का चैप्टर क्वेश्चन तो नहीं है। नहीं भैया नहीं, आप कैसी बात कर रहे हो, रॉयल्टी का क्वेश्चन है, आप पहले पढ़ लो। बोला ठीक है, अब तुम लोग बोलते हो तो पढ़ लेते हैं। शॉर्ट वर्किंग रिकवर्ड 2009-10 में 4000 की है, 2010-11 में 8000 की, 11-12 में 2000 की। ये बोल रहा है ये 6-7 की वो थी रिकवरी थी, और ये जो थी 1000 जो थी वो बिलोंग करती 7-8 को, ठीक है। शॉर्ट वर्किंग लैप्स दी हुई है 3000, 3600, 2000, 8, 9, 9, 10, 10, 11 में। बोल रहा है सम ऑफ 50,000 पे हुआ लैंडलॉर्ड को 2008-9 में। एग्रीमेंट ऑफ रॉयल्टी कंटेन करता है मिनिमम रेंट का क्लॉज, फिक्स्ड अमाउंट है, और रिकपमेंट जो है वो 3 साल चलती है, in which short working arises. Information as regard payment to landlord subsequent to the year of 2008-9 is not readily available. 2008-9 के बाद तो इंफॉर्मेशन ही नहीं, बस ये 8-9 का जो 50,000 दिया है वही दिया है। बोल रहा है उसके बाद की इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। बोल रहा है show short working account and royalty account in the books of lessee. तो बोल रहा है शॉर्ट वर्किंग और रॉयल्टी अकाउंट बना के दिखाओ, और उसके लिए टेबल बनाना पड़ेगा। और ये क्वेश्चन तो क्लीन बाउंसर गया भाई, इंफॉर्मेशन ही नहीं है क्वेश्चन में ढंग की, बहुत सारी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में मिसिंग है, मतलब पूरा। तो अब देखो, जब हम लोग देखो हम लोग सीख चुके हैं एक चीज, क्या सीख चुके हैं हम लोग, हम लोग ये सीख चुके हैं कि जब भी हम कहीं क्वेश्चन में फंसेंगे तब हम अपने बचपन का सहारा लेंगे। और बचपन में हम क्या करते थे, बचपन में यार नर्सरी के जी वन के जी टू में क्लास वन क्या करते थे हम, हम लोग ड्राइंग बनाते थे। क्या बनाते थे, ड्राइंग। तो मैं इसमें भी ड्राइंग बनाना चाहता हूँ। पहले मैं अपनी कला का प्रदर्शन आपको दिखाऊंगा, उसके बाद हम आगे की बातें करेंगे। भैया कला का प्रदर्शन दिखाओ, मैं बोला ठीक है, अब इतना बोल रहे हो तो आज मैं दिखा ही दूं कि कला मेरे अंदर भरी हुई है, मैं छुपा के रखा था। कला मेरे अंदर भरी हुई है, मैंने तो छुपा के ही रखा था। चलो तो पहले तो मेरे को एक चीज बहुत क्लियर दिख रही है, 2008-9 से बनाना है और ये जाएगा 2008 9 9 10 10 11 और 11 12, 11 12 तक जाएगा। 8 9 से मतलब एकदम पुराना साल, लीस्ट ईयर मेरे को 2008-9 दिख रहा है और जो लेटेस्ट ईयर है 11 12 दिख रहा है। तो 11 12 तक हम बनाते हैं, 2011 12, 10 11, 9 10, 8 9, बस इतना ही काम है। अच्छा एक वो 7 8 का भी कुछ डेटा दिया हुआ है, तो इधर हम लोग इधर थोड़ा सा प्रीवियस तक भी बना लेते हैं। चलो ये हमारे ईयर्स हो गए सारे, ईयर एंड से ना, सारे सारे ईयर एंड से। अब देखो जरा समझने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, समझने की कोशिश, समझने की कोशिश। क्या समझ में आ रहा है मेरे को? दो देखो शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई है, कब हुई है? 2009-10 में 4000 की शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई है, जो कि शॉर्ट वर्किंग जो थी वो 6-7 की थी। 6-7 की शॉर्ट वर्किंग 9-10 में रिकवर हुई है। 9-10 में आ जाओ, यहां लिखो 4000। और ये कब की रिकवरी हुई है? 6-7 की। तो ये एक साल, दो साल, रुको, एक साल, दो साल, तीन साल। ओ माय गॉड, एक्चुअली तीन साल में रिकवर हुई है। यहां नीचे लिखा हुआ है रिकपमेंट पीरियड कितने साल का है, तीन साल का है। तो एक छह सात का चार हजार का अमाउंट था जो कब रिकवर हुआ है, जो मेरा रिकवर हुआ है नौ दस में, नौ दस में रिकवर हुआ है, ठीक है, ओके। फिर उसके बाद बोल रहा है आठ हजार, जिसके अंदर एक हजार जो है वो सात आठ का है, एक हजार जो है वो सात आठ का है, ठीक है। कौन से साल में, दस ग्यारह में आठ हजार रिकवर हुआ है। रुको पेन का कलर चेंज करने दो, थोड़ा तुम लोग को डिफरेंशिएटेड दिखना चाहिए अमाउंट, मुझे भी दिखना चाहिए। आठ हजार रिकवर हुआ है, इसमें एक हजार सात आठ का है, एक हजार सात आठ का है यहाँ का, ये देखो यहाँ का है एक हजार, ऑरेंज कलर बिलोंग करता है इसको, ठीक है, समझ जाना, ऑरेंज कलर बिलोंग करता है इसको। तो अगर एक हजार यहाँ का है तो बचा हुआ सात हजार कब का होगा बताओ। तो एक चीज मैं तुम लोग को दिखाना चाहता हूँ, शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो रही है जिस साल, मेरे को बताओ एक बात, जिस साल शॉर्ट वर्किंग रिकवर हो रही है क्या उस साल शॉर्ट वर्किंग हुई होगी? कैसी बात कर रहे हो भैया, शॉर्ट वर्किंग जिस साल रिकवर हुई है यानी नौ दस, दस ग्यारह, ग्यारह बारह, तीन साल शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई है भैया, इसका मतलब उस साल एक्सेस वर्किंग हुई होगी। आपको पता नहीं है क्या, शॉर्ट वर्किंग एक्सेस वर्किंग से ही तो रिकवर करते हैं हम लोग। शॉर्ट वर्किंग को हम लोग किससे रिकवर करते हैं, एक्सेस वर्किंग से रिकवर करते हैं। तो आप हमारी बात को समझो भैया, हम आपको बताते हैं। इस साल दो हज़ार नौ दस, दस ग्यारह, ग्यारह बारह में शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई है ना, उस साल शॉर्ट वर्किंग हुई नहीं होगी। तो मैं बोला अच्छा, तो इसका मतलब इस क्वेश्चन के अनुसार क्वेश्चन नंबर आठ नौ तक बस शॉर्ट वर्किंग हुई होगी, है ना, क्योंकि आठ नौ के बाद तो सारी एक्सेस वर्किंग है, तभी तो रिकवरी हुई है, तभी तो रिकवरी हुई है। इसका मतलब मैक्सिमम इस क्वेश्चन में दो हज़ार आठ नौ तक भी, आठ नौ में हुई है पक्का, आठ नौ तक ही क्या हुई होगी, शॉर्ट वर्किंग। तो अगर एक हजार इस साल को बिलोंग करता है और ये वाले साल का तो, ये वाला साल का तो तीन साल यहां पर खत्म हो गया, या ये तीन साल जो है वो दो हज़ार छह सात का खत्म हो गया, तो इसका मतलब बेस्ट पॉसिबल अजम्पशन क्या है, अजम्पशन नहीं प्रैक्टिकली बोलो तो जो सात हजार बचा हुआ है वो दो हज़ार आठ नौ को बिलोंग करता होगा। ये जो आठ हजार इस साल रिकूप हुआ है ना, है ना, उसका एक हजार सात आठ को बिलोंग करता था, तो बचा हुआ सात हजार जो है वो आठ नौ को बिलोंग करता होगा। प्रैक्टिकली सोचो, है ना, छह सात को तो कर ही नहीं सकता क्योंकि छह सात का जो तीन साल था वो नौ दस में ही खत्म हो गया, ठीक है। तो सात आठ का अगर एक हजार बिलोंग करता है तो आठ नौ का ही बचा हुआ सात हजार होगा। इसका मतलब आठ नौ में <coughs> शॉर्ट वर्किंग हुई है <laughs> कितने की, सात हजार की। इतनी बातें तो अभी तक के समझ में आ रही है मेरे को। दो हजार ग्यारह बारह में दो हजार हुआ, ग्यारह बारह में दो हजार हुआ, ये देखो ग्यारह बारह में दो हजार का क्या हुआ, ये सब रिकूपमेंट बता रहा हूं ना मैं, ये रिकूपमेंट है, ये भी रिकूपमेंट है, ये भी रिकूपमेंट है, ठीक है, रिकूपमेंट, ठीक है। तो दो हजार रिकूप हुआ। अब सोचो दो हजार यहां पर रिकूप हुआ, दो हजार छह सात रेस से बाहर हो चुके हैं, सात आठ भी रेस से बाहर हो चुके हैं क्योंकि उन लोगों का तीन तीन साल कंप्लीट हो चुका है। सात आठ का भी तीन साल कंप्लीट हो गया ना, सात आठ का तीन साल गिनो, आठ नौ, नौ दस, दस ग्यारह, दस ग्यारह में तीन साल उसका भी खत्म, ठीक है। तो अब सोचो ये रिकपमेंट हुई है दो हजार की, ये रिकपमेंट हुई है दो हजार की, कब को बिलोंग करती होगी, नौ दस में हुआ नहीं है, शॉर्ट वर्किंग दस ग्यारह में हुआ नहीं, ग्यारह बारह में हुआ नहीं है, ग्यारह बारह तो वही साल है, एक्सेस वर्किंग है। जिस जिस साल रिकपमेंट हुई है ना उस साल तो शॉर्ट वर्किंग हो ही नहीं सकती, क्योंकि रिकपमेंट हुई है इसका मतलब भाई एक्सेस वर्किंग होगी। तो ये दो हज़ार किसको बिलोंग करता होगा, आप कॉमन सेंस लगाओ भैया, ये दो हज़ार आठ नौ को बिलोंग करता होगा, समझे। आठ नौ की रिकवरी हुई होगी यहां पर, है ना, समझ रहे हो ना। लॉजिकली चलो, ड्राइंग, ड्राइंग को देखते जाओ, लॉजिकली चलो। तो मेरे को अभी तक इतना पता चला सात आठ नौ, नौ हजार की शॉर्ट वर्किंग हुई है दो हज़ार आठ नौ में, एक हजार की शॉर्ट वर्किंग सात आठ की है और छह सात की चार हजार की शॉर्ट वर्किंग थी जो यहां रिकवर हुई है नौ दस में। अभी तक के मेरे को इतनी बातें समझ में आ रही है। आगे बढ़ो, शॉर्ट वर्किंग लैप्स हो गई आठ नौ में, आठ नौ में तीन हजार की शॉर्ट वर्किंग क्या हो गई, लैप्स हो गई, ठीक है। आठ नौ में, अब लैप्स नीचे लिख रहा हूं ना, लैप्स आठ नौ में कितने की लैप्स हुई, तीन हजार की। फिर उसके बाद नौ दस में तीन हजार छह सौ की, तीन हजार छह सौ की लैप्स हो गई, और ग्यारह बारह में दो हजार की लैप्स हो गई, दो हजार की लैप्स हो गई ग्यारह बारह में। एक सेकेंड, चलो देखो, हाँ तो हम लोग यहां पर थे, लैप्स की बातें कर रहे थे। तो अब देखो जो, जो मेरा शॉर्ट वर्किंग लैप्स हो गया, इसका मतलब लैप्स होने का मतलब क्या होता है कि उसके तीन साल पूरे हो गए होंगे। तो चलो अगर यहां पर लैप्स हुआ तो एक दो तीन ऐसे, ऐसे साल का होगा जिस साल से मेरे को क्वेश्चन में मतलब भी नहीं है। मेरे को क्वेश्चन में इस साल से मतलब है ना, दो हज़ार आठ नौ से मेरे को मतलब है क्वेश्चन में, उसके पहले से मेरे को मतलब नहीं है। तो ये वाला लैप्स कोई काम का नहीं क्वेश्चन में। ये वाला देखो एक दो तीन, ये भी छह सात का है, तो इससे भी मेरे को कोई काम नहीं है, तीन हजार छह सौ से भी मेरे को कोई काम नहीं है जो लैप्स हो गया। ये वाला देखो एक दो तीन, इससे मेरे को काम है, दो हजार आठ नौ से मेरे को काम है। तो सोचो दो हजार की ऐसी, दो हजार का ऐसा शॉर्ट वर्किंग का अमाउंट है तो दो हजार ग्यारह बारह में लैप्स हो गया, दो हजार ग्यारह बारह में लैप्स हो गया, इसका मतलब ये इस साल की कुछ तो भी शॉर्ट वर्किंग होगी, इस साल की ये दो हजार की शॉर्ट वर्किंग होगी जो कि रिकवर नहीं हो पाई तीन साल में, और दो हजार क्या हो गई, लैप्स हो गई। मतलब समझ रहे हो, सात आठ नौ दस ग्यारह, मतलब टोटल ग्यारह हजार की शॉर्ट वर्किंग हुई थी दो हजार आठ नौ में, जिसमें से आठ हजार रिकवर हो गई इस साल ग्यारह दस ग्यारह में, दो हजार रिकवर हो गई ग्यारह बारह में, और दो हजार लैप्स हो गई, समझे। तो ये हुई ड्राइंग, और आई थिंक इतनी बातें अगर तुमको समझ में आई तो मैं आगे बढ़ के तुमको टेबल समझा सकता हूं। बोलो यस, हाँ भैया हाँ, अभी आप आगे बढ़ के हमको समझाओ, हमको धीरे धीरे बातें घुस रही है दिमाग में, थोड़ा स्लो जाती है, ठीक है, slow and steady wins the race. पर आजकल ये कहावत एप्लीकेबल नहीं है। वैसे मैं एक बात बता दूं, आज के जमाने में तुमको फास्ट ही रहना पड़ेगा, नहीं तो आप पीछे छूट रहोगे। चलो इसमें इस क्वेश्चन में आउटपुट जैसा कुछ भी सीन नहीं है, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं एक्चुअल रॉयल्टी, मिनिमम रेंट, अभी मिनिमम रेंट भी नहीं निकला है, minimum rent, royalty payable.
Short workings, short workings, recoupment, lapsed, actual royalty payable. चलो अब मैं कोशिश करता हूं कुछ बनाने की। चलो एक्चुअल रॉयल्टी पे तो अभी मैं बात करता हूं, रुको मिनिमम रेंट ढूंढूं पहले क्वेश्चन में, मिनिमम रेंट कहीं नहीं पता, लेकिन मेरे को एक चीज पता चली 2008-9 में ना 50,000 की पेमेंट हुई है। अगर एक चीज तुम ध्यान में दोगे कि 2008-9 में तो भैया शॉर्ट वर्किंग हुई थी। ओ my God, question ने मेरे को मिनिमम रेंट बता दिया। पूछो कैसे, क्योंकि तुमको ध्यान में होगा, बाकी कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लो। कहां गया क्वेश्चन, ये देखो, कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लो, जिस साल शॉर्ट वर्किंग हुई रहती है, जिस साल शॉर्ट वर्किंग हुई रहती है उस साल जो रॉयल्टी पेबल अमाउंट रहता है वो मिनिमम रेंट के इक्वल होता है। उस साल रॉयल्टी पेबल का अमाउंट मिनिमम रेंट के इक्वल होता है। तो अगर 2008-9 में, इसका मतलब 2008-9 में अगर 50,000 की पेमेंट हुई है तो वही मिनिमम रेंट होगा। क्यों? क्योंकि 2008-9 में तो भर भर के 11,000 की शॉर्ट वर्किंग हुई थी। 2008-9 में भर भर के 11,000 की क्या हुई थी, शॉर्ट वर्किंग। तो मिनिमम रेंट कितना आएगा, 50,000। और अगर 50,000 इस साल का है तो हर साल का मिनिमम रेंट कितना हो गया, 50,000 हो गया। ठीक है, अब सोचो रॉयल्टी पेबल 50,000 ही होगी, है ना, क्योंकि हायर ऑफ होता है। तो अब सोचो 11,000 की अगर शॉर्ट वर्किंग हुई है, 11,000 की शॉर्ट वर्किंग हुई है, शॉर्ट वर्किंग, तो मैं शॉर्ट वर्किंग कैसे निकालता था, मैं शॉर्ट वर्किंग निकालता था minimum rent minus actual royalty करके। तो अगर मिनिमम रेंट में मैं शॉर्ट वर्किंग माइनस कर दूं तो मेरे को एक्चुअल रॉयल्टी मिल जाएगी 39,000 आ गई पहले साल की actual royalty. 39,000 is the first year actual royalty. Clear हो गई बात, ठीक है। 2009-10 में देखो, 9-10 में, 2009-10 में ना 4,000 की रिकपमेंट हो पाई है और लैप्स भी कुछ हुआ है, है ना, लैप्स भी कुछ हुआ है। तो पहले मैं रिकपमेंट में लिखना चाहूंगा 4,000 रिकपमेंट हुआ है और 3,600 लैप्स हो गया है। इस साल भी कुछ लैप्स हुआ था, लैप्स में लिख देते हैं, वैसे कुछ काम का तो है नहीं, पर लैप्स में लिख देते हैं 3,000 का लैप्स हुआ है, ठीक है। तो अब मेरी बात को समझो, तीन यहां पर 4,000 की रिकपमेंट हो पाई है और कुछ लैप्स भी हुआ है। लैप्स हुआ है मतलब मेरे पास उतना पैसा नहीं होगा, मेरे लैप्स हो गया इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि मेरे पास उतना पैसा नहीं होगा कि मैं पूरा रिकूप करा पाऊं। तो मैं सिर्फ कितना रिकूप करा पाया, 4,000। तो इसका मतलब सोचो, दिमाग लगाओ, सिर्फ 4,000 अगर रिकूप करा पाया तो क्या मेरी एक्चुअल रॉयल्टी 54,000 की होगी? गेटिंग my point? अगर मेरी एक्चुअल रॉयल्टी 54,000 की थी तो एक्सेस वर्किंग कितने की हुई, 4,000 की हुई, और वही 4,000 मैं रिकूप करा पाया, बस वही 4,000 मैं इस साल क्या करा पाया, रिकूप करा पाया। तो मेरी रॉयल्टी पेबल जो है वो 54,000 की होगी हायर ऑफ, जिसमें से मैंने 4,000 क्या करा दिया, रिकूप करा दिया, और बच और जो नहीं करा पाया वो ऑफकोर्स लैप्स हो गया, समझे? मतलब यहां पर तुमको दिमाग दौड़ाना है, यहां पर एक्चुअल में चेक हो रहा है इस क्वेश्चन में कि तुम्हारे दिमाग में कितनी रॉयल्टी चैप्टर घुसी है, समझे? तो समझो मेरी बात, मिनिमम रेंट कितने का है, 50,000 का।
मैं सिर्फ 4000 रिकूप करा पाया, 6000, 3600 नहीं करा पाया, सिर्फ 4000 करा पाया। इसका मतलब मेरा एक्सेस वर्किंग सिर्फ 4000 का होगा, इसका मतलब मेरा एक्सेस वर्किंग सिर्फ 4000 का ही होगा। तो अगर एक्सेस वर्किंग 4000 का था तो इसका मतलब मैंने 54,000 की रॉयल्टी कमाई होगी एक्चुअल में। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट इस साल मैं सिर्फ 8000 रिकूप करा पाया, 8000, पर इस साल कुछ लैप्स भी नहीं है, इस साल कुछ लैप्स भी नहीं है, पर 8000 रिकूप करा पाया बस, ठीक है, ओनली 8000। पर, पर अब एक बात तुम समझो, यहां इस साल कुछ लैप्स नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं है कि ये 58,000 से ज्यादा होगा। तुम समझ रहे हो मेरी बात, ये 58,000 होगा। पूछो क्यों? क्योंकि अगर मैं सिर्फ आठ, एक बात बताओ, पहले एक बात बताओ, क्या मैं सिर्फ 8000 रिकूप करा पाया हूं? हाँ हाँ भैया, सिर्फ आप 8000 रिकूप करा पाए, पर मेरे पास ना रिकूपमेंट कराने के लिए 8000 से ज्यादा अमाउंट था। कितना अमाउंट था? ये, ये जो 2000 जो अगले साल रिकूप हुआ है, जो 2008-9 को बिलोंग करता था, वो अगले साल रिकूप क्यों हुआ होगा? ऑब्वियसली क्योंकि पिछले साल यानी 2010-11 में मेरे पास उतना पैसा नहीं होगा कि मैं इसको रिकूप करा सकूं, इसीलिए मेरे पास 10-11 में सिर्फ 8000 रुपए ही होगा सिर्फ, तभी तो मैं, नहीं तो मैं पागल हूं, अगले साल क्यों रिकूप कराऊंगा इसको, इसी साल नहीं करा देता, रिकूप करा देता ना। पर 2008-9 का कुछ शॉर्ट वर्किंग अमाउंट अगले साल रिकूप हुआ, इसका मतलब इस साल 2010-11 में पैसे खत्म हो गए होंगे, समझे? सिर्फ 8000 ही एक्सेस वर्किंग होगा। तो अगर सिर्फ 8000 ही एक्सेस वर्किंग था रिकूप कराने के लिए, इसका मतलब मैं 58,000 कमाया होगा, 58,000 कमाया होगा, जिसमें से मैंने 8,000 क्या कर दिया, रिकूप कर दिया। 8,000 क्या कर दिया, रिकूप कर दिया। आ जाओ 2011-12 में, 2011-12 में 2000 रिकूप हुआ है और 2000 लैप्स हो गया, ठीक है। तो ये जो 2000 रिकूप हुआ है, तो सोचो सिर्फ 2000 ही रिकूप करा पाया, तभी तो बाकी चीजें लैप्स हो गई, नहीं तो वो भी रिकूप हो जाती। तो सिर्फ 2000 करा पाया, इसका मतलब 52,000 कमाया होगा, जिसमें से 2000 सिर्फ एक्सेस वर्किंग था जो मैं रिकूप करा पाया, और बचा हुआ कहां चले गया, लैप्स में। तो अल्टीमेटली मेरा अमाउंट निकाल दो यहाँ पर, कितना आएगा, रॉयल्टी पेबल में से रिकूपमेंट माइनस करो तो एक्चुअल रॉयल्टी आ जाएगी। तो ये हो जाएगा 50,000, ये भी हो गया 50,000, ये भी हो गया 50,000 और ये भी हो गया 50,000। लो जी लो, 50 50 50 50, यही आ गया अमाउंट। हम्म, इसको बना लो। ये भयानक में क्वेश्चन, कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था। अब इस टाइप के क्वेश्चन में तुमको भर भर के वर्किंग नोट्स और नोट्स बनाने पड़ेंगे। तो वर्किंग नोट तुम ऐसे ही बनाओगे, तुमको स्टेटमेंट फॉर्म में लिखना पड़ेगा। ये सारी चीजें जो मैं तुमको ओरली बताया ना, तुमको बस वो सारी चीजें स्टेटमेंट फॉर्म में लिख देनी, दैट्स ऑल। स्टेटमेंट फॉर्म में या शो करके लिख देनी, दैट्स ऑल, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में तुम लोगों को क्या बनाने बोला था, इस क्वेश्चन में तुमको बोला था रॉयल्टी अकाउंट बनाओ। ओ माय गॉड, मजाक कर दिया। और शॉर्ट वर्किंग अकाउंट दोनों ही बहुत आसान है। इस क्वेश्चन में अगर तुम देखोगे तो शॉर्ट वर्किंग रॉयल्टी अकाउंट दोनों बहुत आसान है, ठीक है। तो वो शायद तुम लोग बना सकते हो, इसको नोट कर लो, या फिर मैं शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनवा देता हूं तुम लोग को, रॉयल्टी अकाउंट तुम खुद बना लेना, ठीक है। पहले इसको नोट कर लो।
चलो बेटे हो गया, हाँ भैया हो गया। अब मैं शॉर्ट वर्किंग अकाउंट तुम लोग को बनवा रहा हूँ, उसी में तुम लोग को शायद दिक्कत आ सकती तो आ सकती है। शॉर्ट वर्किंग अकाउंट, चलो देखो शॉर्ट वर्किंग वही 2008-9 से ही बनाएंगे हम लोग, ठीक है। 2008-9 31 मार्च 2009 से बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ तो भी पिछले साल का टू बैलेंस ब्रॉड डाउन उतरेगा यहाँ पर। अब ये बैलेंस ब्रॉड डाउन कितना उतरेगा, बहुत आसान है, ड्राइंग में आ जाओ, ड्राइंग में आ जाओ, देख लो। ये देखो 2008-9 का मेरे को बैलेंस देखना है, इसको ये 11,000 को इग्नोर करना ना, ये तो इसी साल हुआ है, ये 11,000 तो इसी साल हुआ है, उसके पहले के सारे तुमको शॉर्ट वर्किंग्स उठा लेने हैं। तो ये देखो ये 3,000 पहले का है, ये देखो पहले पहले पहले, तो ये 3,000 पहले का एक मिल गया मेरे को 3,000, ये 3,600 पहले का है, ये देखो 3,000, 2008-9 के पहले के शॉर्ट वर्किंग्स को ढूंढो ना इस डायग्राम में, 3,600 मिल गया पहले का। ये देखो ये हरी लाइन दिख रही है, हरी लाइन जो 4000 की यहाँ पर, कुछ भी चाहे रिकूप हुआ है चाहे लैप्स हुआ है उससे मेरे को मतलब नहीं है, मेरे को 2008-9 के पहले के शॉर्ट वर्किंग ढूंढने हैं। शॉर्ट वर्किंग दो चीज हो सकती है, या तो वो रिकूप हो जाता है या तो वो लैप्स हो जाता है, उससे मेरे को मतलब नहीं, मेरे को शॉर्ट वर्किंग जानना है 2008-9 के स्टार्टिंग का निकालने के लिए। तो ये ग्रीन लाइन दिख रही है देखो 4000 का ये है एक, और ये ऑरेंज लाइन देख लो, ये देखो 1000 का एक ये है जो 2007-8 को बिलोंग करता है, तो ये 1000 हो गया। तो कितना हो गया 3 3 6 7 8 9 10 11, 11,600। तो 11,600 की मेरी ओपनिंग बैलेंस होगी 2008-9 में, यानी 2008-9 में 11,600 की मेरी क्या होगी ओपनिंग बैलेंस होगी पिछले सालों की, पिछले सालों की। अब इस साल ताजी ताजी हुई तो टू, आ, इसमें नाम नहीं दिया ना, टू लैंडलॉर्ड या लेसर अकाउंट, लैंडलॉर्ड अकाउंट कितना 11,000 का इस साल हुआ शॉर्ट वर्किंग। फिर अब, अब टेबल से देख के करते जाओ। अब ये देखो 3,000 लैप्स हुआ इसी साल, बाय पी एन एल 3,000 लैप्स हो गया और बाकी कुछ नहीं हुआ, बाय बैलेंस कैरिड डाउन कितना आ जाएगा ये, क्या आ गया 19,600। फिर यहाँ लिखो टू बैलेंस ब्रॉड डाउन 19,600। फिर उसके बाद दूसरे साल देख लो क्या हुआ, दूसरे साल रिकपमेंट भी हुई है और लैप्स भी हुई है 3,600 की, तो रिकपमेंट करवा लो बाय लैंडलॉर्ड 4,000 बाय पी एन एल 3,600, फिर बाय बैलेंस कैरिड डाउन।
बारह हजार। फिर लिखो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन बारह हजार, आठ हजार रिकूप हो गई, बस आठ हजार रिकूप हुई है और कुछ नहीं हुआ। By landlord by balance carried down चार हजार नेक्स्ट। फिर to balance brought down by landlord दो हज़ार रिकूप हो गया था और दो हज़ार लैप्स हो गया था, दो हज़ार पी एन एल। ठीक है, हो गया। बस इसमें क्या दिक्कत थी, बस ये ग्यारह हज़ार छः सौ के अमाउंट में दिक्कत थी। ग्यारह हज़ार छः सौ का अमाउंट मैं तुम लोगों को बता दिया कैसे निकाले। दो हज़ार आठ नौ के पहले के शॉर्ट वर्किंग्स को ढूंढना था तुमको, जो हम लोग को ड्राइंग में बहुत आसानी से मिल गई। ये देखो, एक ये था, एक ये था, एक ये था और एक ये था। ये बिलोंग करता था दो हज़ार आठ नौ के पहले के, तो चारों को मैंने टोटल लगा दिया। बस लो इसको नोट कर लो, बस बेटे बस, चलो बेटे हो गया। हाँ भैया हो गया। अब एक और इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन नंबर फोर, ये भी हम कर लेते हैं लगे हाथ। वैसे तो मैं इसको होमवर्क दे दूं क्या, रुको पढ़ने दो। बोल रहा है following information obtained from the books of a lessee relating to the year दो हज़ार आठ नौ टू दो हज़ार ग्यारह बारह payment to landlord after TDS बीस परसेंट, बीस परसेंट टीडीएस के बाद पेमेंट दी हुई है। पढ़ लो ध्यान से पहले, आठ नौ नौ दस दस ग्यारह ग्यारह बारह नहीं मैं ही कराऊंगा ये क्वेश्चन। ये देखो पेमेंट दी हुई है, बीस परसेंट टीडीएस माइनस करने के बाद दी हुई है पेमेंट। इसका मतलब ये जितने भी अमाउंट आपको दिख रहे हैं ना यहाँ पर सर जी, ओ my God, ये सारे अमाउंट जो है वो, रुको यार, अस्सी परसेंट फिगर्स में ये अमाउंट, एक मिनट रुको, चलो गेटिंग बैक, अस्सी परसेंट अमाउंट आपको ये दिए हुए हैं, ये सारे, ये सारे अमाउंट कौन से हैं, अस्सी परसेंट फिगर पे। हमको हंड्रेड परसेंट निकालना बहुत आसानी से आता है। बोलो प्रोपोर्शनेट मेथड हमारे खून में दौड़ रहा है, खून में, किसमें दौड़ रहा है, खून में दौड़ रहा है प्रोपोर्शनेट मेथड। ये सब अस्सी अस्सी परसेंट में है, सबको एट्टी एट्टी परसेंट से डिवाइड करेंगे, हंड्रेड परसेंट अमाउंट हमको मिल जाएगा, इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है। बोल रहा है शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुआ दो हज़ार नौ दस और दस ग्यारह में पच्चीस सौ और एक हजार। तो नौ दस और दस ग्यारह में अगर शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुआ तो एक चीज तो मेरे को पहले क्लियर हो गई, क्या क्लियर हो गई कि कहीं पर भी नौ दस और दस ग्यारह में शॉर्ट वर्किंग नहीं है। क्यों? क्योंकि एक्सेस वर्किंग होगी तभी तो शॉर्ट वर्किंग को रिकवर हुआ है ना, एक्सेस वर्किंग होगी ना तभी तो शॉर्ट वर्किंग रिकवर हुई। तो नौ दस दस ग्यारह में शॉर्ट वर्किंग नहीं है, ठीक है। और शॉर्ट वर्किंग राइट ऑफ भी हुई है दस ग्यारह में, ठीक है, कुछ शॉर्ट वर्किंग राइट ऑफ भी हुई है। बोल रहा है balance of short working account forward on एक अप्रैल दो हज़ार आठ रुपीज आठ सौ which are in दो हज़ार आठ नौ। तो बोल रहा है दो हज़ार आठ नौ में, मतलब दो हज़ार आठ नौ में जो ओपनिंग बैलेंस था शॉर्ट वर्किंग अकाउंट का वो आठ सौ रुपए था। इसका मतलब आठ सौ रुपए दो हज़ार आठ नौ के पहले का है, आठ सौ रुपए दो हज़ार आठ नौ के पहले का क्या है, शॉर्ट वर्किंग है, ठीक है, आठ सौ रुपए, ये चीज ध्यान रखना। According to the terms of agreement short working recoverable होता है दो साल में। Following the year in which short working arises, you are required to show necessary account the books of lessee for the four year ended thirty first March दो हज़ार बीस। ठीक है, तो ये गेम अलग है क्वेश्चन का, मेरे को रॉयल्टी पेबल निकालना पड़ेगा, एक्चुअल रॉयल्टी पेबल। ठीक है, तो चलो पहले ईयर बना लेते हैं, ईयर आठ नौ, नौ दस, दस ग्यारह, ग्यारह बारह, ये हो गया ईयर। ठीक है, तो मेरे को तो इसमें कुछ ज़्यादा ही कॉलम्स बनाने पड़ेंगे, पहले लिखा, लिखा, लिखना पड़ेगा रॉयल्टी पेड आफ्टर टीडीएस बारह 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 उन्नीस दो सौ, बारह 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 उन्नीस दो सौ, टीडीएस बीस परसेंट का है तो रॉयल्टी पेड बिफोर टीडीएस या रॉयल्टी बिफोर टीडीएस भी लिख लो। तो कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल है, प्रपोर्शन मेथड लगाओ, बारह हजार को डिवाइड करो अस्सी से, मल्टीप्लाई करो हंड्रेड से। सिंपल शब्दों में बोलूं तो बारह हजार डिवाइडेड बाय एट्टी परसेंट कर दो, तो ये कितना कितना आ रहा है, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, उन्नीस हजार दो सौ डिवाइडेड बाय एट्टी परसेंट, चौबीस हजार। तो ये क्या क्या गया रॉयल्टी बिफोर टीडीएस। ठीक है, टीडीएस के पहले रॉयल्टी तो मिल गई, मतलब यही रॉयल्टी एक्चुअल में बनी होगी ग्रॉस रॉयल्टी। ठीक है, मतलब एक्चुअल रॉयल्टी पेबल का जो लास्ट कॉलम बनता है ना वो ये बना होगा। दिक्कत मसला ये है कि दो हज़ार नौ दस और दो हज़ार दस ग्यारह में पच्चीस सौ और एक हज़ार क्या हुई है, रॉयल्टी रिकूप हुई है, रिकूपमेंट हुई है। कितने कितने की हुई है, पच्चीस सौ और एक हज़ार। इस साल कुछ नहीं हुआ होगा। और शॉर्ट वर्किंग्स मेरे को निकालना पड़ेगा, तो शॉर्ट वर्किंग का ओपनिंग बैलेंस आठ सौ का था दो हज़ार आठ नौ में, दो हज़ार आठ नौ में ओपनिंग बैलेंस था आठ सौ रुपए का। तो अब सोचो सोचो दो हज़ार नौ दस इस साल पच्चीस सौ रिकूप हुआ है और इस साल एक हज़ार रिकूप हुआ है। अब अगर यहां पर ओपनिंग बैलेंस आठ सौ था, इसका मतलब ये एक साल ये दो साल, क्वेश्चन में बोला है ना, क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है कि दो साल तक रिकूपमेंट होता है, तो ये हुआ इसका पहला साल, ये हुआ इसका दूसरा साल। तो दूसरे साल ये जो पच्चीस सौ का रिकूपमेंट हुआ है उसके अंदर क्या ये आठ सौ घुस के बैठा होगा? बोलो हाँ या नहीं, बोलो यस और नो। हाँ भैया हाँ, घुस के बैठा होगा। क्यों? क्योंकि रिकूपमेंट दो साल तक हो सकता है। ये देखो लिखा हुआ है कि ओपनिंग बैलेंस एक अप्रैल दो हज़ार आठ को आठ सौ का है, तो हम मान के चलते हैं जस्ट पिछले ही साल का है ये, ठीक है, और ये दो साल तक रिकवर हो सकता है, तो दो हज़ार आठ नौ में रिकवर हो सकता था जो कि नहीं हो पाया ड्यू टू शॉर्ट वर्किंग, और दो हज़ार नौ दस में रिकवर हुआ पच्चीस सौ एक्सेस वर्किंग का, उसके अंदर ये आठ सौ इंक्लूडेड होगा ही होगा, श्योर शॉर्ट होगा, ठीक है। तो अगर ये आठ सौ इसके अंदर इंक्लूडेड है तो पच्चीस सौ में अगर आठ सौ प्रीवियस पीरियड का है 2500 में अगर 800 प्रीवियस पीरियड का, इसका मतलब 1700 रुपए जो होगा वो 2008-9 का होगा। 1700 बचा हुआ 2008-9 वाला होगा। 9-10 में तो हुआ नहीं है शॉर्ट वर्किंग, 10-11 में हुआ नहीं शॉर्ट वर्किंग, 9-10 के पहले की बात कर रहे हैं ना, तो 9-10 के पहले ये देखो टाइम स्टैम्प बना के देखो, 2009-10 2500 का रिकूपमेंट हुआ है, उसके पहले 2008-9 था और उसके पहले 2007-8 होगा। यहां पर 800 की शॉर्ट वर्किंग हुई थी जो कि एक और दो साल में रिकवर हो सकती थी, जो कि यहां पर रिकवर हो गई। तो अगर 800 की रिकवर हो गई तो 1700 और बच गया जो कि रिकूप हुआ है। तो ये 1700 जो रिकूप हुआ है वो कौन से साल को बिलोंग करता होगा? कॉमन सेंस लगा के बताओ, यूज योर कॉमन सेंस। ये जो 1700 बचा ये कौन से साल को बिलोंग होता होगा? भाई ऑफ कोर्स ये 1700 इस साल को बिलोंग करता होगा, क्योंकि इसके पहले का तो पूरा रिकूप हो गया और इसके बाद तो हुआ ही नहीं है शॉर्ट वर्किंग और होता भी नहीं है, ठीक है। तो ये 2008-9 को बिलोंग करता है 1700 रुपए, 1700 रुपए बिलोंग्स टू 2008-9। उसके बाद 2010-11 में फिर से 1000 की रिकूपमेंट हुई है, ये देखो फिर से 1000 की रिक्रूटमेंट हुई है। अब ये 1000 की रिक्रूटमेंट कब की होगी? ऑफ कोर्स 8-9 की होगी, क्योंकि 9-10 में तो शॉर्ट वर्किंग हुई नहीं है, एक्सेस वर्किंग हुई है। तो 2008-9 की होगी, तो ये 1700 में और मिला दो कितना, 1000, तो ये 1000 की शॉर्ट वर्किंग भी 8-9 की ही होगी। उसके बाद 2010-11 में 500 लैप्स भी हो गया, 500 लैप्स भी हो गया। तो एक बात बताओ, इससे 2010-11 से एग्जैक्ट दो साल पहले कौन सा साल था? 2008-9। तो ऑफकोर्स 2008-9 का ही शॉर्ट वर्किंग लैप्स हुआ होगा, क्योंकि दो दो साल में शॉर्ट वर्किंग जो रिकवर नहीं हो पाती है, रिकूप नहीं हो पाती है, वो लैप्स हो जाती है। तो ये 500 भी 2008-9 को ही बिलोंग करता होगा। तो इन टोटल 17 प्लस 1000 प्लस 500, 3200 रुपए का शॉर्ट वर्किंग हुआ होगा 2008-9 में। 2008-9 में कितने का शॉर्ट वर्किंग हुआ होगा? 3200 का शॉर्ट वर्किंग। भाई इतना ही बुद्धि लगाना पड़ेगा। तुम सोच रहे हो भैया इतना दिमाग लगाना पड़ेगा, तो भाई प्रोफेशनल स्टूडेंट्स हो, इतना दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा। तो इसका मतलब 3200 की शॉर्ट वर्किंग हुई होगी इस साल, 800 तो इसके पहले की थी जो मैं बना नहीं रहा हूँ, और ये बस किसी साल में फिर हुई नहीं शॉर्ट वर्किंग। और भाई तुम बोलोगे भैया 2011-12 में शॉर्ट वर्किंग नहीं हुई, आपको कैसे पता? अरे तुम लोग कंपेयर कर लो, जब ये दोनों साल में एक्सेस वर्किंग है, ये दोनों साल में एक्सेस वर्किंग है, तो इस साल में भाई 24,000 इतना ऊपर चल रहा है, तो वही। और वैसे भी इस क्वेश्चन में इससे रिलेटेड कुछ आइटम दिया नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये बातें हो गई, बोलो यस। अब फाइनली हम निकाल लेते हैं रॉयल्टी अमाउंट कितना आएगा। देखो रॉयल्टी बिफोर टीडीएस पंद्रह पंद्रह हजार का है, 3200 की शॉर्ट वर्किंग है, मतलब एक्चुअल, एक्चुअल रॉयल्टी कितने की बनी होगी? एक्चुअल रॉयल्टी 11,800 की बनी होगी, 11,800 की एक्चुअल रॉयल्टी बनी होगी, तभी 3200 की शॉर्ट वर्किंग है। इधर 15,000 रुपए हमने पे किया, 15,000 रुपए हो सकता है मिनिमम रेंट हो, ठीक है, उस साल का। वैसे ही 15,000 बना है, 2500 रिकूप हो गया, 15,000 बना है, 2500 रिकूप हो गया, इसका मतलब 17,500 एक्चुअल रॉयल्टी होगी। 17,500 एक्चुअल रॉयल्टी मतलब मैं वो बोल रहा हूँ ना, जो एक्चुअल रॉयल्टी हम सेकंड कॉलम थर्ड कॉलम में लिखते हैं ना वाली, तभी 2500 रिकूप हो गया और 15,000 रुपए फिर बाद में पेड हो गया। वैसे इसका 16,000 होगा, और इसका तो चौबीस हजार ही होगा क्योंकि इस साल तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो ये कुछ इस प्रकार है। अगर इसी टेबल को मैं सीधा बनाना चाहता, इसी टेबल को मैं सीधा बनाना चाहता तो मैं यहाँ लिखता ईयर दो हज़ार आठ नौ, दो हज़ार नौ दस, दो हज़ार दस ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह बारह, ठीक है। फिर मैं लिखता एक्चुअल रॉयल्टी ग्यारह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ, सोलह हज़ार, चौबीस हज़ार। फिर मैं यहाँ लिखता मिनिमम रेंट, मिनिमम रेंट पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार। फिर मैं लिखता रॉयल्टी पेबल हायर ऑफ पंद्रह हज़ार, सत्रह हज़ार पाँच सौ, सोलह हज़ार, चौबीस हज़ार। फिर मैं यहाँ पर लिखता शॉर्ट वर्किंग्स तीन हज़ार दो सौ की शॉर्ट वर्किंग, ये देखो इससे इससे माइनस करो तीन हज़ार दो सौ और कुछ भी नहीं। फिर मैं लिखता रिकूपमेंट, रिकूपमेंट यहाँ पच्चीस सौ की रिकूपमेंट हो पाई बस, क्योंकि एक्सेस वर्किंग से पच्चीस सौ की, यहाँ एक हज़ार की रिकूपमेंट हो पाई और कुछ लैप्स हो गया। लैप्स कितना हो गया, यहाँ पाँच सौ का लैप्स हो गया, ठीक है। ये बत्तीस सौ की जो शॉर्ट वर्किंग थी वही लैप्स हो गई। आठ सौ रुपये पहले से था, ये चीज़ ध्यान रखना, शॉर्ट वर्किंग आठ सौ रुपये पहले से था। और फिर actual royalty payable, actual royalty payable, royalty payable में से रिकूपमेंट को माइनस करके पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, चौबीस हज़ार। लो, इसी टेबल की जरूरत पड़ती है तुम लोग अकाउंट्स बनाने में, क्वेश्चन, क्वेश्चन पे क्वेश्चन हमको अकाउंट बनाने ही बोला है, तो लो एक्चुअल टेबल बन गया, ठीक है। तो ये वाला टेबल तुम भले वर्किंग नोट में दिखा के वाला टेबल बना सकते हो या सिर्फ ये वाला टेबल बनाओगे तो भी बात बन जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर तुम लोगों को अकाउंट बनाते टाइम दिक्कत होगी, अकाउंट बनाते टाइम फिर सोचो, फिर दूसरी बार सोचो, तीसरी बार सोचो, उससे बेटर है कि तुम डायरेक्ट ऐसे ही कर सकते हो। बस तुमको टू बैलेंस ब्रॉट डाउन में आठ सौ लेके चलना है in the short working account, ठीक है। शॉर्ट वर्किंग अकाउंट में तुमको टू बैलेंस ब्रॉट डाउन आठ सौ लेके चलना है पहले साल में, बाकी फिर एज इट इज बन जाएगा। लो, ऐसा था ये क्वेश्चन, ठीक है। ये इस टाइप के सिर्फ दो ही क्वेश्चन थे बुक में, illustration number four and illustration number five, ठीक है, दो ही क्वेश्चन थे इसके ऊपर। और ये थोड़े से हाई ऑर्डर के क्वेश्चन है, ऐसा टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता नहीं। एग्जाम में ना जो अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर टू किए ना, वो वाला क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। अभी जो एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टू किए ना, सबसे पहला लेक्चर इस लेक्चर के स्टार्टिंग का ये, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। इसके अलावा नॉर्मल वाले क्वेश्चन जैसे क्वेश्चन नंबर वन किए थे इलस्ट्रेशन नंबर वन का, वो आ चुका है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं। ये वाले क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली आस्क नहीं है, पर then also professionalism level maintain करने के लिए ऐसे टाइप के बुद्धिमत्ता क्वेश्चन आने ही चाहिए एग्जाम में, जिसमें इतना बुद्धि लगाना पड़े। मजेदार था, पर हमको ज्यादा दिक्कत नहीं होती क्योंकि हमको ड्राइंग बनाना आता है।
मेन फैक्टर हमारे पास ये है, वी नो कि ड्राइंग कैसे बनाते हैं, और जितना बेहतरीन ड्राइंग हम बनाएंगे उतना ज्यादा हमको, देखो ड्राइंग हम एग्जाम में नहीं बना के आएंगे, हम ड्राइंग बनाते हैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए। हमको समझ में आना चाहिए ना यार पहले फंडा क्या है क्वेश्चन का, उसके बाद सॉल्व, सॉल्व तो हम लोग कर लेंगे यार, पर फंडा क्या है क्वेश्चन का वो तो समझे ना। मैं कभी भी बोलता हूँ तुमको ना 60% 70% टाइम क्वेश्चन को समझने में देना चाहिए, 30% उसको सॉल्व करने में, समझ गए? क्योंकि क्वेश्चन को एक बार तुम अच्छे से समझ गए ना तो तुम एकदम स्पीड से सॉल्व कर लोगे क्वेश्चन को, बहुत स्पीड से, ठीक है। ये बात होती है यहाँ पर, ठीक है। तो इसके साथ हमारा रॉयल्टी चैप्टर हो गया समाप्त, ठीक है। चलो एक बार और मेरी इच्छा है कि मैं तुम लोगों को बस वाला पॉइंट समझा दूं। कौन सा वाला? ये वाला। देखो 2009 10 और 10 11 में तो शॉर्ट वर्किंग नहीं हुई, इतना तो कंफर्म हो। क्यों? क्योंकि इस साल एक्सेस वर्किंग हुई है तभी तो रिकूपमेंट हुआ है, रिकवरी हुई है, तो शॉर्ट वर्किंग तो हुई नहीं है। मतलब 2008-9 में शॉर्ट वर्किंग हुई है या उसके पहले हुई है? क्वेश्चन बोल रहा है उसके पहले 800 की शॉर्ट वर्किंग हुई है जो कि एज अ ओपनिंग बैलेंस दिख रहा है। 2009-10 में 2500 का रिकूपमेंट हुआ है, 2010-11 में 1000 का रिकूपमेंट हुआ है। तो भाई ये वाला जो रिकूपमेंट है वो एक और ये दो, दो साल तक हो सकता था। तो देखो दूसरे साल में वो हो गया, 2500 का रिकूपमेंट हो गया। ये जो 800 का बैलेंस है ये दो साल तक रिकूप हो सकता था। 8-9 में क्यों नहीं हुआ? क्योंकि 8-9 में खुद शॉर्ट वर्किंग थी, तो कैसे रिकूप हो सकता है। पर 9-10 में हुआ। ये जो 2500 रिकूप हुआ ना, इसमें 800 जो है वो यही वाला है, यही वाला 800 इसके अंदर छुप के बैठा है। तो बचा हुआ 1700 काहे का रिकूप हुआ होगा? अब 8-9 के पहले का तो हो ही नहीं सकता, 8-9 के पहले का तो हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि भाई आठ नौ का, आठ नौ का जो ओपनिंग बैलेंस मेरे को 800 दिया है और वो 800 रिकूप हो गया तो उसके पहले का तो हो ही नहीं सकता, उसके बाद का ही होगा। तो इसका मतलब ये जो 1700 है, ये जो 1700 है वो 2008-9 को ही बिलोंग करता है, ठीक है। प्लस यहां पर 1000 रिकूप हुआ, अब ये भी कब को बिलोंग करता होगा? 2009-10 में शॉर्ट वर्किंग हुई नहीं है, 2008-9 में हुई थी शॉर्ट वर्किंग, तो पक्का ये 1000 भी 2008-9 को ही बिलोंग करता है, तो ये 1000 हुआ। प्लस इसी साल 500 क्या हो गया, लैप्स भी हो गया। अब ये 500 जो लैप्स हुआ है ये भी 2008-9 का ही होगा। क्यों? क्योंकि 2008-9 दो साल तक रिकवरी करवा सकता था, एक साल दो साल। अब दूसरे साल भी वो पूरी रिकवरी नहीं करा पाया होगा, तभी तो उसकी 500 लैप्स हो गई। तो इसका मतलब ये 500 भी इसी साल को बिलोंग करता होगा, इसका मतलब ये 500 भी 2008-9 को, तो टोटल 3200 का शॉर्ट वर्किंग हुआ होगा 2008-9 में, जिसमें से 1700 2009-10 में रिकवर हो गया, 2010-11 में 1000 रिकवर हो गया और 500 रिकवर नहीं हो पाने के कारण लैप्स हो गया। समझ गए बात? और ये टीडीएस वाला पॉइंट तो तुमको समझ में आ गया होगा कि ये जो अमाउंट दिया है ये 20% टीडीएस माइनस करने के बाद दिया हुआ है, इसका मतलब ये सारे 80% अमाउंट शो कर रहे हैं। क्या शो कर रहे हैं? 80% ऑफ द अमाउंट शो कर रहे हैं। तो बस कुछ नहीं, 12,000 को 80% से डिवाइड करो, 15,000 15,000 15,000 आ जाएगा।
उन्नीस हजार दो सौ को अस्सी परसेंट डिवाइड करो, तुम्हारा चौबीस हजार आ जाएगा। इसके बाद ये वाला क्वेश्चन भी समाप्त और तुम्हारा रॉयल्टी चैप्टर भी समाप्त। ज्यादा नहीं, तीन ही लेक्चर हमको लगे रॉयल्टी चैप्टर में, ठीक है। तो हो गया। अब नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग नया एक नए चैप्टर के साथ, एक नए फ्रेश चैप्टर के साथ मिलेंगे। तो God bless you, take care and bye bye.